कल्चर सेक्टर की। सो पार्लियामेंट ने coastal aquaculture authority amendment act 2023 release किया है। एक्वाकल्चर का मेनली मतलब होता है समुद्र से जुड़े स्पीशीज और उनके रिलेटेड कल्टीवेशन की बात करना, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट होता है फिशरीज यानी कि मछली पालन। तो इंडिया का जो फिशरीज सेक्टर है, अगर उसकी बात की जाए तो इंडिया पूरे फिश प्रोडक्शन में इनलैंड कैप्चर में पहले नंबर पे है। इनलैंड कैप्चरिंग का मतलब कि अपने लैंड के अंदर ही नदी, नाले, तालाब, इन सब में मछली का उत्पादन करना। और ऑफ लैंड होता है या फिर ऑफ शोर होता है समुद्र के अंदर फिश प्रोडक्शन करना। अगर एक्वाकल्चर की ओवरऑल बात करी जाए फिश प्रोडक्शन में तो इंडिया सेकेंड नंबर पे है और ओवरऑल फिश प्रोडक्शन में इंडिया थर्ड नंबर पे है in all across the world. Export में फिश के India is in the fourth place. More on the news, मतलब इस अमेंडमेंट एक्ट में है क्या वो देखते हैं। दरअसल ये एक्ट जो है ये कोस्टल एक्वाकल्चर अथॉरिटी एक्ट 2005 को अमेंड करता है। अमेंड करके इसके अंडर जो ऑफेंसेस थे उनको डीक्रिमिनलाइज करता है। 2005 का जो एक्ट है इसके तहत कोस्टल एक्वाकल्चर अथॉरिटी बनाई गई थी, जिसका मेन पर्पस था कोस्टल एक्वाकल्चर को रेगुलेट करना। इसका मेन पर्पस एक और है कि ये ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को प्रमोट करेगी so that more production can be in the fishery sector या फिर एक्वाकल्चर का sector, and also it will it will help in turning the operational procedure into a more effective manner. Aquaculture is the farming of fish, seaweed और और भी बहुत सारे एक्वेटिक स्पीशीज, उनका कल्टीवेशन करना, इसी को बोलते हैं। तो देखिए अलग अलग तरीके से फिश हो गया, सीवीड हो गया, इनको उगाया जाता है या कल्टीवेट किया जाता है समुद्र के अंदर। हम सिर्फ समुद्र का एग्जाम्पल ले रहे हैं। तो देखिए सबमर्ज्ड केजेस या फिर नेट पेंस लगा दिए जाते हैं। केज तो पता है आपको, पिंजरा, इस तरीके से कुछ पिंजरे लगाए जाते हैं जिनमें कि जो फिश है आपकी फार्म फिन फिश, उसको कल्टीवेट किया जाता है। मतलब इसके अंदर फार्म फिन फिश जो है वो आएंगी, इनके लिए खाना वगैरह डाला जाता है। फिर इस तरीके से कुछ लाइंस बिछाई जाती हैं। ये लाइंस इसलिए बिछाई जाती हैं ताकि इसके अंदर सी वीड हो गए, आपके मसल्स मिसल्स हो गए, बिवल्स हो गए, ये सब स्पीशीज जो है समुद्र के, ये कल्टीवेट हो सके। उसके बाद बॉटम कल्चर जो है ये बैग्स या फिर ट्रे का कल्चर होता है। बिल्कुल कोस्ट लाइन के पास इस तरीके की ट्रेज या फिर इस तरीके के बैग्स लगाए जाते हैं जिनमें सी वीड का प्रोडक्शन होता है। इनमें ऑयस्टर वगैरह जिनसे सीप से मोती निकलते हैं ना, वो वाले ऑयस्टर वगैरह भी यहाँ पे देखने को मिलते हैं। और ये सब कोस्टल एरिया के पास में होता है, तो शैलो कोस्टल एरियाज में इस तरीके का बॉटम कल्चर अपनाया जाता है। पॉन्ड्स और टैंक्स यानी कि तालाब वगैरह और पॉन्ड्स का जो कल्चर है, इसमें फिनफिश को और श्रिम्प को उगाया जाता है। देखिए पंजाब के अंदर बहुत सारा श्रिम्प फार्मिंग प्रमोट हो रहा है। पंजाब समुद्र के साथ तो लगता नहीं है, तो क्यों हो रहा है? क्योंकि वहां पे इनलैंड तरीके का एक्वाकल्चर प्रमोट हो रहा है और फिनफिश, श्रिम्पिंग ये सब वहां पे फ्रेश वाटर एरियाज में उगाई जाती है या कल्टीवेट की जाती है। कुछ प्रोविजंस एक्ट के अभी देखेंगे जो एक्ट नया आया है। सबसे पहले कोस्टल एक्वाकल्चर की अगर बात की जाए तो किसी भी स्टेज ऑफ फिश को कोस्ट के पास में उगाया जा सकता है। उगा, उगाने का मतलब समझिए उसको कल्टीवेट करना, वहां पे उसका पालन पोषण करना। इसमें आपका क्रस्टेशियन हो गया, मोलस्क हो गए, फिनफिश हो गया, सीवीड और भी किसी तरीके की एक्वेटिक लाइफ हो तो उसको कंट्रोल्ड कंडीशन देकर कोस्टल एरियाज के ब्रैकिश या फिर सेलाइन वाटर में, नमकीन पानी में उसका प्रोडक्शन जो है वहां किया जा सकता है। इसमें जो ब्रूड स्टॉक और सीड है इनका भी प्रोडक्शन होता है, इनसे रिलेटेड एक्टिविटीज भी होती हैं, लेकिन इसमें फ्रेश वाटर एक्वाकल्चर नहीं आता। ऑब्वियसली हम कोस्ट की बात करें, वहां नमकीन पानी है, समुद्र के पास का एरिया है, तो फ्रेश वाटर एक्वाकल्चर कहाँ से आएगा? फ्रेश वाटर तो नदियों के पास में होगा ना। अब इस एक्ट का अगर स्कोप देखा जाए तो ये जो एक्ट है ये कोस्टल एक्वाकल्चर के अलावा भी जो एग्री एक्वाकल्चर की कंडीशंस हैं या एक्टिविटीज हैं विद इन द लैंड उनमें भी डील करता है। इसके अलावा कोस्टल एक्वाकल्चर एक्टिविटीज को रेगुलेट करता है कि कहाँ वो एक्टिविटी होगी, कहाँ पे नहीं होगी, कौन से नो डेवलपमेंट जोन है, उन सबको रेगुलेशन में लेके आता है। इसके अलावा इससे एसोसिएटेड एग्रीकल्चर जो होता है, सीवीड का प्रोडक्शन करना, सीवीड कल्चर, इन सबको कुछ एग्जाम्पशंस दी गई हैं कि उन केसेस में ज्यादा रेगुलेशन नहीं लगाया जाएगा। कुछ चेंजेस हैं जो कोस्टल एक्वाकल्चर अथॉरिटी में किए गए हैं। सबसे पहले इसका कॉम्पोजिशन अगर देखा जाए तो इसमें मिनिस्ट्री ऑफ फिशरीज के कुछ रिप्रेजेंटेटिव को स्कोप दिया गया है। इसका स्कोप अब बढ़ा के बहुत सारी एक्टिविटीज इसके रेगुलेशन में डाल दी गई हैं। सिर्फ कोस्टल एक्वाकल्चर ही नहीं, उससे संबंधित बहुत सारी एक्टिविटीज से ये डील करेंगे। इनके फंक्शंस को एक्सपेंड किया गया है, जैसे कि एक्वाकल्चर इनपुट को चेक करना, उसको मॉनिटर करना, एनवायरमेंटल के स्टैंडर्ड्स को फिक्स करना, ये सब ये करते हैं। इसके अलावा डीक्रिमिनलाइजेशन जो है, मतलब कौन से एक्ट हैं जिन पे अब इम्प्रिजनमेंट नहीं होगा, ये बहुत सारे ऐसे मतलब एक्ट के अंदर प्रिजन डाल दिए गए हैं जिसके अंदर सजा जो है वो अब इम्प्रिजनमेंट, जेल नहीं होकर छोटी मोटी पेनल्टी जो है वो लगाई जाएगी, उनकी लिस्ट दी गई है। इसके अलावा अगर नहीं पसंद आता डिसीजन जिन्होंने सजा दी है तो सेंट्रल गवर्नमेंट जो है उसने बोला है कि एक ऑफिसर है सेक्रेटरी, अंडर सेक्रेटरी लेवल के, वो अपॉइंट किए जाएंगे जो कि अपील भी मतलब एक्सेप्ट करेंगे अगर आपको डिसीजन जो है वो नहीं पसंद आया जो आप पे पेनल्टी लगी है उसके रिगार्डिंग। बात करेंगे इनलैंड फिशरीज की। सो इंडिया ने चाइना को ओवरटेक कर लिया क्योंकि इंडिया इनलैंड फिशरीज में नंबर वन पे आ गया है पूरे वर्ल्ड में। It is the largest contributor in the inland capture water fisheries. Fish produce inland मैं आपको बता चुकी हूँ, मतलब नदी, तालाब, लैंड के अंदर में ही वाटर के एरियाज के अंदर कल्टीवेशन करना फिश, फिश का। इसमें फिशिंग की हार्वेस्टिंग, मैनेजमेंट और उनका कंजर्वेशन फ्रेश वाटर बॉडीज में किया जाता, जाता है, जैसे नदियों में, लेक्स के अंदर, तालाब के अंदर। इसमें दो मेथड अपनाए जाते हैं। सबसे पहले कैप्चर फिशरी है, दूसरा है आपका कल्चर फिशरी। अब कैप्चर का मतलब होता है पकड़ना, तो इसमें किया क्या जाता है, नदी, तालाब, इन सब के अंदर हम लोग फिशिंग गियर्स या फिर जो नेट होते हैं मछली पकड़ने वाले जाले, वो सब लगा देते हैं, उसी में फिश को डायरेक्टली कैप्चर कर लिया जाता है। दूसरा है कल्चर फिशरीज। कल्चर फिशरीज का मतलब कि पर्टिकुलर एरिया में दाना भोजन डाला जाता है, वहां पे फिशेज आती हैं, उनको उनके हिसाब से कंडीशन प्रोवाइड की जाती है, उनको वहां हार्वेस्ट किया जाता है, कल्चर्ड किया जाता है, फिर उनको वहां पे पकड़ा जाता है। तो हम उनको ब्रीड करते हैं, पालन पोषण करते हैं उनका, वहां पे सीधा हम उनको वहां से जाके पकड़ नहीं लेते हैं जाले फेंक के, है ना। कल्चर्ड मतलब उनका प्रॉपर तरीके से ध्यान रखना और उस एरिया में उनकी संख्या को बढ़ाना ताकि आप यूज भी कर पाओ।
इनलैंड फिशरी का अगर आप ट्रेंड देखोगे तो यहाँ आप देख सकते हैं, एक तो होती है marine production, offshore production fishes की, जैसे मैंने बोला समुद्र के अंदर है ना, और दूसरी है इनलैंड। तो भारत के अंदर उन्नीस सौ पचानवे के बाद से आप देखिए मैक्सिमम ऑफ जो आपका शूट हुआ है वो इनलैंड फिशरीज प्रोडक्शन है, यानी कि लैंड के अंदर ज्यादा फिश का प्रोडक्शन जो है वो किया जाता है लेक्स में, रिवर्स में। मैरीन वाले में इतनी ज्यादा इंक्रीमेंट जो है वो अभी तक देखने को नहीं मिली है। साल दो हज़ार के बाद से इनलैंड फिशरीज प्रोडक्शन काफी इंक्रीज हो गया है। इनलैंड फिशरीज के बहुत सारे टाइप्स होते हैं, जैसे कि किस जगह पे आप फिश का प्रोडक्शन कर रहे हैं, अगर इनलैंड भी है तो। सबसे पहले तो टैंक्स और पॉन्ड्स के अंदर, तालाब वगैरह के अंदर, जिसमें सबसे ज्यादा कल्चर बेस्ड फिशरी होती है, यानी कि उनकी हार्वेस्टिंग की कंडीशन को अप्रोप्रिएट ध्यान रखा जाता है। कोल्ड वाटर फिशरी में क्या किया जाता है, ओमेगा पैक्ड ट्राउट्स, ट्राउट एक टाइप की फिश होती है जो कि फ्रेश वाटर में मिलती है। सो हिमालयन स्टेट्स के अंदर कोल्ड वाटर फिशरीज नाम का कल्टीवेशन है। फिर केज यानी कि पिंजरे बिछा के रिजर्वायर के अंदर वो फिशरीज जो है, मतलब वो फिश का प्रोडक्शन स्मॉल और मीडियम रिजर्वायर में होता है। सेलीन एक्वाकल्चर या ब्रैकिश एक्वाकल्चर, मतलब सेलीन माने नमकीन पानी है ना, उस एरिया में फिशरी एक्वाकल्चर करना। इसमें एक्वाकल्चर जो है नमकीन पानी में वो फिशेज से ज्यादा श्रिम्प का किया जा सकता है, तो श्रिम्प्स जो है उनका कल्टीवेशन सेलीन में होगा। आप समझिए पंजाब में क्यों आपकी श्रिम्प का कल्टीवेशन इतना बढ़ रहा है। पंजाब को बहुत सारा ग्राउंड वाटर ओवर यूज होने के कारण बहुत सारी जमीनें जो है वो नमकीन हो चुकी हैं, इस कारण the place is very suitable for the saline aquaculture है ना। इसमें हम वेस्ट लैंड में भी श्रिम्प कल्टीवेशन कर सकते हैं, वेट लैंड में भी कर सकते हैं। ऑर्नामेंटल फिशरीज का मतलब कि नंबर ऑफ वैरायटीज की फिश को एक जगह पे उगाना। रिवराइन फिशरीज का मतलब रिवर्स को यूज करना फॉर द कल्टीवेशन और conservation of indigenous fishes. I hope you are getting the point. अब नेक्स्ट न्यूज है credit guarantee scheme for the livestock sector के बारे में। एनिमल हस्बेंड्री का डिपार्टमेंट जो मिनिस्ट्री ऑफ फिशरीज के अंडर आता है, उन्होंने सबसे पहला credit guarantee scheme livestock sector में लॉन्च किया है। क्रेडिट गारंटी स्कीम का मतलब क्या होता है, आप जैसे पशुपालन कर रहे हैं ना, लाइव स्टॉक सेक्टर मतलब कि पशुओं को पालना, जैसे गाय भैंस वगैरह पालना, अगर आप वो चीज कर रहे हैं उसके लिए सरकार आपको क्रेडिट देगी, यानी कि लोन वगैरह आसानी से गारंटी तरीके से प्रोवाइड करेगी। जैसे आपको पता होगा कि आ, मतलब किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम है ना, जैसे कि किसान को आसानी से उस कार्ड पे क्रेडिट मिल जाता है। इसी तरीके से अब जो पालन वगैरह करते हैं cattle production livestock sector में, उनको भी आसानी से क्रेडिट जो है वो गारंटी के तौर पे मिल जाएगा। ध्यान रखेंगे डिपार्टमेंट ऑफ एनिमल हस्बेंड्री के द्वारा इस क्रेडिट फंड को सेटअप किया गया है जो कि साढ़े सात सौ करोड़ रुपए का है। इसमें एमएसएमई सेक्टर को खास करके पैसा दिया जाएगा। ये कह लीजिए एमएसएमई सेक्टर है जो कि ज्यादा कवर किया जाएगा क्रेडिट के मामले में। इसमें क्रेडिट बहुत आसानी से मिलेगा, लाइव स्टॉक सेक्टर जो है उसमें इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा और animal husbandry infrastructure development fund के अंदर ये आपका क्रेडिट गारंटी फंड जो है वो ऑपरेट करेगा। Animal husbandry infrastructure development fund के नाम से क्लियर है कि एनिमल हस्बेंड्री के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर को तैयार करना, ये आत्मनिर्भर भारत स्टिमुलस पैकेज का हिस्सा है, जिसके तहत एमएसएमई हो गया, फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन, एंटरप्रेन्योर्स हो गए, प्राइवेट कंपनीज होगी, उनको इन्वेस्टमेंट या इंसेंटिव्स दिए जाएंगे। किस चीज के लिए? अगर वो डेयरी लगाना चाहते हैं, मीट प्रोसेसिंग करना चाहते हैं, एनिमल फीड प्लांट लगाना चाहते हैं, ब्रीड में टेक्नोलॉजी इंप्रूवमेंट के लिए कोई चीज लेके आना चाहते हैं, या फिर वेटनरी या ड्रग प्रोडक्शन करना चाहते हैं पशुओं के लिए, animal waste to wealth management plants लगाना चाहते हैं, उन सब की इन्वेस्टमेंट के लिए सरकार उनको इंसेंटिव प्रोवाइड करेगी। फाइनेंशियल सपोर्ट की अगर बात की जाए तो इस स्कीम के तहत इंटरेस्ट सबवेंशन है तीन प्रतिशत, मतलब थ्री परसेंट तक का इंटरेस्ट आपको रियायत मिल जाएगा। लोन जो है वो नाइन्टी परसेंट तक, जितना आपका टोटल प्रोजेक्ट का कॉस्ट है उसका नब्बे प्रतिशत तक लोन आपको प्रोवाइड किया जाएगा by the scheduled bank national cooperative development corporation के द्वारा। लाइव स्टॉक सेक्टर ये क्या है? एनिमल हस्बेंड्री जो है इसमें स्टेट सब्जेक्ट है, मतलब राज्यों के अधीन आता है। State manage all the things regarding the animal husbandry. Twentieth livestock census जो हुआ था उसमें ये पाया गया था कि साल 2012 के बाद से इंडिया में लाइव स्टॉक जो है उसका इंक्रीमेंट 4.8% तक देखने को मिला है। एनिमल हस्बेंड्री की डिफरेंट टाइप्स होती हैं, जैसे dairy farming, poultry farming, fish farming, bee bee keeping. अब ये सब है क्या? ये सब पशुओं की ही तो टाइप्स है ना, मतलब अलग अलग वेराइटीज के जो भी एनिमल्स हैं उनका आप कल्टीवेशन कर रहे हैं या फिर उनका प्रोडक्शन कर रहे हैं। डेयरी फार्मिंग में हम लोग टेक केयर करते हैं काउस का, बफेलोस का, शीप और गोट्स का। पोल्ट्री फार्मिंग में हम लोग बर्ड्स, पक्षी हो गए, उनका ब्रीडिंग करते हैं। फिश फार्मिंग में फिश पे फोकस है। बी कीपिंग जो होता है इसमें आपका हनी बीज पे फोकस किया जाता है। एपीकल्चर भी इसको कहते हैं ना, जिसमें हम शहद वगैरह की मक्खियां जो है उनका ख्याल रखते हैं। अब व्हाइट रेवोल्यूशन की अगर बात की जाए तो इंडिया में फादर जो है व्हाइट रेवोल्यूशन के, because white revolution is a part of animal husbandry project, जिसमें कि बहुत सारा मिल्क प्रोडक्शन इंडिया में करने इंडिया में जो है वो होना शुरू हुआ था अंडर दिस रेवोल्यूशन। इसके जो फादर हैं वो पद्म विभूषण डॉक्टर वर्गीस कुरियन हैं, जिन्होंने ऑपरेशन फ्लड चलाया था ताकि इंडिया को सबसे बड़ा मिल्क प्रोड्यूसिंग नेशन या देश बनाया जा सके वर्ल्ड में। And he was pretty how successful also. अब ध्यान रखिए ये क्या था ऑपरेशन फ्लड, मैंने शायद आपको पिछले लेक्चर में बताया था कि नंबर ऑफ फार्मर्स जो है वो एक साथ एक, एक जगह पे दूध इकट्ठा करेंगे और फिर एक साथ में उसको शहरों में टैंकर्स में भरकर बेचने के लिए जाएंगे, ना कि एक एक फार्मर उस गांव से जाकर शहरों में दूध को बेचेगा। उनका लॉजिस्टिक कॉस्ट बच जाएगा, जिसकी वजह से उनको फायदा होगा और ऑपरेशन फ्लड जो था वो इसी पे काम करता है। बेसिक एनिमल हस्बेंड्री का अगर स्टेटिस्टिक्स देखा जाए तो 2018-19 से 22-23 के बीच में मिल्क प्रोडक्शन या फिर व्हाइट रेवोल्यूशन जो है उसको कहा जाता है मिल्क प्रोडक्शन, इसमें इंक्रीमेंट हुआ है। सबसे ज्यादा मिल्क प्रोडक्शन उत्तर प्रदेश के अंदर होता है। एग प्रोडक्शन को सिल्वर रेवोल्यूशन कहते हैं। जैसे ग्रीन रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है? एग्रीकल्चर से। व्हाइट रेवोल्यूशन आपका दूध के प्रोडक्शन से, सिल्वर रेवोल्यूशन अंडों के प्रोडक्शन से। एग प्रोडक्शन में भी इंक्रीमेंट हुआ है। इसका मतलब यही हुआ कि हम पोल्ट्री का प्रोडक्शन अच्छा कर रहे हैं, पोल्ट्री के जो बर्ड्स हैं उनका ब्रीडिंग अच्छा कर रहे हैं। इसमें आंध्र प्रदेश जो है वो सबसे ज्यादा टॉप पे है एग प्रोडक्शन में। मीट प्रोडक्शन को पिंक रेवोल्यूशन कहते हैं, इसमें भी इंक्रीमेंट हुआ है and Uttar Pradesh is at the top. Wool production में थोड़ा डिक्रीज देखने को मिला है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। 2018-19 से 22-23 तक, मतलब पिछले पांच सालों में इन सब में इंक्रीमेंट हुआ है, लेकिन वूल प्रोडक्शन में पिछले पांच साल में लगातार इंक्रीमेंट नहीं हुआ। इसमें राजस्थान है जो टॉप करता है इन द वूल प्रोडक्शन। हो सकता है आपको ऐसा लगे ऊन को देखने से कि जम्मू एंड कश्मीर से ऊन ज्यादा प्रोड्यूस होता होगा, which is not the case. Rajasthan जो है उसमें सबसे नंबर वन पे वूल प्रोडक्शन है, Jammu and Kashmir is the second. Livestock sector जो है भारत का, उसके कुछ इश्यूज है, जैसे कि सबसे पहले हमारी लो प्रोडक्टिविटी, जितने भी एनिमल्स का हम ब्रीडिंग करते हैं उनका प्रोडक्टिविटी इतना हाई नहीं है। जैसे कि कैटल्स ही हैं, अगर वो हमें दूध भी देती हैं तो उनका मिल्क का यील्ड जो है वो इतना ज्यादा हाई नहीं है as compare to the other cattles in the world. इसके अलावा हमारे पास फीड और फॉडर, अच्छी खाना नहीं है हमारे मतलब जानवरों के लिए।
इस कारण भी दिक्कत आती है। अब अच्छा खाना क्यों नहीं है? देखिए इंडिया के पास सिर्फ 2.3% ही तो लैंड है पूरी दुनिया का, उतने लैंड पे इंसानों को भी रहना है, उतने लैंड पे जानवरों को भी रखना है, उतने लैंड पे ही उनके लिए खाना पानी उगाना भी और खुद के लिए भी उगाना है, तो लैंड जो है वो शॉर्ट पड़ जाता है। और इंडिया की population is also the highest in the world, है ना, this is also the case. Animal health की अगर बात की जाए तो बहुत सारी एक्सॉटिक डिजीज हैं जो उनको इफेक्ट करती हैं, जिसकी वजह से हम इलाज नहीं कर पाते। सब ऑप्टिमल स्टेट सपोर्ट मतलब राज्य इतना ज्यादा सपोर्ट नहीं करते, जैसे कि मियरली 12% जो है पब्लिक एक्सपेंडिचर का वो एग्रीकल्चर में स्पेंड किया जाता है, तो बहुत कम पैसे एग्रीकल्चर और उसकी अलाइड एक्टिविटीज में खर्च होता है। बाकी मार्केटिंग, प्रोसेसिंग, वैल्यू एडिशन, जैसे कि डेयरी प्रोसेसिंग का यूनिट लगाना, कारकेस यूटिलाइजेशन सेंटर लगाना, वेटनरी के रिसर्च सेंटर लगाना, वो सब हम लगाते नहीं है, उसका बहुत ज्यादा एब्सेंस है, जिस वजह से लाइव स्टॉक जो है वो थोड़ा सा बैक एंड में चला जाता है। इसके अलावा क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग जो है उसकी वजह से भी लाइव स्टॉक और एनवायरनमेंट पे इफेक्ट पड़ता है, because due to the global warming बहुत सारी वेक्टर बॉर्न डिसीजेज एनिमल्स के अंदर होती हैं, जिसके कारण एनिमल्स को नुकसान पहुंचता है। अगली बात करेंगे नेशनल टर्मरिक बोर्ड की। हल्दी तो हर कोई जानता है, दूध के अंदर डाल के आप पीते भी होंगे। सो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने हाल फिलहाल ये बोला है कि तेलंगाना के अंदर नेशनल टर्मरिक बोर्ड जो है उसको स्टैब्लिश किया जाएगा, which is also being establish now, अब तक बन चुका है। ये दरअसल है क्या बोर्ड? अब हल्दी का ही बोर्ड है, तो मतलब नेशनल लेवल पे हल्दी को मैनेज करना, उसकी क्वालिटी को चेक करना, ऐसे ही कुछ काम कर रहा होगा। तो दरअसल ये टर्मरिक का कंजम्पशन, उसकी अवेयरनेस, उसकी नई मार्केट, उसका एक्सपोर्ट, ये सब का टेक केयर करेगा Ministry of Commerce. This is very important point, ये मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंडर आएगा। अब बोर्ड का कॉम्पोजिशन अगर देखें तो इसमें एक चेयरपर्सन होंगे जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा सिलेक्ट किए गए होंगे, सेक्रेटरी भी होंगे, चार मेंबर्स होंगे और कुछ नेशनल और रिसर्च इंस्टीट्यूशन के मेंबर इसमें रिप्रेजेंटेटिव होंगे। इसके ऑब्जेक्टिव जैसे मैंने बोला कि डिमांड जो है इंडिया की हल्दी की इंटरनेशनल मार्केट में क्वालिटी वाइज उसको इंप्रूव करना, इंफ्रास्ट्रक्चर जो है लॉजिस्टिक हल्दी का, हल्दी के प्रोडक्ट्स का, उनको इंप्रूव करना, क्वालिटी ऑफ सेफ्टी स्टैंडर्ड का ध्यान रखना, स्टडीज रिसर्च ये सब जो है हल्दी की प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग वो करना। अब बात करेंगे नाबार्ड की, यानी कि National Bank for Agriculture and Rural Development की। नाबार्ड ने सक्सेसफुली 1041 करोड़ रुपए 5 साल के सोशल इंपैक्ट बॉन्ड में रेज किए हैं। तो आपको समझना होगा सोशल इंपैक्ट बॉन्ड क्या होता है। जैसे मैं आपको हमेशा बोलती हूँ, वर्ड को तोड़ के देखिए, सोशल इंपैक्ट बॉन्ड मतलब ये ऐसा कोई बॉन्ड है जो कि सोसाइटी पे कुछ इंपैक्ट डालेगा। मतलब आपने ऐसा बॉन्ड जारी किया जिससे आपने मार्केट में पैसा रेज किया, उस पैसे को फिर आपने यूज किया फॉर सम सोशल बेनिफिट, जिसकी वजह से सोसाइटी पे इंपैक्ट पड़ा। जैसे कि मैंने यूज कर लिया उस बॉन्ड के पैसे को हेल्थ के लिए, किसी की गरीबी दूर करने के लिए, एजुकेशन के लिए, ये होता है सोशल इंपैक्ट बॉन्ड। सो ये बॉन्ड एक्चुअल में क्या होता है, इसमें हम सोशल सर्विस प्रोवाइडर जैसे एनजीओ हो गया, इन्वेस्टर्स हो गए, इन सब के साथ अग्रीमेंट साइन करते हैं। किस चीज के लिए? एक प्री डिफाइंड सोशल आउटकम के लिए, एक ऐसी ही सर्विस के लिए जिसमें सोसाइटी को बेनिफिट मिल पाए। For example Pimpri Chinchwad, Pimpri Chinchwad municipal corporation है महाराष्ट्र के पुणे डिस्ट्रिक्ट में, इन्होंने यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के साथ एक ऐसा ही बॉन्ड साइन किया था जिसमें, जो कि इंडिया का सबसे पहला सोशल इंपैक्ट बॉन्ड था, जिसमें सोसाइटी पे कुछ पॉजिटिव इंपैक्ट के लिए काम करने वाले थे। नाबार्ड के तहत ये चीज हुई है। नाबार्ड ने इन बॉन्ड्स को जारी करके अच्छा खासा फंड रेज किया, विच मीन्स कि सोसाइटी पे अच्छे वेलफेयर इंपैक्ट आ सकते हैं। तो नाबार्ड जो है 1982 में बी शिवारमन कमेटी के रिकमेंडेशन से बनाया गया था और इसका मेन पर्पस क्या था कि आरबीआई जो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया या फिर उससे एसोसिएटेड जो शेड्यूल्ड बैंक है, सीधा जाके वो एग्रीकल्चर से रिलेटेड क्रेडिट या फिर लोन की फैसिलिटी किसानों को प्रोवाइड करें। Instead of it NABARD was being setup जो कि एग्रीकल्चर से रिलेटेड क्रेडिट फंक्शन जो है वो संभाल रहा था। अब आरबीआई को ये चीज करने की जरूरत नहीं थी। इसके अलावा agriculture refinance and development corporation को रीफाइनेंस करना जो कि एग्रीकल्चर की आगे सपोर्ट करेगी, ये काम भी नाबार्ड करता है। इसकी जो मिनिस्ट्री है वो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है। This is very important. NABARD actual में डील करता है एग्रीकल्चर और रूरल एरिया की फंडिंग को, लेकिन इसकी मिनिस्ट्री मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, ना कि मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर। इसकी ऑनरशिप जो है हंड्रेड हंड्रेड परसेंट जो है ये गवर्नमेंट मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट जो है इसको ओन करती है। इसके अलावा ये डेवलपमेंट बैंक है which work for the rural prosperity, ग्रामीण इलाकों के लिए काम करता है। इसका जो मिशन है वो इक्विटेबल एग्रीकल्चर, रूरल डेवलपमेंट, ये सब करना है। जैसे सो बात करेंगे फंक्शंस ऑफ नाबार्ड की। क्रेडिट से रिलेटेड फंक्शन और नॉन क्रेडिट रिलेटेड फंक्शन, ये दोनों करते हैं, मतलब उधार देना और उसके बुनियाद वाले फंक्शन। उधार देने में क्या करेंगे, मतलब जो आपका रूरल एरिया ग्रामीण इलाका है उनमें रीफाइनेंसिंग करना, उनमें उधारी देना ताकि वो अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर पाए। इसके अलावा अगर वहाँ पे village industry, handicraft, rural craft कुछ भी लग रहा है, छोटी इंडस्ट्री भी लग रही है, तो उसमें क्रेडिट का फ्लो जो है वो नाबार्ड के द्वारा दिया जाता है। Cooperative, farmer producer organisation, primary agriculture credit society क्या होती है ये याद कीजिए, विलेज लेवल पे क्रेडिट प्रोवाइड करना है ना, इन सब सोसाइटी को भी फंडिंग जो है वो नाबार्ड कई बार देता है। नॉन क्रेडिट रिलेटेड फंक्शंस क्या होते हैं, इसमें क्या है, regional rural bank, cooperative bank, इन सबको वहां ग्रामीण इलाकों में सेटअप करवाना, इनको फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए इंकरेज करना, इनको सपोर्ट करना, ये सब भी करता है। इसके अलावा जो लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटी होती है माइक्रो एंटरप्राइजेस की, उनको प्रमोट करना, ये काम करता है। फिर रिसर्च एंड डेवलपमेंट जो है आपका रूरल एरिया में, उसमें इनोवेशन, उसमें भी मदद करता है। कुछ इनिशिएटिव ऑलरेडी नाबार्ड के द्वारा लिए गए हैं, जैसे कि रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड जो है ये नाबार्ड के द्वारा क्रिएट किया गया था, जिसमें पांच लाख करोड़ रुपए नाबार्ड के द्वारा पुट किए गए थे ताकि रूरल एरिया का इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत हो सके। इसके अलावा watershed development fund and tribal development fund जो है इसमें भी नाबार्ड जो है वो फंडिंग देता है। वादी मॉडल एक बहुत ज्यादा फेमस मॉडल है नाबार्ड के द्वारा नाबार्ड के द्वारा जारी किया गया, जो एक सक्सेसफुल मॉडल है जहां पे ट्राइबल पॉपुलेशन को बहुत अच्छा रोजगार जो है वो नाबार्ड ने प्रोवाइड किया था। रीफाइनेंसिंग की बात करें तो 20 लाख करोड़ रुपए ग्रामीण इकोनॉमी में अभी तक 42 सालों के अंदर, 42 इयर्स के अंदर नाबार्ड के द्वारा इन्वेस्ट या फिर रीफाइनेंस किए जा चुके हैं। रीफाइनेंसिंग का मतलब एक बार तो फाइनेंस मिल गया, एक बार पैसा दे दिया, रीफाइनेंस मतलब दूसरी बार पैसा दिया आपने, मतलब नया लोन लेना, नया लोन लेके पुराने पुराना वाला जो उधार है उसको चुकता कर दिया जाता है, बचे हुए पैसे से फिर से फाइनेंसिंग या इन्वेस्टमेंट की जाती है। इसके अलावा रूरल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को मजबूत करना नाबार्ड का काम है। फॉर एग्जाम्पल आपका रीजनल रूरल बैंक हो गया, रूरल कोऑपरेटिव बैंक हो गए। अगली बात करेंगे Indian council of agriculture research की। Indian council of agriculture research और consultative group on agriculture international agriculture research ने मिलकर इंटरनेशनल रिसर्च कॉन्फ्रेंस जो है from research to impact toward just and resilient agri food system launch की है। मतलब हम कैसे एग्री फूड सिस्टम को रिवाइव कर सकते हैं, कैसे जस्टिफाइड बना सकते हैं, कैसे उस पर रिसर्च कर सकते हैं, ये सब इसमें डिस्कस किया गया।
Indian council of agriculture research की अगर बात की जाए तो ये ऑर्गेनाइजेशन एक ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन है जो एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के अंडर काम करती है। इसका मेन फोकस जो है वो दरअसल उन्नीस सौ उनतीस में स्टार्ट हुआ था, 1929 में इसको imperial council of agriculture research के तौर पे सेटअप किया गया और ये आपका सोसाइटी री और रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 के अंदर सेटअप की गई थी। इसकी रिकमेंडेशन उस टाइम पे किसने दी थी? रॉयल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर ने दी थी। तो इस बॉडी का मतलब क्या है? नाम से क्लियर है, एग्रीकल्चर से रिलेटेड रिसर्च करना, उसका एजुकेशन करना। अब एग्रीकल्चर में केवल एग्रीकल्चर खेती बाड़ी नहीं, इसमें हॉर्टिकल्चर, फिशरी, एनिमल साइंस सबसे रिलेटेड रिसर्च और एजुकेशन की जाती है। इसके अलावा बहुत सारी यूनिवर्सिटीज हैं जो कि इसके साथ अलायंस में है या फिर इसके साथ एफिलिएटेड है, ये उनके लिए भी काम करती है। अब रोल की अगर बात की जाए तो ये एग्री फूड सिस्टम को किस तरीके से बेटर बना सकती है Indian council of agriculture research. आम सी बात है, ये रिसर्च करते हैं तो ग्रीन रेवोल्यूशन भी जब आया था तब इन्होंने कंट्रीब्यूशन किया था, क्योंकि इन्होंने हाई यील्ड वैरायटी जो है क्रॉप की, वीट की और राइस की, वो इंट्रोड्यूस करवाई थी। राइस की सबसे पहली वैरायटी कौन सी थी जो इंडिया में रिलीज हुई थी? नाम है जया, ठीक है, ग्रीन रेवोल्यूशन के अंदर। इसके अलावा स्वर्णा हो गई, फिर आपकी पूसा बासमती 1121, ये विश्व की सबसे बड़ी बासमती राइस की वैरायटी है, ये भी उस टाइम पर लॉन्च की गई थी। वीट की वैरायटी यहाँ लिखी गई है H D two nine six seven, D B W one eight seven. अब आप सोच सकते हैं कि ऐसा टाइप ऑफ क्वेश्चन जो है वो क्यों ही पूछेगा UPSC, है ना, वी नेवर नो, कुछ भी कर सकते हैं। पिछले साल के बाद से UPSC कैन डू एनीथिंग, है ना। फ्रूट की वैरायटी की अगर बात की जाए तो आम्रपाली हो गया, फिर आपका पोमेग्रेनेट भागवा यानी कि अनार है भागवा, इसको भी ये वैरायटी जो है ये भी Indian council of agriculture research की रिसर्च के तहत ही लॉन्च की गई है। अब बात करेंगे सीड प्रोग्राम की। अब यहाँ पे एक चीज ध्यान दीजिएगा कि सीड प्रोग्राम के तहत जो आपके बीज होते हैं, जैसे मैंने बोला था ना कि हमारे जो बीज होते हैं वो केवल कमर्शियलाइज कर दिए जाते हैं, मतलब अच्छे तरीके की क्वालिटी के दिए जाते हैं, कई बार ऐसा नहीं होता है, उनको सर्टिफिकेट नहीं मिलता है। तो Indian council of agriculture research जो है ये इंटरनेशनल लेवल पे एक यूनिट बना हुआ है, या कह लीजिए एक तह, अ, क्या बोलते हैं उसको, हैरी पॉटर की मूवी है ना, तहखाना बोल बोल दीजिए, मतलब ऐसा कुछ तहखाना बना हुआ है वर्ल्ड के अंदर, स्वालबार्ड ग्लोबल सीड वॉल्ट कहते हैं इसको। अच्छा, ये ना नॉर्वे के अंदर है, नॉर्वे कंट्री है, आपने देखा होगा आर्कटिक ओशन के पास। नॉर्वे में स्वालबार्ड ग्लोबल सीड वॉल्ट तहखाना बना है, जहां पे जितनी भी वैरायटी है अच्छी अच्छी बीज की, सीड्स की, उनको स्टोर किया जाता है। हमारी तरफ से वहां पे स्टोर करने के लिए कौन जाता है? Indian council of agriculture research जाता है, ताकि उन बीजों के डुप्लीकेट्स जो हैं उनको सेव करके रखा जा सके आने वाली जनरेशन के लिए। इसके अलावा जीनोमिक्स में भी ये काम करता है। नेशनल जीन बैंक दिल्ली के अंदर न्यू दिल्ली में स्थापित स्थापित किया गया बैंक है, जो कि सेकंड लार्जेस्ट जीन बैंक है पूरे विश्व का। सो इस जीन बैंक के अंदर जो डिफरेंट काइंड ऑफ वैरायटीज हैं सीड्स की, क्रॉप्स की, उनके रिगार्डिंग जो जीन्स हैं उन पे जो रिसर्च है वो सब की जाती है। ग्लोबल जीनोम सीक्वेंसिंग बहुत सारी फसलों की की जा रही है, जैसे कि राइस की, वीट की, टोमेटो टमाटो की, पोटैटो की। अब ये जीनोम सीक्वेंसिंग क्या होता है, आपको ये तो पता होगा कि इंडिया के अंदर ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट चल रहा है, जिसमें दस हजार ऐसे इंडिविजुअल हैं जिनके जो जीन्स हैं उनकी स्टडी को किया जाएगा, और हमारे जीन्स की स्टडी का, जीन्स का सारा हिस्सा जब स्टडी करते हैं उसी को जीनोम कहते हैं। इसी तरीके से फसलों की भी जीन्स जो है उनको स्टडी करके उनका जीनोम जो है उसको बना के रखा जाता है, ताकि हम ये देख पाए कि किस तरीके से डिफरेंट फसलों के अंदर genetic variation over the period of time हुआ है। इस सब में जो रिसर्च में पार्टिसिपेंट है वो Indian council of agriculture research है। इसके अलावा क्लाइमेट स्मार्ट फार्मिंग को ये प्रमोट करते हैं।
इसमें जो रेन वाटर हार्वेस्टिंग है उसको यूज किया जाता है, मतलब बारिश के पानी को सेव करके बाद में फसलों के लिए यूज करना। क्लाइमेट रिजिलियंट वैरायटी जो कि क्लाइमेट के साथ मतलब फाइट करके वैरायटी स्टेबल रह सके राइस फसलों की, उनको ज्यादा प्रमोट किया जाता है। जैसे ऐसी कोई वैरायटी को प्रमोट करना, डेजर्ट के अंदर ही आम लगाना, क्या बोलेंगे वो वाला जो मैंगो है फिर वो क्लाइमेट रिजिलियंट है, वैसे डेजर्ट के क्लाइमेट में वो वाला आम जो है वो सर्वाइव कर सकता है। ऐसी कुछ वैरायटीज को ये डेवलप करने में मदद करते हैं। इसके अलावा बायोटेक्नोलॉजी सोल्यूशन जो है बहुत सारी चीजों के लिए ये देते हैं, जैसे कि आपकी एक क्रॉप है सोलापुर लाल। सोलापुर लाल अनार की ही एक वैरायटी है, ये बायो फोर्टिफाइड क्रॉप है जिसको और ज्यादा एनरिच किया गया है अच्छे अच्छे मिनरल्स, अच्छे अच्छे न्यूट्रिएंट्स के साथ। ये मेल न्यूट्रिशन को फाइट करने में मदद करती है। इसी तरीके से पूसा डबल जीरो मस्टर्ड थर्टी वन, ये कैनोला का एक वैरायटी है, कैनोला क्वालिटी का मस्टर्ड वैरायटी है जिसको कि इनरिचमेंट के लिए हमारे न्यूट्रिशन के लिए यूज किया जाता है। इसके अलावा पूसा डीकम्पोजर भी Indian Council of Agriculture Research ने बनाया था। आप सबको पता है ना कि स्टबल बर्निंग यानी कि पराली वगैरह को बहुत ज्यादा जलाया जाता है किसानों के द्वारा, जब वो जलाया जाता है तो उस, जलाया जाता है तो उससे बहुत सारा पॉल्यूशन होता है। तो एक्चुअल में Indian Council of Agriculture Research Pusa decomposer लेके आई है। इस डीकम्पोजर की मदद से आपकी जो फसल है आपको जलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वो बहुत तेजी से ही उसके जो बचे हुए स्टबल, बचे हुए अवशेष हैं वो डीकम्पोज हो जाएंगे, उसको जलाने की जरूरत पड़ेगी नहीं, रेजिड्यू बहुत अच्छे से खत्म हो जाएगा मिट्टी के अंदर ही। तो आप जो बर्निंग प्रॉब्लम है वो इससे सॉल्व हो सकता है। इंडिया ने इसके अलावा फर्स्ट क्लोन्ड बुफेलो जो है वो पूरे विश्व में अभी रिसेंटली बनाया था, और फिर प्रथम जो कि वर्ल्ड का सबसे पहला आईवीएफ के द्वारा बनाया गया बुफेलो काल्फ है उसमें अपना मतलब नाम दर्ज किया है। इसमें भी Indian Council of Agriculture Research ने अपना कॉन्ट्रीब्यूशन दिया। अब क्योंकि Indian Council of Agriculture Research ने Consultative Group on International Agriculture Research के साथ मिलकर ऐसा कुछ इनिशिएटिव लॉन्च किया, तो ये जो Consultative Group on International Agriculture Research है इसको नाइनटीन सेवेंटी वन में सेटअप किया गया था। ये डोनर्स के द्वारा, मतलब बहुत सारे international research centres, private businesses, इन सारे डोनर्स के द्वारा बनाई गई एक एजेंसी है जो कि ग्लोबल पार्टनरशिप तौर के ग्लोबल पार्टनरशिप लेवल पे काम करती है। और इसका मेन पर्पस है फूड सिक्योर फीचर बना, फ्यूचर बनाना, मतलब कि फूड की सेफ्टी और सिक्योरिटी जो है फ्यूचर की जनरेशन के लिए ध्यान में रखना, ऐसा ना हो क्लाइमेट चेंज की वजह से फूड जो है उसकी security over the period of time in future खत्म हो जाए। ये पांच एरियाज में काम करती है, न्यूट्रिशन, हेल्थ और फूड सिक्योरिटी, गरीबी का रिडक्शन करना, जेंडर इक्वालिटी, क्लाइमेट एडेप्टेशन और एनवायरमेंटल हेल्थ बायोडाइवर्सिटी। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट टॉपिक की जो है माइनिंग, माइनिंग एंड इंडस्ट्री। सबसे पहले न्यूज है Mines and Mineral Development and Regulation Amendment Act 2023। तो ये जो बिल है आपका ये अब एक्ट बन चुका है। इसने Mines and Mineral Development and Regulation Act 1957 को अमेंड किया। इससे पहले 2015 में भी ये एक्ट अमेंड हो चुका था, जिसके तहत डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन और नेशनल मिनरल एक्सप्लोरेशन ट्रस्ट जो है उसको एस्टेब्लिश किया गया था। फिर सब्सिक्वेंटली 2016, 2020, 2021 में इससे में कुछ ना कुछ अमेंडमेंट किए जा चुके हैं, जैसे कि डिस्टिंक्शन जो है कैप्टिव और मर्चेंट माइन इनमें हटा दिया गया है, मतलब अब इनमें कोई डिफरेंस नहीं है। कैप्टिव और मर्चेंट माइन का मतलब क्या होता है? कैप्टिव का मतलब जो आपकी कैप्चर्ड की हुई माइंस हैं, यानी कि उनको कैप्टिविटी में रखा गया है। मर्चेंट माइंस का मतलब जो व्यापार के लिए यूज की जा रही है, कैप्टिव मतलब वो यूज करके छोड़ दी गई है लेकिन स्टिल वो किसी के अंडर है, किसी कंपनी पे उसका हक है, पर माइन का कोई यूज नहीं है, उससे सारा सामान निकाल लिया गया है। Removing the restriction on the transfer on transfer of mineral concession. Mineral concession आप समझिए कुछ थोड़ा बहुत फीस होता है, तो इस पे पहले रिस्ट्रिक्शन लगा गया था कि कितनी ये ट्रांसफर करनी है कितनी नहीं, अब वो रिस्ट्रिक्शन रिमूव कर दिया गया है। अब एक्ट के कुछ फीचर्स देख लेते हैं। सबसे पहले तो डीप सीटेड और क्रिटिकल मिनरल्स जो है इनका एक्सप्लोरेशन का जो लाइसेंस है उसको इंट्रोड्यूस किया गया है। मतलब अगर आप क्रिटिकल मिनरल्स को भी अब एक्सप्लोर करना है तो उसके लिए लाइसेंस जारी किया जाएगा। एक्सप्लोरेशन लाइसेंस जो है वो ऑक्शन यानी कि बोली वगैरह लगा के मिलेगा और इसी एक्ट के तहत कवर होगा। इसमें उनतीस मिनरल, 29 मिनरल्स कवर किए गए हैं, जिसमें लिथियम, कॉपर, पोटाश और जिंक वाले मिनरल्स हैं। वैलिडिटी जो है इस लाइसेंस की वो पांच साल के लिए रहेगी। इसके अलावा दो साल के लिए इसको एक्सटेंड किया जा सकता है। स्टेट गवर्नमेंट के पास इसका एप्लीकेशन डालना पड़ेगा अगर एक्सटेंशन चाहिए। माइनिंग की अगर लीज की बात की जाए, मतलब कितनी देर के लिए किराए पे माइनिंग का लीज मिलेगा, वो सारा पीरियड जो है वो दरअसल मेंशन किया गया होगा एक प्रॉपर जो डॉक्यूमेंट होगा उसके अंदर, और स्टेट गवर्नमेंट को इससे अच्छा खासा पैसा भी मिलेगा क्योंकि राज्य की सरकार ही तो किराए पे दे रही है ना उस जमीन को कि जाइए जाके इसे खुदाई कीजिए, माइनिंग कीजिए, तो किराया भी तो लेगी ना राज्य की सरकार, तो लीज पे काफी ज्यादा प्रॉपर्टी इसमें दी जाएगी। छह ऐसे मिनरल्स हैं जिनको कि अभी बारह एटॉमिक मिनरल्स की लिस्ट से निकाल दिया गया है। बारह एटॉमिक मिनरल्स की लिस्ट से निकालने का मतलब यह है कि हो सकता है इन मिनरल्स का प्रोडक्शन और इनका एक्सपोर्ट अच्छे से हो पाए। ये ओमिटेड मिनरल्स के यहाँ से नाम लिखे गए हैं, बेरिल हो गया, लिथियम बेरिल मिनरल, नियोबियम हो गया, टाइटेनियम हो गया, टेंटेलियम हो गया और जीरोकियम और आपका जिरकोनियम। ये सारे मिनरल्स अब एटॉमिक मिनरल्स के अंदर नहीं आते हैं। This is very important. So omission का मतलब यही है कि जो आपका फिफ्थ शेड्यूल है, पार्ट बी है जो इस एक्ट का, उसमें ये मिनरल्स दिखे गए थे, लेकिन अब इसमें से ये आपके छह मिनरल हटा दिए गए हैं। इसका मतलब यही है कि इन मिनरल से रिलेटेड अब इंडिया का कोई भी कमिटमेंट नहीं है वर्ल्ड के अंदर। इंडिया चाहे तो इन मिनरल से एमिशन, ग्लोबल एमिशन में जो होता है वो कॉन्ट्रीब्यूट कर सकता है। पहले क्या था, इन मिनरल्स के तहत आप किसी भी तरीके का एमिशन नहीं कर सकते थे ग्लो वर्ल्ड के अंदर, एनवायरनमेंट के अंदर, क्योंकि ये सब आपके रिस्ट्रिक्टेड मिनरल्स थे जिनका यूज इतना ज्यादा अलाउ नहीं था क्योंकि एटॉमिक थे। अब बात करेंगे प्राइवेट सेक्टर की। बहुत सारे प्राइवेट सेक्टर के कंपनीज को अलाउ कर दिया गया है कि आप एटॉमिक मिनरल्स का जो रिजर्व है उसको भी माइनिंग में इंक्लूड कर सकते हैं और गवर्नमेंट एंटिटी से परमिशन ले सकते हैं। लेकिन एक चीज और ध्यान रखनी है कि मतलब अगर आप रिमूव करते हैं इन मिनरल्स को तो आपको डेफिनेटली उसके लिए कुछ फीस या फिर लीज अमाउंट जो है वो भरना पड़ेगा। सो, अब से ये आपके एटॉमिक मिनरल्स खुल चुके हैं प्राइवेट सेक्टर के लिए। अगली बात करेंगे सेंट्रल गवर्नमेंट की। सेंट्रल गवर्नमेंट को एम्पावर किया गया है या फिर कह लीजिए पावर दी गई है कि एक्सक्लूसिव तौर पे मिनरल के जो कंसेशंस होते हैं क्रिटिकल मिनरल्स के लिए, उनका ऑक्शन जो है वो सरकार कर सकती है। मतलब आप कोई भी क्रिटिकल मिनरल्स अगर एक्सपोर्ट अगर एक्सप्लोर किए जा रहे हैं किसी भी प्राइवेट कंपनी के द्वारा, तो उसके लिए जो कंसेशन सरकार को भरना पड़ेगा वो जो भी प्राइवेट कंपनी कंसेशन देना चाहती है वो उसकी बोली लगाएगी। कोई बोलेगा मैं एक लाख करोड़ रुपए का मिनरल कंसेशन दूंगा, कोई कहेगा मैं इतने करोड़ का दूंगा, इतने लाख का दूंगा, वो सब बोली के थ्रू होगा, ऑक्शन लगेगा उस चीज का, है ना। और ये ऑक्शनिंग सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट करेगी, स्टेट गवर्नमेंट नहीं करेगी। ये चीज आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है।
पार्ट डी जो है फर्स्ट शेड्यूल का, उसमें कुछ क्रिटिकल मिनरल्स यहाँ पे जैसे लिखे गए हैं, इन सबको भी एटॉमिक मिनरल्स की लिस्ट से निकाल दिया गया है, जैसे कि टंगस्टन हो गया, कैडमियम हो गया, rare earth group, fertiliser mineral और मिनरल्स, इन सब पे बोली लगेगी अगर आपको अब इनका वो करना है, कंसेशन फीस भरनी है तो। सेंट्रल गवर्नमेंट के अलावा स्टेट गवर्नमेंट का क्या रोल है, तो देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट तो ऑक्शन कंडक्ट करेगी, माइनिंग का जो लीज है या फिर इसका कॉम्पोजिट लाइसेंस जो है वो दरअसल स्टेट गवर्नमेंट जारी करेगी। मतलब ऑक्शन कौन करेगा, सेंट्रल गवर्नमेंट। लेकिन अगर ऑक्शन लग गया उसके बाद बिडर्स को सक्सेसफुली डॉक्यूमेंट रिलीज करना या परमिशन देना वो सब स्टेट गवर्नमेंट करेगी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ऑक्शन का जो प्रीमियम है या फिर कोई भी स्टैट्यूटरी पेमेंट है वो पेमेंट भी रिसीव कौन करेगा, स्टेट गवर्नमेंट करेगा। क्रिटिकल मिनरल्स की अगर बात की जाए तो मिनिस्ट्री ऑफ माइंस माइंस के द्वारा एक पहली ऐसी रिपोर्ट निकाली गई है जिसमें क्रिटिकल मिनरल्स जो है इंडिया का उनका लिस्टिंग किया गया है। मिनिस्ट्री ऑफ माइंस के द्वारा क्रिटिकल और स्ट्रेटेजिक मिनरल्स दो तरीके के मिनरल्स की बात की गई है। तीस तरीके के हमारे पास क्रिटिकल मिनरल्स हैं जिसमें कि सेवनटीन रेयर अर्थ एलिमेंट है और सिक्स आपके प्लेटिनम ग्रुप एलिमेंट है। रेयर अर्थ एलिमेंट मतलब बहुत रेयरली अर्थ के अंदर मिलते हैं और पूरे विश्व के अंदर सबसे ज्यादा रेयर अर्थ एलिमेंट चाइना के अंदर है। रेयर अर्थ एलिमेंट के अंदर आपके फिफ्टीन लेंथेनाइड्स हैं और इसके अलावा कुछ स्कैंडियम है, कुछ यत्रियम है। ये लिस्टिंग होती है पीरियोडिक टेबल के अंदर, ध्यान रखेंगे। क्रिटिकलिटी जो है मिनरल्स की, कि कितना क्रिटिकल है वो मिनरल, ये डिपेंड करती है दो पैरामीटर्स पे। ये दो पैरामीटर्स यहाँ लिखे गए हैं। सबसे पहले इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस कितनी है, दूसरा उसका सप्लाई का रिस्क कितना है। मान के चले इकोनॉमिकली बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट मिनरल है लेकिन उसकी सप्लाई इतनी ज्यादा सफिशिएंट नहीं है क्योंकि वो इतना ज्यादा है ही नहीं हमारी धरती के ऊपर, तो आम सी बात है वो क्रिटिकल हो गया। क्रिटिकल कंडीशन का मतलब तो यही होता है ना। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस में क्या चेक करेंगे कि उसका पोटेंशियल मतलब डिसरप्शन पोटेंशियल कितना है, इसके अलावा उसका सब्सटीट्यूटेबिलिटी इंडेक्स कितना है, मतलब उसके सब्सटीट्यूट है कि नहीं, जीवीए मल्टीप्लायर स्कोर कितना है, मतलब आपका जो ग्रॉस वैल्यू एडेड है उसमें उसको कितनी वैल्यू मिली है, क्रॉस कटिंग इंडेक्स कितना है। सप्लाई रिस्क में क्या चेक करेंगे कि मिनरल का कंस्ट्रक्शन जो है उससे रिलेटेड गवर्नेंस के पैरामीटर अच्छे हैं कि नहीं, end of life recycling rate कितना है उसका, इंपॉर्टेंट इंपोर्ट रिलायंस कितना है उसके ऊपर हमारा, और हम खुद से कितना उसको प्रोड्यूस कर सकते हैं, विच मीन्स सेल्फ सफिशिएंसी, फिर उसकी सब्सटीट्यूट है कि नहीं अवेलेबल वो भी चेक किया जाएगा। इसके अलावा आप ध्यान रखेंगे क्रिटिकल मिनरल्स का अगर डेफिनेशन आपसे पूछा जाए तो क्रिटिकल मिनरल्स वो होते हैं जो कि मॉडर्न डे टेक्नोलॉजी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, जिनको कि अगर डिसरप्ट कर दिया तो टेक्नोलॉजी डिसरप्ट हो जाएगी। फॉर एग्जाम्पल एंटीमनी, बेरिलियम, फिर आपका कोबाल्ट, कॉपर। इंडिया जो है इसमें बहुत सारे ऐसे मिनरल क्रिटिकल हैं जो कि इंपोर्ट किए जाते हैं, जैसे कि कोबाल्ट को हम चाइना, यूएसए, जापान से लेते हैं, लिथियम को चिली, रशिया, चाइना से लेते हैं, निकल को हम लोग स्वीडन और चाइना से लेते हैं। ये जो मिनरल्स हैं ये हर जगह पे mobile phones, computers, battery, electric vehicle सब जगह पे यूज किए जाते हैं। अब चाइना, अब इंडिया ने कुछ ऐसे इनिशिएटिव भी लिए हैं क्रिटिकल मिनरल्स के रिगार्डिंग जो आपको ध्यान रखने हैं, जैसे कि इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया के साथ critical mineral investment partnership agreement sign किया, क्योंकि हम इंडिया में जो मिनरल्स आएंगे क्रिटिकल मिनरल्स वो ऑस्ट्रेलिया से इंपोर्ट करेंगे। इसके अलावा मिनरल सिक्योरिटी पार्टनरशिप जो है वो इंडिया ने ज्वाइन की है यूएसए के साथ, और यूएसए के द्वारा ही चौदह कंट्रीज के साथ मिलकर ये आपका सिक्योरिटी पार्टनरशिप आया था, जिसमें अब इंडिया भी मेंबर है, जिसमें बहुत सारे पब्लिक और प्राइवेट इन्वेस्टमेंट किए जाएंगे ताकि क्रिटिकल मिनरल का जो सप्लाई है पूरे वर्ल्ड के अंदर उसको सस्टेन किया जा सके। सप्लाई चेन रिजीलियंस इनिशिएटिव, इसका भी इंडिया हिस्सा है। इंडिया, जापान, ऑस्ट्रेलिया, इन तीनों के द्वारा इस इनिशिएटिव को चलाया गया था, जिसका मेन पर्पस क्या था इंडो पैसिफिक चाइना के अंदर जो क्रिटिकल मिनरल्स हैं उनकी सप्लाई चेन जो है उसको मजबूत बना के रखना, रिजिलियंट करना और चाइना पे जो डिपेंडेंसी है उसको थोड़ा सा धीरे धीरे करके हटाना। अगली बात करेंगे offshore area mineral development and regulation amendment act 2023 की। सो ये बिल अब एक्ट बन चुका है। ये एक्ट मेन पर्पस जो था इसका वो था offshore area mineral development and regulation act 2002 को अमेंड करना। ऑफशोर एरिया का मतलब क्या होता है? समुद्र से दूर का एरिया। समुद्र से दूर के एरिया में अगर आप मिनरल का एक्सप्लोरेशन डेवलपमेंट कर रहे हैं तो उसके रेगुलेशन के लिए ये एक्ट लाया गया है। तो आम सी बात है, टेरिटोरियल वाटर हो गया, continental shelf, exclusive economic zone और मैरीटाइम जोन जो कि सब समुद्र के अंदर ही आता है, वो सारे एरिया का डेवलपमेंट करना, रेगुलेशन करना in terms of mineral resources, ये इसका ऑब्जेक्टिव है। ये जो आपका एक्ट है ये यूनियन गवर्नमेंट के अंदर आता है। ऑफशोर माइनिंग का जितना भी प्रोसेस होता है, मतलब अगर आप समुद्र के एरिया से माइनिंग करने जाएंगे तो उसकी सारा कंट्रोल और रेगुलेशन भी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास आएगा। और इसमें मिनरल डिपॉजिट को निकालना डीप सी बेड के अंदर से 200 मीटर की नीचे गहराई में जाकर, वो सब कंट्रोल कौन करेगा? Union government. इसमें एक्ट में कुछ चेंजेस आए गए हैं, जैसे कि 2002 का एक्ट क्या कहता था, 23 का क्या कहता है, कंपैरिजन से समझ लेते हैं। लाइसेंस की बात करें तो पहले 2002 में आपको डिफरेंट लाइसेंस चाहिए होता था, प्रोडक्शन के लिए अलग चाहिए, एक्सप्लोरेशन के लिए अलग चाहिए, लेकिन अब क्या है, कॉम्पोजिट, मतलब अगर आपने एक्सप्लोर कर लिया मिनरल को तो आप प्रोडक्शन भी कर सकते हैं। इसके अलावा वैलिडिटी जो है वो पहले 30 साल के लिए थी, लेकिन अब 50 साल के लिए है। ऑक्शन की अगर बात की जाए तो ऑक्शन जो था वो कंसेशन के थ्रू होता था, लेकिन अब कॉम्पिटेटिव बिडिंग लगती है, मतलब अब बोली लगाई जाती है। पहले क्या होता था कि एडमिनिस्ट्रेट, एडमिनिस्ट्रेटिव एलोकेशन होता था, मतलब सीधा सीधा आप डॉक्यूमेंट डाल दीजिए, लॉटरी निकली तो निकली, नहीं तो नहीं निकली। लेकिन अब क्या है, अब आपकी बोली वगैरह बिडिंग लगती है। तो देखिए कंसेशन वाले में दिक्कत ये होती थी, धांधली बहुत होती थी। अगर आपका कोई अंदर बंदा बैठा है ना पार्टी के अंदर, तो वो आपको ऑक्शन के थ्रू वो आपको सीधा मतलब अलॉट कर देता था, है ना। अगर आपने ज्यादा कंसेशन या ज्यादा पैसा सरकार को प्रॉमिस कर दिया तो आपको मिल जाएगा। लेकिन अब कॉम्पिटेटिव बिडिंग लगती है, मतलब ये देखा जाता है कि आप कितना ज्यादा प्रोडक्शन कर सकते हैं, कितना ज्यादा एफिशिएंट कर सकते हैं, एनवायरनमेंट को नुकसान तो नहीं पहुंचाएंगे, वो सारे पैरामीटर्स देखे जाते हैं, तमाम पैरामीटर्स। अब अगली बात करेंगे माइनिंग की। तो माइनिंग बोला है उसको पहले अलाउ होता था ऑफशोर एरिया में मतलब, अ, एक्सप्लोरेशन करना, माइनिंग करना, लेकिन अब क्या है, एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी जो है वो कॉम्पोजिट लाइसेंस या प्रोडक्शन लाइसेंस जो है, लीज जो है वो किसी सरकारी कंपनी को अलाउ कर सकती है। पहले जो अलाउ किया जाता था लाइसेंस उसमें ऑपरेटिंग राइट नहीं होता था कंपनी के पास, सरकारी कंपनी के पास, लेकिन अब हो पाएगा। नए प्रोविजन कुछ और हैं, जैसे कि एटॉमिक मिनरल मैंने आपको बोला उनको एक्स माइनिंग कर सकते हैं, लेकिन ये उन्हीं को दिया जाएगा जो कि सरकारी कंपनीज है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। ऑफशोर एरिया मिनरल ट्रस्ट इसको स्टैब्लिश किया गया है। ये क्या करेगा एक्चुअल में, ये पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया के अंदर इसका फंड जो है वो मैनेज किया जाएगा। ये नॉन लैप्सेबल इन नेचर होगा। इस फंड को यूज किया जाएगा ऑफशोर एरिया मिनरल एक्सप्लोरेशन के लिए। फंड जो है वो स्पेसिफाइड पर्पस के लिए भी यूज किया जाएगा। अगली बात करेंगे national geo science data repository portal के बारे में। यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ माइंस के द्वारा इसको रिलीज किया गया है। ये जो पोर्टल है ये नेशनल मिनरल एक्सप्लोरेशन पॉलिसी 2016 का हिस्सा है। इसका मेन पर्पस है जियोलॉजिकल, जियोकेमिकल, जियोफिजिकल और मिनरल एक्सप्लोरेशन का जो डाटा है उसको पब्लिक डोमेन के अंदर डालना, लेकिन उस पब्लिक डोमेन के अंदर कैसे लाया जाएगा, डिजिटल फॉर्मेट में लाया जाएगा। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जो है इसको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है जो इसको स्टैब्लिश करेगा। अब बात करते हैं नेशनल मिनरल एक्सप्लोरेशन पॉलिसी के बारे में। 2016 में ये पॉलिसी आई थी। इसका मेन पर्पस था प्राइवेट सेक्टर जो है उनका पार्टिसिपेशन मिनरल एक्सप्लोरेशन के मामले में ज्यादा इन्हांस करना। सो इसमें क्या किया जाता है, प्राइवेट जो सेक्टर होता है उनको बोली लगाने के लिए बोला जाता है कि बताइए आप कितना हमें रेवेन्यू देंगे। सरकार बोलती है कितना रेवेन्यू देंगे अगर हम आपको बोले कि यहाँ पे एबीसी नाम की माइंस है उसमें जाके एक्सप्लोरेशन कर लीजिए, तो बोली वगैरह लगाई जाती है। इसके अलावा बेसलाइन जियो साइंटिफिक डाटा जो है उसको पब्लिक पब्लिक गुड के तौर पे क्रिएट किया जाता है, मतलब आमतौर पे पब्लिक ट्रांसपेरेंसी रखी जाती है कि कौन सा डाटा, कौन सा माइनिंग किस कंपनी को रिलीज किया गया है, पूरा डाटा जो है उसका डिटेल रखा जाता है। फिर पूरे कंट्री का जो मैप है उसको तैयार किया जाता है, देखा जाता है कहाँ पे कौन कौन से मिनरल्स हैं, कहाँ कहाँ पे कितना कितना एक्सप्लोरेशन करना है। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जो है ये 1851 में स्टैब्लिश किया गया था, मिनिस्ट्री ऑफ माइंस के अंदर आता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका मेन पर्पस है geo scientific data, mineral resource assessment और मैरीन सर्वे करना। इसके रीजनल ऑफिस लखनऊ, जयपुर, नागपुर, हैदराबाद, शिलोंग और कोलकाता में है। बात करेंगे स्पेशल इकोनॉमिक जोन की। Ministry of commerce and industry के द्वारा स्पेशल इकोनॉमिक जोन जो है उसके रूल निकाले गए हैं 2023 के अंदर। स्पेशल इकोनॉमिक जोन 2000 का एक्ट है 2005 का। सो ये जो एक्ट है इसमें भी कुछ चेंजेस जो है वो इस रूल्स के तहत किए गए हैं। सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि इस, इन्होंने इस मतलब पर्टिकुलर अमेंडमेंट रूल ने 2023 वाले ने स्पेशल इकोनॉमिक जोन रूल 2006 को क्या कर दिया, अमेंड कर दिया। अब इस अमेंडमेंट में क्या बोला गया, इसमें क्या साफ साफ ये कहा गया कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इनेबल्ड सर्विस देने वाला अगर कोई भी बिल्टअप एरिया बनता है, मतलब ध्यान से इस चीज को समझिएगा कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की कंपनी है, ठीक है, इन्होंने अपना एरिया बनाया, ये है आपका पूरा स्पेशल इकोनॉमिक जोन। इसके अंदर इन्होंने एक एरिया डीमार्केट कर दिया। ये डीमार्केटेड एरिया जो है ये नॉन प्रोसेसिंग एरिया है, मतलब इसमें कोई ऐसा काम नहीं हो रहा है, बस ये नॉन प्रोसेसिंग है। इसमें क्या किया जाता है, इसमें सपोर्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर रखा गया है। तो ये जो नॉन प्रोसेसिंग एरिया है इन्होंने साफ साफ कहा है अब आपको अपने पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के इनेबल्ड सर्विस एरिया में नॉन प्रोसेसिंग एरिया को डीमार्केट करना होगा, अलग से रखना होगा, क्योंकि ये नॉन प्रोसेसिंग एरिया अब आपका स्पेशल इकोनॉमिक जोन का एरिया नहीं माना जाएगा। तो इसके अंदर जो भी आपको टैक्स कंसेशन मिला करते थे अब वो आपको नहीं मिलेंगे। ये इसका मेन पर्पस है। प्रोसेसिंग एरिया जैसे मैंने आपको बोला क्या होता है, जहां पे आपका गुड्स का मैन्युफैक्चरिंग वगैरह होता है। नॉन प्रोसेसिंग एरिया वो जहां पे आपका सपोर्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है। तो S E Z special economic zone के तहत जो भी टैक्स कंसेशन या रियायत मिलती है वो तो वहीं मिलेगी ना जहां पे प्रोसेसिंग हो रही है। जहां प्रोसेसिंग हो ही नहीं रही वहां पे क्यों एस ई जेड के रूल्स लगेंगे। तो इसीलिए साफ बोला गया कि non processing area will not be applicable under the S E Z rule, as simple as that. Demarcation जो है नॉन प्रोसेसिंग एरिया की वो तब परमिट नहीं की जाएगी अगर आपका टोटल जो एरिया है, जितना भी एरिया है उसमें जो आपकी प्रोसेसिंग है वो ज़्यादा एरिया में हो रही है और 50% से आपका कम एरिया ही केवल नॉन प्रोसेसिंग एरिया है, उस केस में आपको डीमार्केशन करने की जरूरत नहीं है। और ये उन्हीं के लिए है जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इनेबल्ड सर्विस देने वाले एस ई जेड हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
स्पेशल इकोनॉमिक जोन होता क्या है? जैसे मैंने आपको बोला कि एक ऐसा कंक्लेव या फिर ऐसा इनक्लेव होगा जहाँ पे किसी भी तरीके का ऐसा जोन है इकोनॉमी का, जहाँ अगर आप कोई भी प्रोडक्शन करते हैं इकोनॉमी से रिलेटेड, वहाँ पे किसी भी तरीके का ड्यूटी आप पे नहीं लगेगा, क्योंकि ऐसा माना जाएगा कि इंडिया के अंदर होते हुए भी आप इस एरिया में जहाँ प्रोडक्शन कर रहे हैं जो कि एस है, वो एक फॉरेन टेरिटरी है। तो फॉरेन टेरिटरी के हिसाब से ही आपको ट्रेड ऑपरेशन करना, ड्यूटीज, टैरिफ, ये सब टैक्स वगैरह लगेंगे। इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था? एडिशनल इकोनॉमिक एक्टिविटी को इंडिया के अंदर प्रमोट करना, गुड्स एंड सर्विसेज का एक्सपोर्ट है उसका प्रमोशन करना, इन्वेस्टमेंट जो है डोमेस्टिक और फॉरेन सोर्सेज से वो ज़्यादा अट्रैक्ट करना, इंप्लॉयमेंट क्रिएट करना, इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी को डेवलप करना। तो आम सी बात है स्पेशल इकोनॉमिक जोन जो है ये कोई भी प्राइवेट, पब्लिक, ज्वाइंट सेक्टर या फिर स्टेट गवर्नमेंट की एजेंसी हो सकती है। ये बहुत सारी कंट्रीज में ऑलरेडी है, इंडिया के अंदर भी है, China, India, Jordan, Poland, Kazakhstan, Philippine Philippine, Russia, ये सब इसका पार्ट है। स्पेशल इकोनॉमिक जोन एक्ट 2005 जो है इसके तहत स्पेशल इकोनॉमिक जोन के रूल बनाए गए थे which was applicable in 2006। SEZ में बहुत सारे जोन आते हैं, जैसे एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन हो गया, free zone, industrial estate, free trade zone, free port, urban enterprise zone, ये सारे जोन इसका हिस्सा होते हैं। जैसे कि पूरी की पूरी एरिया है एसईजेड, इसमें एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन कौन सा होगा, जहां पे एक्सपोर्ट रिलेटेड सामान या प्रोसेसिंग होती होगी, है ना। इसके अलावा हमारे पास 276 स्पेशल इकोनॉमिक जोन है जो इंडिया के अंदर ऑपरेटेड है। जो टोटल एक्सपोर्ट है इसमें से 2022-23 में वो लगभग 155 डॉलर के आसपास हुआ था। अब इंसेंटिव कौन कौन से दिए जाते हैं? किसी भी एरिया में अगर आपको स्पेशल इकोनॉमिक जोन लगाना है तो जो भी कंपनी वहां आएगी उसको कुछ पैसा इंसेंटिव तो देना पड़ेगा ना, मतलब कुछ माल पानी देना पड़ेगा। तो सबसे पहले उनको ये लालच दिया जाता है कि इस एरिया में आपका जो इंपोर्ट होगा, जो भी आप सामान इंपोर्ट करेंगे उस पर कोई ड्यूटी नहीं लगेगी। आप अगर डोमेस्टिक लेवल पे इंडिया से ही कोई सामान रॉ मटेरियल खरीद रहे हैं तो इंपोर्ट नहीं लगेगा, क्योंकि आपको तो हम ये मान रहे हैं ना कि आप फॉरेन एंटिटी हैं जो इंडिया के अंदर सेटअप किए गए हैं। इसके अलावा आपके ऊपर central sale tax, service tax, state sale tax, ये सब नहीं लगेगा। फिर जीएसटी भी आपको मतलब जो है वो रियायत दी जाएगी उसके अंदर। कुछ और एरिया में भी एग्जाम्पशन दिया गया है टैक्सेस के अंदर। इसके अलावा जीरो रेटेड जो है स्पेशल इकोनॉमिक जोन वहां पे सप्लाई दी जाएगी जीरो रेटेड मामले में, मतलब जो आपका इंटरमीडिएट जीएसटी है ना, जो दो राज्यों के बीच में सामान भेजने पे लगता है, वो भी नहीं लगेगा। इसके अलावा आसानी से विंडो क्लियरेंस या लाइसेंस वगैरह मिल जाएगा। अगली बात करेंगे प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम के बारे में। गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम जो है वो नए सेक्टर के लिए अब नहीं लाई जाएगी। इसका मेन पर्पस पहले क्या था ये समझिए। देखिए, अगर आपने कुछ प्रोडक्शन किया अच्छा खासा किसी भी सेक्टर के अंदर, खास करके मैन्युफैक्चरिंग में, अगर आप अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं तो परफॉर्मेंस के हिसाब से आपको सरकार इंसेंटिव देगी। इसका मेन पर्पस ये था। इसमें बहुत सारे सेक्टर कवर हो रहे थे, जैसे कि मेडिकल डिवाइस बनाना, ऑटो बना, ऑटोमोबाइल के कंपोनेंट बनाना, mobile electronics, pharma, food product, textile, solar, steel, white goods हो गया। व्हाइट गुड क्या होता है जरा कमेंट सेक्शन में बताइए, स्टैटिक का पोर्शन है। टेलीकॉम, नेटवर्किंग, ड्रोन्स, ये सब बनाना, अगर आप इनमें से कुछ भी कर रहे हैं तो पीएलआई स्कीम का ये हिस्सा था। तो पीएलआई स्कीम को 2020 में इंट्रोड्यूस किया गया था, जिसका मेन पर्पस था मैन्युफैक्चरिंग को अलग अलग सेक्टर्स में प्रमोट करना। इसमें आपको इंसेंटिव दिए जाते हैं जैसे जैसे आपकी सेल जो है वो बढ़ती है। सो मल्टीपल सेक्टर्स को बेनिफिट हुआ भी इससे, और ग्लोबल लेवल पे इंडिया को चैंपियन बनाने के लिए अलग अलग कैटेगरीज में इसको खोला गया था। सो इसका मेजर ऑब्जेक्टिव क्या था कि इंडिया को मैन्युफैक्चरिंग हब बनाएंगे, ग्लोबल चैंपियन बनाएंगे, ज्यादा इन्वेस्टमेंट आएगा मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के अंदर, सेल्फ रिलायंस, हमारी सेल्फ सफिशिएंसी जो है वो अलग अलग डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग में बढ़ जाएगी। बेनिफिट जैसे मैंने आपको बोला मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर मजबूत बनेगा। मेन पर्पस यही था कि 25% ऑफ द हिस्सा जो है जीडीपी का वो मैन्युफैक्चरिंग उसमें कॉन्ट्रीब्यूट करे, ये इसका टारगेट था। सेल्फ रिलायंस हमारा बनाना, एक्सपोर्ट हमारा ज़्यादा होना चाहिए, क्वालिटी एक्सपोर्ट हम कर पाए ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट्स का, है ना। कैपिटल एक्सपेंडिचर जो है उसको ज़्यादा मतलब इंक्रीमेंट करना। कैपिटल एक्सपेंडिचर का मतलब जिसमें आप, आप कोई एसेट बना रहे हैं जिसको आप छू सकते हैं ना, फिजिकल एसेट, वो ज़्यादा क्रिएट होंगे इससे। इसके अलावा ग्रीन इन्वेस्टमेंट और ज़्यादा आएगा, मतलब जो ग्रीन सेक्टर है जहाँ पे हम इन्वायरमेंट को फायदा दे रहे हैं, जैसे इलेक्ट्रिकल व्हीकल, सोलर फोटोवोल्टिक्स, ये सब यूज़ करने के लिए यहाँ पे ज़्यादा इंसेंटिव है, यहाँ पे ज़्यादा स्कीम एप्लीकेबल थी। फिर production linked incentive scheme 2.0 for IT hardware scheme, ये अभी भी निकाली गई है। मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स ने इस स्कीम का सेकंड वर्जन लॉन्च किया है। इसका मेन पर्पस है आपका हार्डवेयर सेक्टर के अंदर इंडिया की मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटी को इंक्रीज करना और एक्सपोर्ट को एनहांस करना। इंडिया का जो शेयर है ग्लोबल इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग में वो 2014 से अभी तक 21-22 में इंक्रीज हुआ है। इसके पर्पस में मैंने, मैंने आपको बता दिया कि क्या किया जाएगा, फाइनेंशियल इंसेंटिव दिया जाएगा ताकि इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर में हार्डवेयर के अंदर इंडिया का इन्वेस्टमेंट इंक्रीज हो सके, इंडिया की मैन्युफैक्चरिंग बढ़ सके। इसमें लैपटॉप बनाना, टैबलेट बनाना, ये सब आएगा। इस स्कीम का जो टेन्योर है वो छह साल होगा, बजट सत्रह हजार करोड़ रुपए है। इन, इसके अलावा इंसेंटिव भी दिया जाएगा, पर कंपनी के हिसाब से कितना इंसेंटिव मिलेगा वो लिखा गया है कि कितनी उनकी सेल रहेगी। एक्सपेक्टेड बेनिफिट, टोटल प्रोडक्शन इससे क्या होगा, इससे इलेक्ट्रॉनिक्स और मैन्युफैक्चरिंग का टोटल प्रोडक्शन जो है वो लगभग आपका जो है वो बढ़ जाएगा और इन्वेस्टमेंट भी बढ़ेगी और 75,000 एडिशनल डायरेक्ट जॉब क्रिएट होंगी। अगली बात करेंगे semiconductor industry in India के बारे में। गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि सेमीकंडक्टर फैब्स और डिस्प्ले फैब्स बनाने के लिए नई एप्लीकेशन जो है उनको इन्वाइट किया जाएगा। ये सब मॉडिफाइड सेमिकॉन इंडिया प्रोग्राम के अंदर होगा। So modified Semicon India programme ministry of electronics का प्रोग्राम है, 2021 में लाया गया था। इसका मेन पर्पस है आपका उन कंपनीज को अट्रैक्ट करना जो कि silicon semiconductor fab, display fab, compound semiconductor, semiconductor design ये सब बनाती हूँ। सेमीकंडक्टर कहाँ पे यूज होते हैं? आप लैपटॉप यूज करते हैं, उसके अंदर जो भी आपकी चिप वगैरह मदरबोर्ड लगा है उसमें सेमीकंडक्टर ही यूज होता है डायोड बनाने के लिए, हर एक चीज बनाने के लिए। सो मेन पर्पस इस स्कीम का जो है मैंने आपको बता दिया और ये छह साल के लिए एप्लीकेबल होगी। इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन ऑलरेडी चलाया जा रहा है मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर और इसी स्कीम का ही हिस्सा बनेगी। इंडिया का जो सेमीकंडक्टर मार्केट है अगर देखा जाए तो साल 2026 तक हम इंडिया का मार्केट वैल्यू चौंसठ बिलियन डॉलर तक कर देंगे सेमीकंडक्टर मार्केट का। और हमारा चिप मैन्युफैक्चरिंग जो है वो टारगेट भी अब क्या है कि 2000 चिप्स हमें जो है वो हर साल में बनानी है। रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए इसमें फंडिंग, फंडिंग जो है वो डाली जाएगी। हमारे पास ऑलरेडी चार स्कीम है जो मॉडिफाइड सेमिकॉन इंडिया प्रोग्राम का हिस्सा है, जैसे कि modified scheme for setting the semiconductor fabs. Fabs का मतलब लैब्स जैसा ही काम होता है, इसमें फैब्रिकेशन किया जाता है सेमीकंडक्टर का। इसके अलावा डिस्प्ले फैब बनाने के लिए भी स्कीम है। फिर मॉडिफाइड स्कीम है हमारे पास कंपाउंड सेमीकंडक्टर सिलिकॉन्स के लिए और डिस्क्रीट सेमीकंडक्टर बनाने के लिए। एक डिजाइन लिंक इंसेंटिव स्कीम है, जैसे प्रोडक्शन लिंक था ना वैसे ही डिजाइन लिंक्ड, डिजाइन अच्छा बनाओगे तो अच्छा खासा इंसेंटिव मिलेगा। इसमें हम लोग लगभग सौ से, से ज्यादा या फिर सौ के आसपास डोमेस्टिक कंपनी है सेमीकंडक्टर की, उनको अच्छे से सिखाएंगे कि किस तरीके से सेमीकंडक्टर जो है उनका डिजाइन तैयार, तैयार करना है।
अगली बात करेंगे ग्लोबल सेमीकंडक्टर सिनेरियो के। विश्व में पूरा वर्ल्ड अगर देखते हैं तो ताइवान जो है वो सबसे ज्यादा लीडिंग है in terms of manufacturing the microchips. सबसे ज्यादा 60% वर्ल्ड के जो सेमीकंडक्टर हैं वो ताइवान से ही आते हैं। इंडिया की अगर बात की जाए तो इंडिया खुद को सेमीकंडक्टर टेक्नोलॉजी के फील्ड में ज्यादा आगे लेके जाने की कोशिश कर रहा है, चाइना को भी क्रॉस करने की कोशिश कर रहा है। जैसे कि 2022 में इंडिया ने यूएसए के साथ एक क्रिटिकल और इमर्जिंग टेक्नोलॉजी की डील करी थी, जिसमें हम लोग खुद को सेमीकंडक्टर के डिजाइन में एनहांस या एक्सेल करना चाहते हैं। इंडिया ने इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन लॉन्च किया था 2021 में, प्रोडक्शन इंसेंटिव स्कीम जो है उसको भी लॉन्च किया। अब बात करेंगे नेशनल फार्मेसी कमीशन बिल 2023 की। Ministry of health and family welfare ने इसका ड्राफ्ट जारी किया है, जिसमें कि फार्मेसी एक्ट 1948 को रिप्लेस करके existing pharmacy council of India की जगह नेशनल फार्मेसी कमीशन जो है उसको लाया जाएगा। इसका मेन पर्पस क्या है? हेल्थ गोल और फार्मास्यूटिकल एजुकेशन को और भी ज्यादा क्वालिटी क्वालिटेटिव बनाना, फार्मेसी के जो प्रोफेशनल्स हैं उनको हाई क्वालिटी के तौर पर डेवलप करना और जो भी फार्मेसी रिलेटेड ग्रीवांस होते हैं उनको एड्रेस करना, ट्रांसपेरेंसी लेके आना फार्मेसी के इंस्टीट्यूशन को असेस करने के लिए। फार्मेसी सेक्टर की अगर इंडिया की बात की जाए तो इंडिया पूरे वर्ल्ड में थर्ड नंबर पे है in terms of volume in the pharmacy sector. 60% of the global vaccine production जो है वो इंडिया की फार्मेसी सेक्टर में होती है। चाहे आप कोविड की वैक्सीन लीजिए, पुणे बेस्ड आपका जो फार्मेसी का इंस्टीट्यूट है वहीं से वो बन के निकली थी। मेजर सेगमेंट कौन कौन से हैं इंडियन के फार्मेसी के रिलेटेड? फार्मेसी में बहुत कुछ होता है, दवाइयाँ, टीके, वो सब, जैसे कि जेनरिक ड्रग बनाना, वैक्सीन टीके बनाना, बल्क ड्रग, इसके अलावा ओवर द काउंटर मेडिसिन बनाना, बायोसिमिलर और बायोलॉजिक बनाना, इसके अलावा रिसर्च और मैन्युफैक्चरिंग। 70% डब्ल्यू एच ओ की जो वैक्सीन है, चाहे वो डिप्थीरिया की हो, चाहे वो आपकी बेसिलस कैलमेट गुरिन हो, बीसीजी की वैक्सीन जरा बताइए कौन सी बैक्टीरिया डिसीज के लिए आपके ऑप्शन हैं, टीबी या फिर एड्स। ये सब सोर्स होती हैं आपकी इंडिया से, ये सब आपकी मेडिसिन और वैक्सीन जो है वो इंडिया से आती हैं। फार्मेसी एक्ट 1948 जो है उसमें बोला गया है कि किस तरीके से फार्मेसी के प्रोफेशन को इंडिया में रेगुलेट किया जा सकता है। इसके तहत बहुत सारा ट्रेनिंग और एजुकेशन जो है वो इंडिविजुअल्स को प्रोवाइड किया जाएगा। फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया जो है उसका गठन किया गया था, अब उसका नाम बदल दिया जाएगा। राज्यों में भी फार्मेसी काउंसिल जो है वो खोली जाएंगी ताकि फार्मेसिस्ट जो होते हैं आपके केमिस्ट, केमिस्ट जिनको कहते हैं, उनका रजिस्ट्रेशन हो सके। फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जो कि फार्मेसी एक्ट 1948 के तहत सेटअप की गई थी और ये मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के अंडर काम करती है, जिसका मेन पर्पस है फार्मेसी के एजुकेशन को रेगुलेट करना और ये बहुत सारे एजुकेशनल स्टैंडर्ड जो है फार्मेसी से रिलेटेड उनको सेटअप करती है। अगली बात करेंगे नए वाले बिल के प्रोविजन के बारे में। तो नए वाला बिल जो है फार्मेसी कमीशन बनाएगा नेशनल लेवल का, जिसका मेन पर्पस यही होगा फार्मेसी एजुकेशन को रेगुलेट करना, इसके अलावा इंडस्ट्री के साथ कोलेबोरेट करना ज्यादा नई टेक्नोलॉजी के लिए। नए नए बोर्ड बनाए जाएंगे, जैसे कि सेंटर में 3 बोर्ड बनाए जाएंगे जो कि फार्मेसी की असेसमेंट करेंगे और एजुकेशन में एथिक और रेगुलेशन लेके आएंगे। अगली बात करेंगे नेशनल डिवाइस पॉलिसी की। 2023 की ये पॉलिसी है, कैबिनेट ने इसको अप्रूव कर दिया है। इसका मेन पर्पस क्या है? इंडिया को ग्लोबल लीडर बनाना मेडिकल डिवाइस के प्रोडक्शन में, मैन्युफैक्चरिंग में और उसकी इनोवेशन में। अगले 25 साल में हम ये काम करेंगे। इसके अलावा 2030 तक का टारगेट रखा गया है कि हमारा जो मेडिकल डिवाइस का सेक्टर है उसकी ग्रोथ जो है वो 11 बिलियन डॉलर से लेकर 50 बिलियन डॉलर तक हम लेके जाएंगे और ऑर्डर के मैनर में हम ग्रोथ करेंगे। मतलब हम एक्सेसिबिलिटी जो है हेल्थ की, मेडिकल कॉम्पोनेंट्स की, क्वालिटी, इनोवेशन, इन सबको बराबर से ध्यान में रखेंगे। मेडिकल डिवाइस का जो सेक्टर है अगर इसकी बात की जाए तो इंडिया फोर्थ नंबर पे आता है in the Asian medical device market.
नंबर वन पे कौन है? जापान, सेकंड है चाइना, फिर है साउथ कोरिया। मतलब हमारे पास जो मेडिकल डिवाइस बनाने का मार्केट है वो चौथे नंबर का है इन द एशिया, सिर्फ एशिया की बात कर रहे हैं। इसके अलावा मल्टीनेशनल कंपनीज जो है उनका सेवेंटी फाइव टू एटी में बहुत सारी मल्टीनेशनल कंपनीज भी हैं जिनका जो सेल है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है, लेकिन मेडिकल डिवाइसेस मैक्सिमम इंपोर्ट होती हैं। नई पॉलिसी के अगर फीचर देखे जाएँ तो इसमें हम सिंगल विंडो क्लियरेंस सिस्टम रखेंगे जिसमें अच्छे से लाइसेंस और इजीली आपको स्टैंडर्डाइज सिस्टम मिल जाएगा कि किस तरीके से आपको मेडिकल डिवाइसेस का प्रोडक्शन करना है। इंफ्रास्ट्रक्चर दिया जाएगा मेडिकल डिवाइसेस के लिए, जैसे पार्क्स बनाए जाएंगे, क्लस्टर्स बनाए जाएंगे, इकोनॉमिक जोन के पास ही ये सब किया जाएगा ताकि एक्सपोर्ट भी किया जा सके उन डिवाइसेस को। रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए प्लग एंड प्ले इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो ग्रो किया जाएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टार्टअप आए और इनोवेशन लेके आए। इन्वेस्टमेंट भी फेच किया जाएगा, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप लेके आई जाएगी। ह्यूमन रिसोर्स का डेवलपमेंट करने के लिए हम लोग स्किल्स वगैरह जो है प्रोफेशनल की उनको डेवलप करेंगे। इसके अलावा बहुत सारे अकेडमिक और इंडस्ट्रीज के साथ कोलैब किया जाएगा इंटरनेशनल लेवल पर भी, ताकि अच्छे अच्छे तरीके से मेडिकल डिवाइस का मैन्युफैक्चरिंग जो है किया जा सके। ब्रांड पोजिशनिंग की जाएगी, एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल सेटअप की जाएगी ताकि क्वालिटी की ग्लोबल प्रैक्टिसेस को फेच करके हम लोग मेडिकल डिवाइसेस का एक्सपोर्ट जो है वो एनहांस कर सके। अब अगली न्यूज़ की बात करें तो इससे रिलेटेड एक न्यूज़ है, मेडिकल डिवाइस क्लस्टर जो बन रहे हैं उनके लिए कॉमन फैसिलिटी स्कीम लाई गई है और उनको असिस्टेंस दिया जाएगा। सो इसमें मेडिकल डिवाइस के क्लस्टर को मजबूत किया जाएगा, नई नई टेस्टिंग लेबोरेटरीज को सेटअप किया जाएगा। ये सब आपका ministry of chemicals and fertiliser के अंदर होगा। स्कीम का जो टेन्योर है वो चार साल है, दो हज़ार तेईस से लेकर दो हज़ार सत्ताईस तक ये चलेगी। इसके दो कॉम्पोनेंट है। सबसे पहला कॉम्पोनेंट है कॉमन फैसिलिटी के लिए असिस्टेंस देना, फिर है टेस्टिंग फैसिलिटी जो है उसके लिए असिस्टेंस देना। जो कॉमन फैसिलिटी है उसके लिए क्या किया जाएगा, जो मेडिकल डिवाइस क्लस्टर है उनको और भी ज़्यादा मजबूत किया जाएगा, कॉमन इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए जो असिस्टेंस है वो प्रोवाइड किया जाएगा। इसमें सेवेंटी परसेंट तक का आपको जो अप्रूव्ड प्रोजेक्ट का कॉस्ट है उसको सपोर्ट किया जाएगा सरकार के द्वारा। हिमालयन और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के लिए नाइन्टी परसेंट तक अप्रूवल या ग्रांट दिया जाएगा, ठीक है, मतलब हेल्प की जाएगी। टेस्टिंग फैसिलिटी के लिए भी लिमिट लगाई गई है कि जो भी आप मतलब एग्जिस्टिंग मेडिकल डिवाइस है उनका टेस्टिंग अच्छे से कर सके, उनके लिए लैब्स को सेटअप करना, उनकी क्वालिटी को चेक करना, ये सब इसमें फंडिंग दिया जाएगा। आप ध्यान रखेंगे सेवेंटी परसेंट तक का मतलब अप्रूविंग अप्रूवल दिया जाएगा टेस्टिंग फैसिलिटीज के लिए अगर आप पाँच करोड़ तक की फैसिलिटी लगा रहे हैं। हिमालयन स्टेट्स के लिए नब्बे परसेंट तक की हेल्प की जाएगी। अब बात करते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर के पार्ट की। सबसे पहले न्यूज़ है आपकी डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में। सिंपली अगर पूछा जाए तो वो होते हैं रोड हो गया, रेलवेज हो गया आपका, है ना, ये सब हो गया। डिजिटल का मतलब डिजिटल लेवल पे कोई ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर जो आप तैयार कर रहे हैं, जैसे कि आपका आधार हो गया, है ना, आपका पेमेंट गेटवेज हो गए, आपका यूपीआई हो गया, ये सब आपके डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर हैं। तो इंडिया ने ग्लोबल डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर की रिपोजिटरी और सोशल इंपैक्ट फंड जो है इसको लॉन्च किया during the G twenty leaders का virtual summit. So digital public infrastructure repository दरअसल क्या है, मतलब इंटरनेशनल लेवल पे बहुत सारी कंट्रीज मिलकर एक रिपोजिटरी बनाएंगे जहां पे उनका जो खुद का डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर है उसका इन्फॉर्मेशन वगैरह वो लोग शेयर करेंगे। सो इसके तहत एक डिक्लेरेशन भी जारी किया गया है। इसके अलावा ये लो और मिडिल इनकम कंट्रीज के डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर को और भी ज्यादा मजबूत बनाएगा, उनके लिए फाइनेंस लेके आएगा। सो इसको डेवलप किया गया है global digital public infrastructure repository को मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स के द्वारा, जिसका मेन पर्पस यही है कि जो भी डिजाइनिंग कंस्ट्रक्शन होता है आपका डीपीआई का, उसको और भी ज्यादा मजबूत करना, अलग अलग कंट्रीज के कॉमन मेथड के थ्रू उनको बनाना। सो इसका इसका मेन टारगेट यही रहेगा कि जो आपके डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाने के लिए कोड्स वगैरह या फ्रेमवर्क वगैरह यूज़ किए जाते हैं, उनके एलिमेंट्स जो हैं वो कॉमन और सिक्योर होने चाहिए। इसमें लगभग 16 कंट्रीज के 54 डीपीआईज जो हैं वो हिस्सा लेंगे। सोशल इंपैक्ट फंड मतलब इसी के रिलेटेड एक फंड जो है वो जारी किया जाएगा जो मिडिल इनकम कंट्रीज को फाइनेंस करेगा ताकि वो अपने डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर को और ज़्यादा मजबूत कर सकें। इसमें बहुत सारे स्टेक होल्डर, बहुत सारी गवर्नमेंट जो है वो हिस्सा लेंगी। और ग्लोबल साउथ, ग्लोबल साउथ मान मतलब आपके गरीब कंट्री, पुअर कंट्री इनको कहा जाता है, इनको खास करके फाइनेंस इसके थ्रू दिया जाएगा। जैसे कि इंडिया ने ऑलरेडी इनिशियल कमिटमेंट दिया है कि ट्वेंटी मिलियन का यूएस डॉलर जो है वो इस सोशल इंपैक्ट फंड में इंडिया के द्वारा डाला जाएगा। इसका मेन टारगेट ये भी तो रहेगा ना कि वो डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर के थ्रू अगर मतलब मिडिल इनकम कंट्रीज वो अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे, उनको अगर पैसा मिल जाएगा, अगर वो अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को डिजिटल लेवल पर मजबूत बना, बना पाएंगे तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को वो अच्छे से अचीव कर पाएंगे। डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ, ये एक तरीके का शेयर डिजिटल सिस्टम होता है जो सिक्योर होता है। इसमें बहुत ओपन स्टैंडर्ड और बहुत सारे स्पेसिफिकेशन होते हैं ताकि पब्लिक और प्राइवेट सर्विसेज अच्छे से दी जा सके लोगों को। ये डिजिटल होता है मतलब पेपरलेस होता है, जरूरत नहीं पड़ती। इसके अलावा पब्लिक जो है पब्लिक इंटरेस्ट के लिए होता है, गवर्नमेंट इसमें पार्टिसिपेट करती है। इंफ्रास्ट्रक्चर के देखा जाए तो ये मजबूत इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ डिजिटल सोल्यूशन देते हुए बनाया जाता है। इसमें प्राइवेट सेक्टर, पब्लिक सेक्टर दोनों जो है वो को, को एग्जिस्ट कर सकते हैं। की पिलर्स, इसके इंपॉर्टेंट पिलर्स क्या हैं? ये ओपन रहेगा, अच्छी टेक्नोलॉजी के साथ रहेगा, रोबस्ट इसका फ्रेमवर्क रहेगा, डाटा प्रोटेक्शन इसमें रहेगा, लोकल इकोसिस्टम की लोकल इकोसिस्टम को यूज करेगा ताकि इकोनॉमिक बैरियर वगैरह रिमूव किए जा सके। इसके अलावा इसके कुछ एलिमेंट्स हैं जैसे कि आइडेंटिटी, इससे मतलब तीन मेन एलिमेंट है। स्ट्रॉन्ग जो आपका डीपीआई होगा उसमें आइडेंटिटी हो पाएगी आसानी से, आसानी से आइडेंटिफिकेशन होता है, पेमेंट आसानी से हो जाती है और डाटा एक्सचेंज बहुत अच्छे से हो जाता है। इंडिया का जो डीपीआई आर्किटेक्चर है उसको इंडिया स्टैक कहते हैं, जिसमें आधार आता है, यूपीआई आता है, आधार इनेबल्ड पेमेंट सर्विस आती है, डिजी लॉकर, अकाउंट एग्रीगेटर, ये सब आते हैं। अगली बात करेंगे नेशनल लॉजिस्टिक पॉलिसी की। सो इंडिया ने अपनी नेशनल लॉजिस्टिक पॉलिसी की सबसे पहली एनिवर्सरी सेलिब्रेट की है। लॉजिस्टिक सेक्टर का मतलब क्या होता है? लॉजिस्टिक का मतलब होता है ट्रांसपोर्टेशन और उसके हैंडलिंग का कॉस्ट। सो ट्रांसपोर्टेशन जो और जो हैंडलिंग होता है गुड्स का एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक, उसमें जितना भी खर्चा आता है, चाहे उसके बीच में स्टोरेज करना हो प्रोडक्ट को, चाहे उनका वैल्यू एडिशन हो, चाहे उससे रिलेटेड कोई भी सर्विस आप दे रहे हैं, वो सब लॉजिस्टिक सेक्टर का हिस्सा हो जाती है। इसमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं इंफ्रास्ट्रक्चर में, जैसे आपके पोर्ट्स हो गए, जैसे कि आपके वेयर हाउस हो गए जहाँ पे सामान वगैरह स्टोर किया जाता है, जैसे आपका रोड हो गया, रेलवे, इन सब का कनेक्शन, ये सब लॉजिस्टिक का हिस्सा है। क्या क्या इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट है? सो दो हज़ार बाईस में इंडिया का जो लॉजिस्टिक सेक्टर है उसकी वैल्यू जो है वो two fifty nine billion dollar के आसपास है। इसके अलावा इंडिया का जो रैंक है लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स के अंदर दो हज़ार तेईस में वो थर्टी एट है। Logistic performance index world bank के द्वारा निकाला जाता है। और हमारे इंडिया का जो लॉजिस्टिक सेक्टर का जो मतलब खर्चा है वो thirteen to fourteen percent of GDP है, जिसके कारण हम कह सकते हैं हमें बहुत ज़्यादा नुकसान होता है क्योंकि हम ट्रांसपोर्टेशन में इतना पैसा खर्च देते हैं। नेशनल लॉजिस्टिक पॉलिसी की बात की जाए तो दो हज़ार बाईस में इसको अनाउंस किया गया था। इसका मेन पर्पस था कंट्री में हमारे लॉजिस्टिक कॉस्ट को डिक्रीज करना और इंडिया में जो गुड्स का मतलब ट्रांसपोर्टेशन वगैरह होता है, जो मूवमेंट होता है वो इंप्रूव करना और अच्छे तरीके से सीमलेस मैनर में बिना किसी ऑब्स्ट्रक्शन के गुड्स फ्लो कर सके ताकि मार्केट में हम कॉम्पिटेटिव बन सकें। और इसमें इंटीग्रेटेड, सीमलेस, एफिशिएंट, ग्रीन, ये सब कॉस्ट इफेक्टिव लॉजिस्टिक नेटवर्क को यूज किया जाता है। कुछ इंपॉर्टेंट टारगेट हैं आपके नेशनल लॉजिस्टिक पॉलिसी के, जैसे कि दो तक हम लोग लॉजिस्टिक का जो कॉस्ट है इंडिया के अंदर उसको रिड्यूस करेंगे, हमारा लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स का रैंकिंग जो है वो इंप्रूव करेंगे, डाटा जो है हमारा डाटा ड्रिवन डिसीजन डिसीजन हम लेंगे ताकि अच्छे से हम लोग टेक्निकल मैनर में ग्रो कर सके लॉजिस्टिक सेक्टर के अंदर। फिर कॉम्प्रिहेंसिव लॉजिस्टिक एक्शन प्लान हम लोगों ने बनाया है, अलग अलग एरियाज में कैसे लॉजिस्टिक की कॉस्ट को कम करना है, जैसे कि integrated digital cost and logistic system, इसको एनालाइज किया जाएगा, एक्सपोर्ट इंपोर्ट लॉजिस्टिक का ध्यान रखा जाएगा, स्टेट एंगेजमेंट हो गया, फिजिकल एसेट और बेंचमार्किंग होगी उसको स्टैंडर्डाइज करना, एफिशिएंट लॉजिस्टिक का प्लान तैयार करना, फैसिलिटेशन देना लॉजिस्टिक पार्क्स के बनाने के लिए, ये सब। अगर प्रोग्रेस की बात की जाए तो अभी तक की पॉलिसी में प्रोग्रेस अगर देखेंगे तो आप ध्यान रखेंगे कि 614 तक इंडस्ट्रियल प्लेयर हमारे पास ऐसे हैं जिन्होंने यूनिफाइड लॉजिस्टिक इंटरफेस प्लेटफॉर्म में खुद को रजिस्टर किया है। यूनिफाइड लॉजिस्टिक इंटरफेस प्लेटफॉर्म एक आपका डाटाबेस प्लेटफॉर्म है जिसमें कि 34 लॉजिस्टिक रिलेटेड डिजिटल सिस्टम जो है वो आपस में जुड़े हुए हैं, मतलब अलग-अलग डिपार्टमेंट का लॉजिस्टिक सिस्टम आपस में कनेक्टेड है ताकि इजी फ्लो ऑफ गुड्स हो सके। तो 22 स्टेट्स जो हैं वो अभी तक इस पॉलिसी का हिस्सा है। कुछ इश्यूज की अगर बात की जाए तो 29 बिजनेस एसोसिएशन है जो खुद को इसमें रजिस्टर कर चुकी हैं ताकि ग्रीवांस रिड्रेसल का मैकेनिज्म मजबूत हो और हमारा ई लोक का जो पोर्टल है वो और भी ज़्यादा अच्छा बने। ई लोक क्या है? ईज ऑफ लॉजिस्टिक सर्विस का ये पोर्टल है। अगली बात करेंगे लीड्स के रिपोर्ट की। 2023 की लीड्स की रिपोर्ट मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स ने जारी करी है। ये रिपोर्ट का फुल फॉर्म क्या है? Logistic ease across different state. तो हमारे इंडिया के अंदर अलग अलग स्टेट्स का लॉजिस्टिक के हैंडलिंग में क्या रैंकिंग है, ये रिपोर्ट उसके बारे में दर्शाती है। सो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स इसको 2018 के बाद से जारी कर रही है और वर्ल्ड बैंक जिस तरीके के पैरामीटर्स को यूज करती है इंटरनेशनल लेवल के लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स के लिए, वैसे ही इंडिया के अलग अलग राज्यों को रैंकिंग देने के लिए ये वाले पैरामीटर यूज किए जाते हैं। इंडिया का रैंक इंटरनेशनल लेवल पे थर्टी एट्थ है। इंडिया की अगर रैंकिंग की बात की जाए तो छह डायमेंशन है जिसमें इंडिया को आइडेंटिफाई किया जाता है रैंकिंग देने के लिए कि इंडिया का कस्टम कैसा है, इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, शिपमेंट का अरेंजमेंट कैसा है, लॉजिस्टिक सर्विस की क्वालिटी क्या है, ट्रैकिंग कैसी है, टाइमलीनेस कैसी है, मतलब लॉजिस्टिक की सर्विस की। लीड्स जो है वो सेम जो रैंकिंग है वो राज्यों को प्रोवाइड करता है, जैसे इंडिया को logistic performance index World Bank जो है वो जारी करता है देशों को कंपेयर करते करके, जैसे ऐसे ही लीड्स में हम राज्यों को कंपेयर करते हैं उनके लॉजिस्टिक इकोसिस्टम को ध्यान में रखते हुए। यहाँ पे पिलर्स देखे गए हैं, कुछ ऑब्जेक्टिव असेसमेंट होती है, कुछ परसेप्शन। ऑब्जेक्टिव असेसमेंट हम साफ देखते हैं कि लॉजिस्टिक इकोसिस्टम का प्रोसेस और इंप्रूवमेंट कैसी है और फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर का स्टॉक कैसा है। अगर परसेप्शन की बात की जाए परसेप्शन असेसमेंट की, तो उसमें हम लॉजिस्टिक इंफ्रास्ट्रक्चर, सर्विस और रेगुलेटरी इन्वायरमेंट सबको देखते हैं। कुछ फाइंडिंग है 2023 की रिपोर्ट की, जैसे कि 21 राज्य और 2 यूनियन टेरिटरी जो है उन्होंने स्टेट लॉजिस्टिक पॉलिसीज को नोटिफाई कर दिया था और इंडस्ट्री स्टेटस भी दिया था लॉजिस्टिक सेक्टर को। लॉजिस्टिक सेक्टर को इंडस्ट्री स्टेटस देने का फायदा क्या होगा? इससे इंडस्ट्री से रिलेटेड जो भी इंसेंटिव, जो भी स्कीम निकाली जाती है उन सबका लाभ इनको मिल पाएगा। अगर रोड और रेलवे ट्रैक की बात की जाए तो टोटल लेंथ जो है इंडिया का वो इसमें अब इंक्रीज हो चुका है, तो आम सी बात है ईजी से गुड्स का मूवमेंट हो सकता है, लॉजिस्टिक मजबूत हुआ है। अगली बात करेंगे पीएम गति शक्ति इनिशिएटिव की। पीएम गति शक्ति इनिशिएटिव जो है उन्होंने ये बताया कि पिछले दो सालों में जब से ये स्कीम आई है 2021 में आई थी, इन्होंने लास्ट माइल कनेक्टिविटी को और ज़्यादा मजबूत किया है, मतलब आपस में बहुत सारे पॉइंट्स को कनेक्ट किया है और लॉजिस्टिक का जो कॉस्ट है उसको रिड्यूस किया है। फिर से लॉजिस्टिक की बात, तो दरअसल ये स्कीम है ही इसीलिए। गति शक्ति का मतलब घूमते रहना, मूव करते रहना, है ना, तो मतलब ईजी से गति शक्ति हो पाए हर एक स्कीम की, हर एक सब्जेक्ट की, हर एक इंफ्रास्ट्रक्चर की, इसके लिए ये गति इनिशिएटिव लाया गया था। ये तभी हो पाएगी जब हमारा लॉजिस्टिक सेक्टर मजबूत होगा। गति शक्ति इनिशिएटिव के कुछ और इंपैक्ट अगर देखे जाए तो इसमें बहुत सारे प्रोजेक्ट जो हैं उन्होंने अच्छा ग्रोथ दिया है। तीन से चार महीने जहां लगते थे एक प्रोजेक्ट के टाइमलाइन के लिए, अब एक महीना लगता है। इन्फॉर्मेशन आसानी से अलग अलग प्रोजेक्ट की मिल जाती है, डिजिटल लेवल पे मिल जाती है। जैसे कि डिजिटल मास्टर प्लानिंग टूल है जो कि बिसाज and Bhaskaracharya Bhaskaracharya National Institute of Space Application के द्वारा निकाला गया है। ये डिजिटल लेवल पे प्लान जो है उसको तैयार करके रखता है। मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक हम लोग तैयार कर रहे हैं। मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक का मतलब अलग अलग मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन को आपस में कनेक्ट करना लॉजिस्टिक मजबूती के लिए। इसके लिए भारत माला प्रोजेक्ट, सागर माला, ये सब लाया गया है। सागर माला क्या करता है, अलग अलग पोर्ट्स को आपस में कनेक्ट करता है ना, पोर्ट्स का इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत करता है। सो ये आपको ध्यान रखना है। गति शक्ति मास्टर प्लान जो है इसका main purpose multi modal connectivity infrastructure जो है अलग अलग इंडिया के इकोनॉमिक जोन में उसको ग्रो करना है। इकोनॉमिक जोन का मतलब जहाँ पे किसी भी तरीके की इकोनॉमिक एक्टिविटी हो रही है, जैसे मैन्युफैक्चरिंग हो गया, सर्विस प्रोवाइड करना हो गया, ये सब ऑब्जेक्टिव यही है। इकोनॉमिक जोन जैसे जो है उनके अंदर लॉजिस्टिक एफिशिएंट होना चाहिए। इकोनॉमिक जोन कोई भी हो सकता है, जैसे वहाँ कपड़ा बन रहा है वैसा क्लस्टर हो गया, फार्मास्यूटिकल क्लस्टर हो गया, डिफेंस कॉरिडोर, ये सब आपके इकोनॉमिक जोन का हिस्सा है। इसमें एक यूनिफाइड पोर्टल बनाया जाता है जिसमें अलग अलग मिनिस्ट्रीज को आपस में एक पोर्टल पर जोड़ दिया जाता है। उन मिनिस्ट्रीज और डिपार्टमेंट के अंदर जितना भी लॉजिस्टिक मूव हो रहा है वो एक जगह पे आपको दिखने लग जाता है, ताकि स्मूथ जो मूवमेंट है गुड्स का वो हो सके और एक मिनिस्ट्री दूसरी मिनिस्ट्री के साथ कनेक्ट होती है। और रेलवेज और रोडवेज को भी आपस में जोड़ दिया जाता है ताकि रास्ते जो हैं। वो आसानी से डेवलप किए जा सके। अब मैं आपको ना एग्जांपल के थ्रू समझाती हूँ। यहाँ पे देखिए जरा, मान के चलिए कोई एक एरिया है, वहां पे रो, रोडवे और रेलवे दोनों ही बनने हैं, लेकिन अगर सिर्फ अगर मिनिस्ट्री आपस में कनेक्ट होती है तो फायदा है, अगर नहीं कनेक्ट होती है तो क्या होगा, पहले वहां रोड बन जाएगी, फिर सालों बाद याद आएगा यहाँ पे रेलवे की लाइन भी बिछनी है, तो सड़क को तोड़ेंगे, फिर रेलवे निकालेंगे, फिर बाद में पुल बनाएंगे, है ना। तो इससे अच्छा अगर मिनिस्ट्री आपस में कनेक्टेड है तो पहले से पता होगा कि आगे चल के यहाँ रेलवे की भी जरूरत पड़ेगी, तो दोनों मिलकर पहले ही काम करेंगे, बार बार लॉजिस्टिक जो है उस पर खर्चा नहीं होगा। प्राइमरी फोकस की अगर बात की जाए तो इसमें फाइनेंसिंग, टेक्नोलॉजी का यूज करना, ये सब फोकस किया जाता है। और सात इंजन है इसमें, एक roads, railway, airport, port, mass transport, mass transport, waterway, logistic infrastructure, इन सब पे ध्यान दिया जाता है। नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर जो पाइपलाइन है ये उसी का हिस्सा है, पीएम गति शक्ति। इसमें छह पिलर है। सबसे पहले कॉम्प्रिहेंसिव, मतलब एकदम इंटीग्रेटेड मैनर में अलग अलग मिनिस्ट्रीज को आपस में जोड़ना और प्लानिंग करना। प्रायोरिटाइजेशन, अलग अलग सेक्टर्स में कौन सा सेक्टर जो है, कौन सा सेक्टर का प्रोजेक्ट प्रायोरिटाइज होगा वो ध्यान रखना। ऑप्टिमाइजेशन, मिनिस्ट्रीज को असिस्ट करना ताकि वो अलग अलग गैप्स जो है प्लानिंग में उनको एड्रेस कर सकें। सिंक्रोनाइजेशन, अलग अलग डिपार्टमेंट जो है वो आपस में सिंक्रोनाइज करते हैं, आपस में कोऑर्डिनेट करते हैं। एनालिटिकल, जो भी प्लानिंग के टूल्स हैं उनको एनालाइज करना और फिर प्लानिंग करना। डायनामिक, मतलब बहुत अगर चेंजेस चाहिए अलग अलग डिपार्टमेंट के साथ कंसर्न करने के बाद प्रोजेक्ट में, तो चेंजेस करना ताकि लॉजिस्टिक का कॉस्ट डाउन हो सके। डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर की बात करेंगे। ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर जो है वो अक्टूबर 2023 में कंप्लीट हो गया है। डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर होता क्या है? ये एक रेलवे कॉरिडोर है जिसमें हम रेलवेज के थ्रू गुड्स और कमोडिटीज जो है उनको ट्रांसपोर्ट करेंगे बहुत हाई स्पीड में, बहुत हाई कैपेसिटी में, क्योंकि रेलवेज के थ्रू ट्रैफिक इजीली मिलता नहीं है ना, रेलवेज पे ट्रैफिक नहीं मिलता। सो इसमें फ्रेट ट्रैफिक जो है उसको रिड्यूस करने की कोशिश करते हैं और इजीली प्रोडक्ट का मूवमेंट जो है वो करते हैं। इसमें पैसेंजर जो है उसको मतलब इंक्लूड नहीं किया जाता है। ऐसा नहीं होता कि उसी सामान मतलब उसी गाड़ी में माल भी जा रहा है, उसी गाड़ी में पैसेंजर भी जा रहे हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि पैसेंजर और मालगाड़ी जो है वो कंबाइन कर दी जाती है। इंप्लीमेंटिंग एजेंसी है इसकी dedicated freight corridor corporation of India limited, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज के अंदर आती है। दो में इसको सेटअप किया गया था। डेडिकेटेड कोल कॉरिडोर, कोयले का भी कॉरिडोर बनाया जा रहा है जिसमें कोयले वाले जो भी एरियाज हैं उनको आपस में कनेक्ट करके वहां पे एक कॉमन रेल जो है वो चलाई जाएगी, जो उड़ीसा, झारखंड, छत्तीसगढ़ और, और भी बहुत सारे इलाकों को कनेक्ट करेगी। तो अगर बात की जाए डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर की, तो हमारे पास दो फ्रेट कॉरिडोर है, कॉरिडोर हैं, एक है आपका ईस्टर्न वाला, एक है आपका वेस्टर्न वाला। या हम ईस्ट वाला है, ये हमारा वेस्टर्न वाला है। तो ध्यान रखिएगा दोनों ही लुधियाना से स्टार्ट होते हैं, सानेवाल नाम की जगह लुधियाना के अंदर है। सो बेसिकली आपका सानेवाल लुधियाना से जो आपका ईस्टर्न कॉरिडोर निकलता है, डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर, ये वर्ल्ड बैंक के द्वारा फाइनेंस किया गया है। ये सानेवाल से जाता है और यहाँ के यहाँ पे जाके खड़गपुर में आपका रुक जाता है। वेस्ट वाला जो है ये आपका जापान इंटरनेशनल कॉर्पोरेशन एजेंसी के द्वारा निकाला गया है। सॉरी, ये आपका दादरी से शुरू होता है, सानेवाल से नहीं होता, दादरी यूपी में है। सो दादरी से जाते हुए ये आपका जवाहरलाल नेहरू पोर्ट टर्मिनल जो मुंबई के पास है वहां पे कनेक्ट हो जाता है। इसके अलावा कुछ और नए कॉरिडोर बनाए जाएंगे, जैसे east to west corridor Kharagpur से लेकर विजयवाड़ा तक जाएगा, ईस्ट से वेस्ट सब कॉरिडोर पालघर से लेकर डंकुनी तक जाएगा, ईस्ट वेस्ट सब कॉरिडोर टू ये आपका राज खरवासवान से लेकर अंदल तक जाएगा, नॉर्थ साउथ सब कॉरिडोर विजयवाड़ा से लेकर इतरसी तक जाएगा। अगली बात करेंगे regional rapid transit system project की। सबसे पहला रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम जो है ये नमो भारत रैपिड एक्स ट्रेन को लॉन्च कर चुका है। तो ध्यान रखेंगे ये एक ट्रांजिट सिस्टम है जिसमें बहुत रैपिड मैनर में ट्रांजिट या मूवमेंट किया जा सकता है खुद का। मतलब ट्रेन के थ्रू जाते हैं ना, ट्रेन होता है ट्रांजिट होना, है ना, ट्रेन के थ्रू आप जा रहे हैं तो मतलब ट्रांजिशन में है। इसी तरीके से ये एक रैपिड ट्रांजिट सिस्टम है, अगर आप एक जगह से दूसरी जगह जाने चाहते हैं तो इसमें आसानी से जा सकते हैं। अब आप बोलेंगे मैम इसके लिए तो मेट्रो भी है, है ना, तो मेट्रो से ज़्यादा बेहतरीन है ये, क्योंकि मेट्रो बहुत लोकल एरिया में चलती है, लेकिन ये कुछ दूर के इलाकों में चलेगा और इसमें बहुत छोटे छोटे स्टॉपेज रहेंगे, ज्यादा नंबर ऑफ स्टॉपेज नहीं रहेंगे। ट्रेन से थोड़ा छोटा है जो नॉर्मल ट्रेन चलती है, मेट्रो से थोड़ा बड़ा ट्रांजिट सिस्टम है, बस ऐसे समझिए। इसके तहत नमो भारत रैपिड एक्स नाम की ट्रेन चलाएगी जो क्या करेगी, जो साहिबाबाद जो है उसको दोहई डिपो उत्तर प्रदेश में आपस में कनेक्ट करेगी। सो एक dedicated high speed high capacity comfortable commuter service है जो कि रीजनल कनेक्टिविटी को इन्हांस करेगी। एक सौ साठ किलोमीटर प्रति आवर के घंटे से ये चलेगी। एक्चुअल में इसकी जो स्पीड है वो एक सौ अस्सी किलोमीटर पर आवर चलने की है। मेट्रो और इंडियन रेलवे से एक ऐसे अलग है, जैसे मैंने बोला कि इसमें रिलेटिवली आपका लॉन्गर डिस्टेंस कवर किया जाएगा विद अ फ्यूअर स्टॉपेज। इसके अलावा point to point regional level का कनेक्टिविटी इसमें बन पाएगा। इसकी इंप्लीमेंटेशन जो है वो नेशनल कैपिटल रीजन के एनसीआरटीसी के द्वारा की जाएगी। National capital region transport corporation है क्या? ये दो हज़ार तेरह में सेटअप की गई एक ज्वाइंट कंपनी है जो government of India, state of Delhi, Haryana, Rajasthan, UP के द्वारा सेटअप की गई थी। ये ministry of housing and urban affair के अंदर काम करती है। इसका मेन पर्पस यही है रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम जो है एनसीआर में उसको इंक्रीज करना। इसमें बहुत सारे मतलब कॉम्पोजिशन में मेंबर हैं, जैसे कि सेक्रेटरी जो है वो अर्बन अफेयर डिपार्टमेंट के, वो इसके एक्स ऑफिशियल चेयरमैन है और भी बहुत सारे मेंबर इंक्लूडेड हैं। मेन पर्पस यही है आरआरटीएस जो बन रहा है उसको डिजाइन करना, इंप्लीमेंट करना और बैलेंस वे में अर्बन डेवलपमेंट का ग्रोथ करना। अगली बात करेंगे कोची वाटर मेट्रो की। तो इंडिया की सबसे पहली वाटर बेस्ड मेट्रो चलाई गई है जिसका नाम है कोची वाटर मेट्रो। इसको इनॉग्रेट किया गया। ये एक innovative sustainable mode of transportation है क्योंकि वाटर के अंदर आपकी मेट्रो जो है वाटर मेट्रो चलाई जाएगी जो अलग अलग पार्ट्स ऑफ सिटी को वाटर वेज के थ्रू कनेक्ट करेगी। इसमें lithium titanate oxide battery use battery जो है वो यूज की जाएगी। ये वो बैटरी है जो पंद्रह मिनट के अंदर ही चार्ज हो जाती है, तो बहुत सेफेस्ट बैटरी है, कमर्शियली बहुत ज्यादा आसानी से वर्ल्ड के अंदर ये मिल जाती है। इसका साइकिल सात से दस साल का होता है। पिछले साल कोची वाटर मेट्रो जो है उसको प्रेस्टीजियस गुजीज अवार्ड मिला था जो फ्रांस के द्वारा दिया गया था।
For the best commercial passenger electric boat in the world. तो ये जो चीज तो आपको क्लियर होगी ना, ये बोट है, नाम इसका मेट्रो है, इलेक्ट्रिक बोट, ठीक है। अब बात करेंगे कुछ इनलैंड वाटर ट्रांसपोर्ट सिस्टम की। तो देखिए बहुत सारे और भी ट्रांसपोर्ट सिस्टम जो है वो हमारे पानी के अंदर चलते हैं, जैसे पानी के अंदर फेरीज वगैरह चलती हैं। आप कभी मुंबई गए होंगे तो फेरीज में सैर करवाने लेके जाते हैं ना अरेबियन सी के पोर्शन में, तो ऐसे बहुत सारे सिस्टम है, इसी में से आपकी एक मेट्रो है। अब अगली बात करेंगे कौन कौन से और सिस्टम या सर्विस है इनलैंड वाटर की, जैसे रोरो हो गया, roll on roll off ferry service, जैसा मैंने बोला फेरीज चलती हैं मुंबई, गोवा, केरला, इन सब के अंदर, ब्रह्मपुत्रा नदी के अंदर। फिर है रोपैक्स, इसमें roll on roll off cum passenger, मतलब ऐसा है कि आपका सामान वगैरह भी जाएगा उसी फेरी के अंदर, उसी में पैसेंजर भी जाएंगे। जैसे कि मुंबई और मांडवा महाराष्ट्र में आपकी ये मांडवा नाम की सर्विस चलती है जो अलीबाग तक लेके जाती है, जिसमें आप अपना खुद को भी लेके जाएंगे फेरी के अंदर और गाड़ी वगैरह भी लेके जा सकते हैं। फिर रिवर क्रूज सर्विस, क्रूज तो आप जानते हैं विश्व का सबसे लॉन्गेस्ट रिवर क्रूज जो है वो गंगा विलास है, जिसको कि गंगा नदी के अंदर चलेगा और लगभग बत्तीस सौ किलोमीटर का एरिया जो है वो तय करेगा और पांच राज्यों से ही गुजरेगा और इंडिया और बांग्लादेश को आपस में जोड़ेगा भी। अगली बात करेंगे नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड के बारे में। एसबीआई ने हाल फिलहाल में ये कार्ड जो है RuPay prepaid card, national common mobility card वो जारी किया है। देखिए मोबिलिटी का मतलब होता है घूमना फिरना, तो एक ऐसा कार्ड रहेगा जिसके तहत उस कार्ड को यूज करके आप कहीं पे भी घूम फिर सकते हैं। घूमने फिरने का मतलब रेलवेज का अलग से टिकट नहीं लेना, रोडवेज का अलग से बस का टिकट नहीं लेना, सबका किराया उसी कार्ड के अंदर। तो ये कार्ड जो है ये दो हज़ार उन्नीस में लॉन्च किया गया था। इसका मेन नाम जो है वो one nation one card for the transport mobility रखा गया है। कस्टमर जो है सिंगल कार्ड यूज कर सकते हैं, जिससे वो हर तरीके का पेमेंट, चाहे मेट्रो का हो, चाहे बस का हो, चाहे टोल पार्किंग, स्मार्ट सिटी, सबका पेमेंट एक से ही कर सकते हैं। ये एक चिप बेस्ड बैंक के द्वारा इशू किया गया डेबिट, क्रेडिट और प्रीपेड कार्ड है, मतलब तीनों तरीके से ही काम करेगा। दरअसल ड्यूअल इंटरफेस कार्ड है जिसमें आप कॉन्टैक्ट या कॉन्टैक्टलेस ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। मतलब कॉन्टैक्ट ट्रांजैक्शन का मतलब कि कार्ड की जरूरत पड़ेगी टच करवाने के लिए। कॉन्टैक्ट लेंस का, कॉन्टैक्टलेस का मतलब क्या हुआ कि कार्ड की जरूरत नहीं पड़ेगी, एक एप्लीकेशन होगी जिसके थ्रू आप सिंपली जो है वो कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं। पर उस एप्लीकेशन के आपको क्या करना पड़ेगा, कॉन्टैक्टलेस के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको एक वॉलेट तैयार करना पड़ेगा। उस वॉलेट के अंदर हमेशा कुछ ना कुछ उसका पैसा या फिर उससे रिलेटेड अमाउंट रखना पड़ेगा। कॉन्टैक्ट वाला मैं आपको बता चुकी हूँ कि सीधा सीधा ऑथेंटिकेशन जो है वो आपके कार्ड से ही हो जाएगा। इसको डेवलप किया है मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग ने, साथ में national payment corporation of India, centre for development of advance computing जिसको सीडैक कहते हैं, और भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड भी शामिल है। कार्ड जो है वो दरअसल इंडिजिनसली डेवलप्ड पेमेंट इकोसिस्टम है, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम के लिए इसको बनाया गया है। इसमें एनसीएमसी का एक कार्ड होता है, जैसे कि हमारा रुपए का कार्ड होता है, वीजा का, मास्टर कार्ड, ये सब होते हैं ना हमारे, वैसे ही होता है ये, ठीक है। सी ये ट्रांसपोर्ट में काम आएगा। फिर स्वीकार है जिसका मेन पर्पस या नाम है स्वचालित क्रिया। ये एक ऑटोमेटिक फेयर कलेक्शन सिस्टम है, सीडैक ने इसको डेवलप किया है, जिसमें ऑटोमेटिक आपका जो एक किराया है वो इससे कट जाएगा। फिर स्वागत है जिसका मेन मतलब जो फुल फॉर्म है वो है स्वचालित गेट, इसको डेवलप किया है बीईएल ने। एनसीएमसी चिप कार्ड जो है ये इनबिल्ट रेडियो फ्रिक्वेंसी एंटीना पे चलता है, नियर फील्ड कम्युनिकेशन को यूज करता है। मेट्रो के भी कार्ड कई बार ऐसे काम करते हैं, मतलब बिल्कुल पास के एरिया में अगर रखेंगे तो वायरलेस तरीके से इससे पैसा जो है वो कट जाएगा। Short range wireless connectivity technology है, मैग्नेटिक फील्ड को यूज करता है। नियर फील्ड टेक्नोलॉजी का मतलब यही होता है कि थोड़ा सा टच करना या बिल्कुल पास में फ्यू सेंटीमीटर्स पे ही टच पे लेके आना, तो ये वर्क करता है।
मैरीटाइम अमृतकाल विजन दो के बारे में बात करेंगे। इंडिया ने इसको लॉन्च किया third global maritime India summit 2023 में, जो कि मुंबई के अंदर हुआ था, जिसको मिनिस्ट्री ऑफ पोर्ट्स ने ऑर्गेनाइज करवाया था। इंडिया ने मैरीटाइम अमृतकाल विजन दो का जो डॉक्यूमेंट निकाला है, इसका मेन पर्पस है मैरीटाइम सेक्टर में इंडिया को खुद को लीडर बनाना है। सबसे पहला मैरीटाइम इंडिया का समिट दो हज़ार सोलह में मुंबई के अंदर हुआ था और सेकंड वाला आपका दो हज़ार इक्कीस में हुआ था। नया वाला जो विजन है दो का वो बोलता है ग्यारह थीम्स पे हम कैसे काम करेंगे मैरीटाइम सेक्टर को ग्रो करने के लिए। सबसे पहले हम लोग ग्रीन मैरीटाइम सेक्टर बनाएंगे, जिसमें फोर्टीन मेजर हमारे जो पोर्ट्स हैं उनको कार्बन न्यूट्रल बनाएंगे, ग्रीन फ्यूल जो है उसको इनकरेज करेंगे, हाइड्रोजन प्रोडक्शन को बढ़ाएंगे। इसके अलावा ग्रीन हाइड्रोजन बंकर्स जो है उनको तीन पोर्ट्स पे सेटअप किया जाएगा, जहां पे हाइड्रोजन को, ग्रीन हाइड्रोजन को स्टोर किया जाएगा, जैसे कि पैरादीप पोर्ट ओडिशा के अंदर, दीनदयाल पोर्ट गुजरात के अंदर और वीओ चिदम्बरनार पोर्ट तमिलनाडु के अंदर। इसके अलावा पोर्ट का मॉडर्नाइजेशन करना, उनको स्मार्ट बनाना, वर्ल्ड के टॉप ट्वेंटी फाइव पोर्ट में शामिल करना, ये भी टारगेट है। शिप बिल्डिंग, रिपेयर और रिसाइकलिंग का ग्लोबल प्लेयर इंडिया जो है वो बनने की कोशिश करेगा। हम लोग अपना जो पोर्ट कैपेसिटी है उसको क्वाड्रपल कर लेंगे, चार गुना कर देंगे, ठीक है। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप जो है वो इसमें फेच की जाएगी। रिवर क्रूज का सेक्टर जो है उसको और भी ज़्यादा डेवलप करके हम लोग पच्चीस क्रूज टर्मिनल जो है वो मेक इंडिया के तहत बनाएंगे, ताकि हमारा क्रूज टूरिज्म जो है वो और ज़्यादा और भी ज़्यादा मजबूत हो सके। लॉजिस्टिक जो है उनको और भी ज़्यादा इन्हांस करते हुए छः प्रतिशत सिक्स परसेंट से लेकर बारह परसेंट तक लॉजिस्टिक जो है उसका मतलब जो मॉडल है उसको डेवलप करेंगे, इन्हांस करेंगे। इसके अलावा हम लोग कुछ और थीम्स पे काम करेंगे, जैसे कि मैरीटाइम से रिलेटेड लॉ को मजबूत करना, वर्ल्ड क्लास एजुकेशन देना, एफिशिएंसी इन्हांसमेंट करना टेक्नोलॉजी में। ग्रीन पोर्ट गाइडलाइन दो हज़ार तेईस की बात करें तो मिनिस्ट्री ऑफ पोर्ट्स के द्वारा ये गाइडलाइन निकाली गई है, जिसका नाम रखा गया हरित सागर, ठीक है। सो हरित सागर गाइडलाइन दो हज़ार तेईस जो है ये काम करती है कि किस तरीके से पोर्ट सिस्टम जो है उसका इकोसिस्टम उसको ग्रीन बनाया जा सकता है। ग्रीन माने उससे एनवायरनमेंट को कोई नुकसान नहीं होना चाहिए, हम नेचर के साथ मिलकर काम करेंगे। इसमें क्लीन ग्रीन एनर्जी जो है उसको पोर्ट के ऑपरेशन में यूज किया जाएगा। पोर्ट को बनाने की जो कैपेबिलिटीज और हैंडलिंग कैपेबिलिटी है उसमें ग्रीनर फ्यूल जैसे कि आपका ग्रीन हाइड्रोजन, ग्रीन एमोनिया, ये सब यूज किए जाएंगे। गाइडलाइन के कुछ हाईलाइट हैं, जैसे कि पोर्ट जो है वो लगभग ऐसा होना चाहिए जहाँ पे सिक्सटी परसेंट तक आपकी इलेक्ट्रिसिटी जो है उसका इलेक्ट्रिसिटी का जो सोर्स है वो रिन्यूएबल एनर्जी होनी चाहिए। ये टारगेट दो हज़ार तीस का है और नाइन्टी परसेंट रिन्यूएबल एनर्जी रहेगी दो हज़ार सैंतालीस तक पोर्ट्स के अंदर, है ना। इसके अलावा एल एन जी बंकरिंग स्टेशन दो हज़ार तेईस तक हर एक पोर्ट के अंदर बना दिए जाएंगे। हम लोग green reporting initiative standard launch करेंगे। इलेक्ट्रिक व्हीकल के चार्जिंग स्टेशन और पोर्ट एरियाज के आसपास इन सब एरिया को दो हज़ार पच्चीस तक डेवलप करेंगे। नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन जो है उसके डिफरेंट एस्पेक्ट्स को ग्रो किया जाएगा। ग्रीन पोर्ट इनिशिएटिव की अगर बात की जाए तो प्रोजेक्ट ग्रीन पोर्ट जो है वो दो वर्टिकल में काम करेगा, ग्रीन पोर्ट इनिशिएटिव और स्वच्छ भारत अभियान। नेशनल सेंटर फॉर एक्सीलेंस जो है ग्रीन पोर्ट के लिए वो सेटअप किया जाएगा। इंडिया का ये पायलट प्रोजेक्ट है, दो हज़ार पचास तक हम लोग ग्रीन वॉयाज का प्रोजेक्ट लॉन्च करेंगे और उसका टारगेट मजबूत करेंगे, ग्रीन पोर्ट की पॉलिसी बनाएंगे। रेलवे सेफ्टी की बात करेंगे सो हाल फिलहाल में बालासोर डिस्ट्रिक्ट उड़ीसा में एक एक्सीडेंट हुआ था ट्रेन का, जिसमें क्वेश्चन उठा कि इंडिया की रेलवे सेफ्टी जो है वो बहुत ज़्यादा कमजोर है। इंडिया का रेलवे जो है वो पूरे वर्ल्ड का फोर्थ लार्जेस्ट रेलवे नेटवर्क है। सबसे पहला है यूएसए का, सेकंड चाइना, थर्ड आपका रशिया।
इसके अलावा बात की जाए तो रेलवे सेफ्टी दो तरीके से होती है, ऑपरेशन लेवल और एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल। ऑपरेशन लेवल का मतलब कि फायर एक्सटिंग्विशर है कि नहीं रेलवे के अंदर, कवच है कि नहीं, ट्रैक रिकॉर्डिंग कार है कि नहीं, वहाँ का ब्रिज मैनेजमेंट सिस्टम कहता है कैसा है। एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल में हम देखते हैं कि किस तरीके से राष्ट्रीय रेल संरक्षा कोच में पैसा है, रेलवे सेफ्टी का कमीशन कैसा है, रेलवे का रिजर्व फंड है कि नहीं, ये सब देखा जाता है। रेलवे सेफ्टी के इंडिया में इशू क्या है? सबसे पहला इशू है ऑपरेटिंग रेशो का। देखिए ऑपरेटिंग रेशो या फिर सेफ्टी जो है उसके अपग्रेडेशन ही नहीं किए गए हैं। इंडिया में बहुत सारा पैसा रेलवे को दिया ही नहीं जाता और खर्च ही नहीं किया जाता उसके ऊपर। फिर डीरेलमेंट बहुत ज़्यादा होता है, मतलब हम लोगों ने रेलवेज की लाइन्स जो है उनको अच्छे से रिपेयर ही नहीं किया है और रेलवे एक्सीडेंट इस वजह से बहुत सारे होते भी हैं। कंजेशन जो है ट्रैक के अंदर बहुत ज़्यादा है, मतलब ट्रैक्स कम है हमारे पास और रेलवे ज़्यादा, रेल ज़्यादा चलती है, ट्रेन ज़्यादा चलती हैं। अगर कमीशन ऑफ रेलवे सेफ्टी की बात की जाए तो इसको पहले आ, मतलब 1961 के अंदर बनाया गया था। इसका हेडक्वार्टर लखनऊ के अंदर है। अब ये मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के अंडर काम करता है। इसका मेन पर्पस यही था कि इसको मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के अंदर इसलिए रखा गया था ताकि रेलवे जो है वो अपना इन्फ्लुएंस इस पर ना डाल सके और दोनों सिविल एविएशन और मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज के अंदर कंफ्लिक्ट ना हो पाए। इसका मेन पर्पस है कि ट्रैवल और ऑपरेशन से रिलेटेड जितने भी रेलवेज के मैटर्स हैं उनको डील करना, उनकी सेफ्टी का ध्यान रखना। और ये रेलवे एक्ट 1989 को इंप्लीमेंट करने में मदद करता है, ट्रेन एक्सीडेंट पे इन्वेस्टिगेशन भी करता है। इसके अलावा कुछ स्टेप लिए गए हैं रेलवे सेफ्टी को लेकर, जैसे कि रेलवे रेल संरक्षा कोष जो है वो डेडिकेटेड फंड के तौर पे 2017-18 में स्टैब्लिश किया गया था, जिसका मेन पर्पस था रेलवे की सेफ्टी के लिए काम करना। हम लोगों ने फास्टर डिप्लॉयमेंट जो है लिंक हॉफमैन कोच का वो किया है। एलएचबी के कोच जो है वो दरअसल सेफ होते हैं, अगर एक्सीडेंट होता है तो ट्रेन कोलैप्स नहीं होती है, वो दरअसल कोच जो है वो आपस में ट्रेन को टकराने से बचाते हैं। तो ये दरअसल कोचेज अभी तक भी बहुत सारी ट्रेन में लगाए ही नहीं गए हैं। फिर ब्रिज मैनेजमेंट सिस्टम हम लेके आए थे, जिसमें एक आईटी एप्लीकेशन डेवलप की गई है जो कि चौबीस इंटू सेवन मतलब हमेशा ही रेलवेज जो अलग अलग ट्रेन चलती हैं उनके मैनेज उनके डाटा को मैनेज करती हैं डिजिटल लेवल पे। इलेक्ट्रॉनिक इंटरलॉकिंग का एक प्लेटफॉर्म लाया गया था जिसमें अगर कंफ्लिक्टिंग सिग्नल आता है ट्रेन्स के आसपास में तो उन सिग्नल्स को सेंड नहीं किया जाता ट्रेन्स को, ताकि जो वो ट्रेन्स हैं जो आपस में क्लैश ना कर पाए। कवच सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया गया था। कवच सिस्टम भी यही करता है, सेफ्टी डिवाइस होता है, अगर ट्रेन आपस में कोलाइड होने वाली होती है तो वो उसको कोलाइड होने नहीं देता। सो कवच इंडिया का एक ऑटोमेटिक प्रोटेक्शन सिस्टम है, 2012 में लाया गया था। इसका नाम था ट्रेन कॉलिजन अवेयरनेस सिस्टम, बाद में इसका नाम कवच या फिर आर्मर रख दिया गया। इसको research design and standard organisation ने बनाया था और ये state of the art electronic system है। दरअसल इसके मेन फीचर्स अगर बात की जाए तो इसका मेन पर्पस है जो ट्रेन हैं उनको सिग्नल पास करने से रोकना, preventing train to pass the signal at red. अगर वो रेड है तो फिर सिग्नल पास नहीं करेंगे, रेड का मतलब होता है डेंजर। इसके अलावा ये ट्रेन के ब्रेकिंग सिस्टम को ऑटोमेटिकली फेल कर देता है अगर ट्रेन जो है वो स्पीड से ज़्यादा चल रही है, ओवर स्पीडिंग पे है। जो दो लोकोमोटिव है उनके बीच में कॉलिजन नहीं होने देता। इसके अलावा एसओएस का मैसेज इमरजेंसी में ऑलरेडी ये छोड़ देता है। सेंट्रलाइज्ड लाइव मॉनिटरिंग में मदद करता है। कवच में एरर की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा कम है, मतलब दस हज़ार साल में केवल एक बार ही कोई एरर होने का चांस है। अगली बात करेंगे भारत न्यू कार असेसमेंट प्रोग्राम की। मिनिस्ट्री ऑफ रोड और ट्रांसपोर्ट सिस्टम के द्वारा या ministry of road transport and highway के द्वारा ये नई स्कीम जो है असेसमेंट की वो निकाली गई है ताकि व्हीकल्स का जो कॉलिजन होता है रोड के अंदर उसको रोका जा सके। इसमें जो इंडियन ऑटो मैन्युफैक्चरर जो कि व्हीकल्स वगैरह बनाते हैं वो अपने व्हीकल का टेस्टिंग करवाएंगे और फाइव स्टार की जो रेटिंग है उसके बेस पे खुद को इवेल्युएट करवाएंगे। Automotive industry standard nine one ninety one ninety seven के तहत ही वो जो ये सब करवाएंगे, जो फाइव स्टार रेटिंग वगैरह देना है। A I S one ninety seven के अंदर ओवरऑल असेसमेंट किया जाएगा व्हीकल का, उसका सिलेक्शन और टेस्टिंग वगैरह की जाएगी। यहाँ आप देख सकते हैं अलग अलग तरीके के क्राइटेरिया रखे गए हैं और फिर भारत एनसीएपी, ग्लोबल और यूरो अलग अलग पैरामीटर्स को कंपेयर किया गया है। तो Bharat new car assessment programme के अंदर अगर आप देखेंगे तो frontal impact test, side impact test, pole side impact test सब किया जाएगा, लेकिन विप्लैश टेस्ट नहीं किया जाएगा। इसके अलावा पेडेस्ट्रियन ऑक्यूपेंट सेफ्टी का टेस्ट नहीं किया जाएगा, वल्नरेबल रोड यूजर प्रोटेक्शन का टेस्ट नहीं किया जाएगा, ये पैरामीटर टेस्ट नहीं किए जाएंगे। ये जो मॉडल है हमारा नया वाला भारत एनसीएपी का, ये हमने global new car assessment programme से ही लिया है, यूनाइटेड नेशन का ही प्रोग्राम है जो कि व्हीकल सेफ्टी को प्रमोट करता है। इसके अलावा जो आपका एनसीएपी ग्लोबल लेवल का एनसीएपी है, ये दरअसल यूके बेस्ड रजिस्टर्ड चैरिटी का ही एक नया प्रोग्राम है जिसके तहत इसने काम किया। अब बात करेंगे भारत एनसीएपी की, इसकी जो एप्लीकेशन है वो दरअसल कुछ कुछ पैसेंजर व्हीकल पे अप्लाई होगी, जैसे कि वो पैसेंजर व्हीकल जहां पर आठ से ज्यादा सीट नहीं है या फिर एट प्लस वन मतलब नाइन सीट, वन सीट ड्राइवर की अगर वो नहीं है तो उन्हीं को रेटिंग का मौका जो है वो मिलेगा ऑटोमेटिक मैनर में। इसके अलावा adult occupant protection, child occupant protection और सेफ्टी असिस्ट टेक्नोलॉजी, इन सबको टेस्ट करना जो है वो जरूरी रहेगा। इन सब के बेस पे रेटिंग जो है वो जारी की जाएगी। फॉर्मेटिंग जो है टेस्टिंग की वो वॉलंटरी है, जरूरी नहीं है टेस्टिंग करवानी करवानी है, ठीक है, ये चीज सबसे जरूरी है। Automotive research association of India जो है उसको मैंडेटरी बोला गया है कि टेस्ट जो है व्हीकल का वो होना चाहिए under the scheme at its laboratory in Pune and Chakan. अब बात करेंगे इससे रिलेटेड न्यूज़ की, ब्लैक स्पॉट। तो देखिए national highway authority of India ने कुछ गाइडलाइन जारी की हैं ताकि जो एक्सीडेंट प्रोन एरियाज होते हैं उनको आइडेंटिफाई और रेक्टिफाई किया जा सके। एक्सीडेंट प्रोन स्पॉट को ब्लैक स्पॉट कहा जाता है। तो दरअसल 500 मीटर के स्ट्रेच में ये नेशनल हाईवे के ऊपर कहीं पे भी हो सकता है और ये वो एरिया होगा जहां पर पांच ऐसे रोड एक्सीडेंट हुए होंगे जो कि फैटल होंगे और पिछले तीन सालों में ये वैसे एक्सीडेंट होंगे जहां पे बहुत सीरियस इंजरी लगी होगी और सामने वाले की मौत होने का चांस मैक्सिमम होगा और लगभग पिछले तीन सालों में दस फैटेलिटी उस एरिया में हुई होगी, यानी कि उस एरिया से, उस ब्लैक स्पॉट वाले एरिया से जहाँ एक्सीडेंट होते हैं वो एक्सीडेंट होने के बाद दस मौतें जो है वो पिछले साल में अगर हुई होंगी तो वो ब्लैक स्पॉट कहलाएगा। अब N H N H A I project director जो है, मतलब गाइडलाइन में बोला गया है कि जो प्रोजेक्ट डायरेक्टर हैं वो दरअसल एक्सीडेंट प्रोन एरिया का रेक्टिफिकेशन करेंगे, दस लाख रुपए हर स्पॉट पे खर्च किया जाएगा। कुछ शॉर्ट टर्म मेजर लिए जाएंगे जैसे कि दस लाख से ज्यादा खर्च करना और पच्चीस लाख तक खर्च करना अगर रीजनल ऑफिस उसमें कॉन्ट्रीब्यूट कर रहा है तो। फिर पेडेस्ट्रियन फैसिलिटी, जेब्रा क्रॉसिंग, इन सब का ध्यान रखा जाएगा। अगर बात की जाए एक और डिक्लेरेशन की तो डकार डिक्लेरेशन जो है वो इक्कीस अफ्रीकन कंट्रीज के द्वारा अडॉप्ट किया गया था। सबसे पहला अफ्रीकन सब रीजनल कॉन्फ्रेंस जो है उसके तहत इसको अडॉप्ट किया गया था, जिसका मेन पर्पज था global plan for road safety. ये गाइडिंग डॉक्यूमेंट है जो बात करता है दो हज़ार इक्कीस से लेकर दो हज़ार तीस तक किस तरीके से हम लोग रोड सेफ्टी का डेकेड जो है वो सेलिब्रेट करेंगे और रोड सेफ्टी से रिलेटेड ज्यादा से ज्यादा एक्शन लेंगे। इसने टारगेट भी सेट किया था कि दो हज़ार तीस।
तक हम लोग 50% तक रोड ट्रैफिक से डेथ और इंजरीज होती हैं उसको प्रिवेंट कर देंगे। अगली बात करेंगे मेजर पोर्ट्स ऑन इंडिया की फंक्शनिंग के बारे में। Department related parliament standing committee जो है ट्रांसपोर्ट की, उन्होंने नई रिपोर्ट जारी की है जिसका नाम है functioning of major ports in the country. India के जो पोर्ट्स हैं वो दो तरीके के होते हैं ट्रैफिक के बेसिस पे, एक है मेजर एक है आपका माइनर। मेजर पोर्ट जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट मॉनिटर करती है और ये यूनियन लिस्ट के अंदर आते हैं सातवें शेड्यूल में। माइनर पोर्ट जो है उनका प्रोटेक्शन, उनकी सारी जिम्मेदारी स्टेट मैरीटाइम बोर्ड की होती है और ये कंकरेंट लिस्ट का हिस्सा होते हैं। हमारे अभी तक हमारे पास मेजर पोर्ट जो है वो बारह है और छह जो है वो ईस्ट में है, छह वेस्ट में। तेरहवां पोर्ट जो है वो आपका बन रहा है जिसका नाम है वधावन पोर्ट और ये महाराष्ट्र के अंदर बनेगा। मेजर पोर्ट अथॉरिटी एक्ट 2021 और इंडियन पोर्ट एक्ट जो है ये गवर्न करते हैं मेजर पोर्ट्स को। तो यहाँ देखिए मेजर पोर्ट्स कौन कौन से हैं। कांडला पोर्ट जिसको कि दीनदयाल पोर्ट कहा जाता है, Mumbai port trust, Jawaharlal Nehru port ये आपका महाराष्ट्र के अंदर है, कांडला पोर्ट गुजरात में है, मुर्मुगांव पोर्ट गोवा के अंदर है, न्यू मैंगलोर कर्नाटका के अंदर, कोचिन आपका केरला के अंदर, तूतीकोरिन और वीओ चिदम्बरनार पोर्ट भी इसको कहा जाता है, ये तमिलनाडु के अंदर है। फिर आपका चेन्नई पोर्ट तमिलनाडु के अंदर है, एनोर पोर्ट कामराज पोर्ट इसको कहा जाता है, ये भी तमिलनाडु के अंदर है, विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश के अंदर है, पैरादीप ओडिशा के अंदर है, कोलकाता वेस्ट बंगाल के अंदर है। चेन्नई जो है ये आपका सबसे बड़ा आर्टिफिशियल पोर्ट है, ये आपको ध्यान रखना है। अब अगली बात करेंगे परफॉर्मेंस की, पोर्ट की, कि पोर्ट का परफॉर्मेंस कैसा है भारत के अंदर। तो टर्न अराउंड टाइम जो है वो काफी ज्यादा कम हुआ है। मतलब पोर्ट जो है उस पोर्ट से अगर कोई जहाज जाता है सामान लेके फिर वापस कितने टाइम में आता है वो होता है टर्न अराउंड टाइम। तो यह जितना कम होगा इसका मतलब उतना ज्यादा एफिशिएंट है वो पोर्ट काम करने को लेकर। ट्रैफिक जो है वो काफी ज्यादा बढ़ चुका है पोर्ट्स के अंदर। कार्गो की बात की जाए तो कार्गो कैपेसिटी मेजर पोर्ट्स की वो इंक्रीज हुई है। ऑपरेटिंग रेशियो जो है वो भी अच्छा खासा बढ़ा है क्योंकि पैसा अच्छा खासा पोर्ट्स कमा के भी देते हैं और खर्च भी रहे हैं। तो हमारा सबसे पुराना पोर्ट जो है वो कोलकाता पोर्ट है जिसको श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट कहते हैं और ये इकलौता मेजर रिवराइन पोर्ट है, नदी पे बना हुआ। कौन सी नदी पे, कमेंट सेक्शन में बताइए जरा। मुंबई पोर्ट जो है वो इंडिया का सबसे बड़ा नेचुरल पोर्ट है। जो आपका कामराजर पोर्ट है जिसको एनोर पोर्ट भी कहते हैं, ये इकलौता कॉर्पोरेट कॉर्पोरेट पोर्ट है, मतलब प्राइवेट सेक्टर की कंपनी के द्वारा बनाया गया, कंपनी के तौर पर रजिस्टर्ड पोर्ट है। कुछ एफर्ट्स जो कि दिए जाते हैं पोर्ट की फंक्शनिंग को इंप्रूव करने के लिए, जैसे कि सागर मंथन डैशबोर्ड बनाया गया है जिसमें हर एक प्रोजेक्ट का मॉनिटरिंग किया जाता है और फिर पोर्ट्स की परफॉर्मेंस के हिसाब से पैसा रिलीज होता है। सागर सेतु नाम की एक एप्लीकेशन है जिसमें आप जो भी व्हीकल्स या वेसल जा रहे हैं पोर्ट से उनका रियल टाइम इन्फॉर्मेशन फेच कर सकते हैं, ट्रैफिक को ईजिली मैनेज कर सकते हैं। नेशनल लॉजिस्टिक पोर्टल बनाया गया है, एक सिंगल विंडो है जिसमें एक्सपोर्टर इंपोर्टर सबका इन्फॉर्मेशन जो है वो रहता है। इसके अलावा सागर उन्नति इंप्लीमेंट किया जा रहा है डैशबोर्ड के तौर पर, जिसमें कि अलग अलग मेजर पोर्ट्स जो हैं उनके टर्न अराउंड टाइम के इंडिकेटर्स को जज किया जाएगा, मॉनिटर किया जाएगा। अगली बात करेंगे हम लोग सर्विसेज के बारे में। इंश्योरेंस सेक्टर सबसे पहले न्यूज़ है। Insurance regulatory development authority of India ने एक नया प्लान इंट्रोड्यूस किया है जिसका नाम है बीमा ट्वेंटी। बीमा ट्वेंटी में तीन कंपोनेंट होंगे, बीमा सुगम, बीमा विस्तार और बीमा वाहक। बीमा सुगम, सुगम का मतलब होता है आसान करना, है ना। इसका मेन पर्पस है जो इंश्योरर है और जो डिस्ट्रीब्यूटर है वो एक प्लेटफॉर्म पे होने चाहिए, one stop shop for the customer, एक ही जगह पे आके इंश्योरेंस की शॉपिंग कर लेना। बीमा विस्तार मतलब बीमा को एक्सपेंड करना, इसमें जो भी कवर किया जाता है बीमा का, हेल्थ लाइफ में, हेल्थ में, प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी के अंदर जो भी कवरेज होता है उसको और भी ज़्यादा विस्तृत करना और भी ज़्यादा एक्सपेंड करना, सो रिस्क जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा कवर करने की कोशिश। बीमा वाहक यानी कि करियर, तो हर एक ग्राम सभा के अंदर विमेन सेंट्रिक वर्कफोर्स तैयार की जाएगी, औरतों को दरअसल कन्विंस किया जाएगा इंश्योरेंस प्रोडक्ट के रिलेटेड जानकारी देते हुए, ताकि वो इंश्योरेंस को सेल कर सकें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को खींच सकें इंश्योरेंस की तरफ। करंट स्टेटस अगर देखा जाए इंश्योरेंस सेक्टर का इंडिया के अंदर तो ध्यान रखेंगे टोटल प्रीमियम का वॉल्यूम अगर इंडिया में देखते हैं तो इंडिया पूरे वर्ल्ड की दसवीं सबसे बड़ी मार्केट है in terms of insurance. 1.9% India globe के अंदर शेयर जो है वो डील करता है in the insurance sector. India में अगर इंश्योरेंस डेंसिटी देखें तो इतनी ज़्यादा नहीं है। इंश्योरेंस डेंसिटी का मतलब होता है कि टोटल इंश्योरेंस प्रीमियम जो है वो पूरी पॉपुलेशन के कंपेरिजन में कितने हैं एक साल के अंदर। इंश्योरेंस पेनिट्रेशन अगर देखें तो इंडिया में डेफिनेटली इंक्रीज हुआ है पिछले 21 सालों के अंदर। इंश्योरेंस पेनिट्रेशन का मतलब है कि टोटल इंश्योरेंस प्रीमियम जो है एज कंपेयर टू जीडीपी एक साल के अंदर कितने आए हैं। तो एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी है कि इंश्योरेंस पेनिट्रेशन जो है लाइफ इंश्योरेंस सेक्टर के अंदर वो काफ़ी डेवलप हुआ है। अब रिलेटेड न्यूज़ क्या है, नेशनल इंश्योरेंस अकेडमी ने एक रिपोर्ट जारी की है जिसमें इंडिया का इंश्योरेंस लैंडस्केप कैसा है उसको हाईलाइट किया गया। इंडिया के बारे में बोला गया कि इंडिया के अंदर हेल्थ प्रोटेक्शन गैप जो है वो तिहत्तर परसेंट है, मतलब केवल बहुत कम सेक्शन ऑफ पॉपुलेशन है जो भी इंश्योरेंस लेके बैठे हैं हेल्थ के अंदर। इकतीस प्रतिशत लोगों के पास तो अभी भी जो हेल्थ इंश्योरेंस है वो है ही नहीं। हेल्थ प्रोटेक्शन गैप का मतलब यही होता है कि कितना level of health care cost जो है वो चाहिए होगा आपको कंज्यूमर नीड फुलफिल करने के लिए और कितना गैप है, कितना आपके पास है ही नहीं। प्रोटेक्शन गैप की अगर बात करें तो रिपोर्ट में बोला गया है कि 87% percent of life insurance protection gap और मोर्टेलिटी प्रोटेक्शन गैप जो है वो 90% तक अब इंक्रीज हो चुका है 26 से 35 के एज ग्रुप के बीच में। नेचुरल कैटास्ट्रॉफ का इंश्योरेंस पचानवे percent of the country population के पास तो है ही नहीं। क्रॉप इंश्योरेंस की बात करें तो ये इंश्योरेंस जो है ये कम हुआ है एज कंपेयर टू जितना फार्मर्स है हमारे कंट्री के अंदर। अगली बात करेंगे insurance regulatory development authority of India के बारे में। इन्होंने अपने नॉर्म्स जो है वो थोड़े से रिलैक्स किए हैं। किसके रिगार्डिंग? श्योरिटी बॉन्ड के रिगार्डिंग। श्योरिटी बॉन्ड जो है वो दरअसल श्योरिटी इंश्योरेंस मार्केट को कवर करने के लिए लॉन्च किए जाते हैं। श्योरिटी का मतलब था किसी चीज की गारंटी लेना। तो तीन पार्टीज होंगी, एक तो जो इंश्योरेंस खरीद रहा है, दूसरा जो बेच रहा है, तीसरा इसमें कोई गारंटी वाला होगा जो बोलेगा कि आपके साथ धोखाधड़ी नहीं होगी, है ना। तो थ्री पार्टी होंगी इसके अंदर, second party principal, third party obligee और एक आपका गारंटर जो कि जिसको श्योरिटी भी कहते हैं। तो एक सिक्योरिटी अरेंजमेंट है इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट के लिए। अब ये इंश्योरेंस में भी एप्लीकेबल होने वाला था। इंश्योरेंस श्योरिटी बॉन्ड में insurance regulatory authority development authority जो है, insurance regulatory and development authority, वो दरअसल गारंटी के तौर पे काम करती है। और आ, मतलब पहले क्या होता था, बैंक जो थे वो गारंटी उठा उठाते थे, लेकिन अब खुद से जो रेगुलेटरी अथॉरिटी ही है वो ही गारंटी उठाएगी। Insurance regulatory and development authority of India जो है इसको 1990 एक्ट के तहत बनाया गया था, उन्नीस सौ निन्यानवे एक्ट के तहत। ये एक स्टेट्यूटरी बॉडी है, हैदराबाद तेलंगाना में इसका हेड ऑफिस है। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के तहत ये काम करती है। मेन पर्पस है इंश्योरेंस कंपनीज को लाइसेंस देना, इंटरमीडिएट्स को लाइसेंस देना, रेगुलेशन करना, इन्वेस्टमेंट करना, फंड्स का जो भी इंश्योरेंस का पैसा आ रहा है वो सब टेक केयर करना। कुछ एंटिटीज हैं जो इसके द्वारा रेगुलेट की जाती हैं, जैसे कि लाइफ इंश्योरेंस की कंपनीज होगी, चाहे वो पब्लिक हो चाहे प्राइवेट हो, जनरल इंश्योरेंस कंपनी होगी, री इंश्योरेंस कंपनी, एजेंसी चैनल, फिर आपकी इंटरमीडिएट्स, ब्रोकर्स वगैरह। अगली बात करेंगे मेडिकल और वेलनेस टूरिज्म की। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने हाल फिलहाल नई कैटेगरी जो है आयुष की उसको रिलीज किया है। ये कैटेगरी है क्या? सो ये आयुष वीजा की कैटेगरी है। इसमें जो जो भी फॉरेन नेशनल्स हैं, अगर वो आयुष के तहत, आयुष मेडिसिन के तहत अपना ट्रीटमेंट करवाना चाहते हैं तो उनको आयुष वीजा मिल पाएगा। सो आयुष वीजा एक मेडिकल वीजा है, दो हज़ार उन्नीस से इसको लाया गया था। इसका मेन पर्पस है आयुष सेक्टर के अंदर या ट्रेडिशनल ट्रेडिशनल मेडिसिन के अंदर मेडिकल टूरिज्म को प्रमोट करना। आयुष का full form Ayurveda, yoga, naturopathy, Unani, Siddha और होम्योपैथी है ना।
इसके अलावा इसमें ट्रेडिशनल और non conventional health care system जैसे सोवा रिग्पा ये भी आता है। डाटा की बात करें तो ग्लोबल वेलनेस टूरिज्म के अंदर इंडिया का सातवां रैंक है। इसके अलावा इंडिया का जो AYUSH based health care system है वो सत्तर बिलियन डॉलर तक का मार्केट जो है वो दो हज़ार पच्चीस तक हमें दे सकता है। मेडिकल और वेलनेस टूरिज्म की बात करी जाए तो मेडिकल टूरिज्म का मतलब होता है किसी दूसरे देश में जाकर टूरिस्ट के तौर पर वहाँ की हेल्थ केयर सर्विस जो है उनका फायदा लेना। मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म जो है वो इसके लिए गाइडलाइन निकालती रहती है। इसका मेन पर्पस है नए इंस्टीट्यूशन को डेवलप करना, जिसमें मेडिकल टूरिज्म भी डेवलप होगा और क्वालिटी जो है वो भी मिल पाएगी हेल्थ सेक्टर के अंदर अलग अलग कस्टमर्स को। इससे इंडिया का जो और रीच है फॉरेन के अंदर वो बढ़ पाएगा। अब इससे रिलेटेड न्यूज़ है, सबसे पहले डब्ल्यू एच ओ का ट्रेडिशनल मेडिसिन ग्लोबल समिट जो है वो कहाँ पे हुआ था? गांधीनगर गुजरात के अंदर। अब वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का ये ट्रेडिशनल मेडिसिन से रिलेटेड ग्लोबल समिट था, जिसका थीम था toward health and wellbeing for all. तो ये एक्चुअल में एक एविडेंस बेस्ड ट्रेडिशनल मेडिसिन से रिलेटेड, उसको हार्नेस करने से रिलेटेड समिट था। डब्ल्यू एच ओ ने इसका एक आउटकम डॉक्यूमेंट भी निकाला जिसका नाम रखा गया गुजरात डिक्लेरेशन। अगली बात करेंगे open network for digital commerce के बारे में। Network operation and compliance system platform को इन्होंने लॉन्च किया है। NPCI Bharat bill pay Bharat bill pay limited जो है इन्होंने ही इस प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया है। इसका मेन पर्पस है कि अलग अलग ट्रांजेक्शन जो होती हैं ओ एन डी सी नेटवर्क की उनको और भी ज़्यादा सेटल करवाना। सो एन ओ सी एस जो है ये आर बी आई की गाइडेंस में बना है। इसका मेन पर्पस है ओ एन डी सी के अंदर जितने भी कस्टमर आते हैं, जो भी फंड घूमता है उस सबको मैनेज करना। ये बैंक के साथ कनेक्टेड होगा। ओ एन डी सी क्या है? ओपन नेटवर्क डिजिटल कॉमर्स। तो ध्यान से देखिए जरा, आप फ्लिपकार्ट वगैरह यूज करते हैं, अमेजोन वगैरह यूज करते हैं, है ना। जो भी सेलर है, जो भी फ्लिपकार्ट पे मान के चलो कि एक पैंट बेच रहा है ना, वो आपको बेच रहा है, आप बायर हैं। बीच में अमेजोन क्या है? फैसिलिटेटर। तो अमेजोन को भी तो कुछ पैसा उनको देना पड़ता है ना, जो भी बेचने वाला है। आप भी पैसा देते हैं, जो भी पैसा आप भरते हैं सेलर को, कुछ पैसा अमेजोन और फ्लिपकार्ट के पास भी जाता है। तो open national network for digital commerce क्या है? इसमें कोई भी इंटरमीडिएट नहीं होगा। जैसे मैंने आपको बोला ना, सेंटर में जो फीस लेने वाले बैठे हैं वो नहीं होगा। एक ओपन नेटवर्क हुआ जिसमें कोई भी सेलर कोई भी बायर आएगा, सीधा आपस में कनेक्ट हो जाएंगे। तो एक मार्केट और कम्युनिटी लेड इनिशिएटिव है, ओपन नेटवर्क है, सेंट्रल इंटरमीडिएट की इसमें जरूरत नहीं पड़ेगी। मैसिव डिजिटल कॉमर्स एक्सपेंशन इसमें हो सकता है, ब्रॉड बेस्ड इनोवेशन जो है ये भी इसमें होगा। अब ये क्या नहीं है? एक गवर्नमेंट रेगुलेटरी बॉडी नहीं है, ये एक एप्लीकेशन या प्लेटफॉर्म नहीं है, ये एक सेंट्रल इंटरमीडिएट भी नहीं है, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट का भी इसमें कुछ नहीं है, या फिर ये डिजिटल डिजिटाइज बिजनेस करने का कोई मीडियम भी नहीं है, बस ये एक प्लेटफॉर्म है। ओ एन डी सी जो है इसको department of promotion of industry के द्वारा मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंडर सेटअप किया गया था। इसका मेन पर्पस है जितने भी एक्सचेंज ऑफ गुड्स और सर्विसेज होते हैं डिजिटल नेटवर्क के ऊपर, डिजिटल नेटवर्क के ऊपर उसको ओपन नेटवर्क पे प्रमोट करना। सो ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स जो है उनको आपस में इंटीग्रेट कर देता है, सारे प्लेटफॉर्म को एक जगह पे लाके खड़ा कर देगा। और आप चाहिए तो चाहो तो एक टाइम पे फ्लिपकार्ट, अमेजोन, मंत्रा सब एक जगह पे आपको मिलेगा, सबका शॉपिंग, सबका जो भी डाटा ब्यौरा है वो एक जगह पे आके आप जो है वो शॉपिंग कीजिए। आपको अलग अलग प्लेटफॉर्म पे घूमने की, कंपेयर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया जो है उसने ही इसको इंटीग्रेट किया है, मतलब अलग अलग प्लेटफॉर्म्स के साथ, ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के साथ। अगली बात करेंगे एनर्जी के सेक्टर की। सबसे पहले न्यूज़ है नेशनल इलेक्ट्रिसिटी प्लान के बारे में। सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी अथॉरिटी ने नेशनल इलेक्ट्रिसिटी प्लान जो है दो बाईस से बत्तीस तक का वो रिलीज किया है। इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 2003 के तहत सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी अथॉरिटी जो है वो दरअसल हर पाँच साल में प्लान जो है वो नोटिफाई करती है। पहले भी बहुत सारे प्लान आ चुके हैं, सबसे पहला प्लान जो है वो 2007 में आया था। इसमें मेन पर्पस या हाईलाइट्स क्या है वो यही है कि एनर्जी डिमांड जो है वो इंडिया की अगले दस सालों में बढ़ने वाली है, फोर पॉइंट वन परसेंट के आसपास हो जाएगी। हमारी जो इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है रिन्यूएबल एनर्जी में वो खास करके बढ़ जाएगी, मतलब हम ज़्यादा से ज़्यादा रिन्यूएबल एनर्जी को यूज़ करेंगे, कार्बन एमिशन जो है उसको कम करेंगे, रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज का कॉन्ट्रीब्यूशन जो है दो हज़ार छब्बीस सत्ताईस तक पैंतीस परसेंट तक करेंगे टोटल एनर्जी का, और एनर्जी एफिशिएंसी और कंजर्वेशन के मेथड्स को ज़्यादा अडॉप्ट करेंगे। एमिशन का जो इंटेंसिटी है वो 45 परसेंट तक रिड्यूस कर देंगे 2030 तक। एमिशन इंटेंसिटी का मतलब क्या होता है, ग्रीन हाउस गैस का जो एमिशन है per unit each economic activity वो कितना ज़्यादा हो रहा है। अगर इंडिया का ऑल इंस्टॉल्ड कैपेसिटी देखा जाए एनर्जी में तो सबसे ज़्यादा हम कोयले पे डिपेंडेंट हैं इंस्टॉलेशन के मामले में। दूसरे नंबर पर हमारे पास रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्सेज हैं जो कि इंस्टॉल्ड हैं। अगर परसेंटेज ऑफ, अगर हम लोग देखें कि इंडिया का इंस्टॉल्ड कैपेसिटी जो है रिन्यूएबल एनर्जी में किसका ज़्यादा है, तो रिन्यूएबल एनर्जी में सबसे ज़्यादा हमारे पास सोलर इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है। सेकंड नंबर पे हमारे पास विंड एनर्जी है और सॉरी सेकंड नंबर पे हमारे पास लार्ज हाइड्रो पावर एनर्जी है, थर्ड नंबर पे हमारे पास विंड पावर की एनर्जी है। ये फर्स्ट सेकंड थर्ड आपको ये ध्यान रखने हैं ना। और यहाँ सबसे पहले हमारे पास कोयला है इंस्टॉल्ड कैपेसिटी में, सेकंड है हमारे पास रिन्यूएबल एनर्जी, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। परसेंटेज में यहाँ चेक कर लीजिए। तीसरे नंबर पे गैस है। अगली बात करेंगे सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी अथॉरिटी की। ये एक कानूनी बॉडी है, इलेक्ट्रिसिटी एक्ट के तहत बनाई गई थी, ये मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंडर काम करती है और इसका ओरिजिनल कंस्ट्रक्शन जो है वो इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई एक्ट 1948 के तहत बनाया गया था। 1951 में इसको पार्ट टाइम बॉडी के तौर पर बनाया गया, 1975 में ये फुल टाइम बॉडी हो गई। इसका ऑब्जेक्टिव यही है इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर जो है कंट्री का उसकी डेवलपमेंट को रेगुलेट करना। इसमें चौदह से ज़्यादा मेंबर नहीं होते हैं इंक्लूडिंग चेयरपर्सन। इसका फंक्शन क्या है, इलेक्ट्रिसिटी पॉलिसी को बनाना, कंडीशन जो है मीटर के इंस्टॉलेशन की वो देखना और अलग अलग स्कीम्स और कॉम्पिटिशन जो है इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर में उनको ग्रो करना। Inter state transmission system charges की बात करेंगे। मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने इंटर स्टेट ट्रांसमिशन सिस्टम के चार्जेस को वेव ऑफ कर दिया है। अब अलग अलग राज्यों में जब ट्रांसमिशन किया जाता है पावर का तो उसका जो भी चार्ज लगता है उसको माफ कर दिया गया है। किस किस पे माफ किया गया है, अगर वो एनर्जी ऑफशोर विंड से प्रोड्यूस हुई है, ग्रीन हाइड्रोजन से प्रोड्यूस हुई है या फिर अमोनिया प्रोजेक्ट से आई है, और ये पच्चीस सालों के लिए माफी दी गई है। गवर्नमेंट ने दरअसल वेवर इसीलिए किया ताकि हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट का प्रोडक्शन जो है वो बढ़ सके, ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग ग्रीन एनर्जी प्रमोट कर सकें और विंड फार्म का प्रोडक्शन भी बढ़ाया जा सके। ग्रीन हाइड्रोजन जो है वो दरअसल पानी से प्रोड्यूस की जाती है, ये एक रिन्यूएबल एनर्जी का ही सोर्स है। ग्रीन अमोनिया जो है ये हम ग्रीन हाइड्रोजन से ही निकालते हैं और ये एनर्जी के तौर पे यूज की जाती है ट्रांसपोर्ट में और स्टोरेज वेक्टर में। इसको फर्टिलाइजर के तौर पे भी यूज किया जाता है। इसके अलावा जो कंप्लीट वेवर मिला है, कंप्लीट माफी मिली है, वो ऑफशोर विंड पावर प्रोजेक्ट में मिली है और 2032 तक ये अप्लाई रहेगी, लेकिन 2033 के बाद जो भी प्रोजेक्ट रहेंगे उन पे ये चार्ज लगेगा। फिर ग्रीन हाइड्रोजन और ग्रीन अमोनिया के अंदर जो आपका मतलब वेव मिला है वो वेविंग रहेगी दो तक, उसके बाद से पैसा लगेगा। अगली बात करेंगे कुछ और इंसेंटिव्स या इनिशिएटिव की प्राइवेट पावर सेक्टर में। सबसे पहले राज्यों को कुछ फाइनेंशियल इंसेंटिव दिए गए हैं अगर वो पावर सेक्टर में रिफॉर्म करते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने ये इंसेंटिव जो है वो जारी किए हैं, मतलब ये कहा है कि हर एक राज्य जो है वो पॉइंट टू फाइव परसेंट से लेकर point five percent of the gross state domestic product हर साल लोन के तौर पे बोरो कर बोरो कर सकता है अगर वो पावर सेक्टर में रिफॉर्म कर रहा है। दो हज़ार इक्कीस बाईस से लेकर दो हज़ार चौबीस पच्चीस तक चार साल के पीरियड के लिए ये इनिशिएटिव लिया, लिया गया है। अब रिफॉर्म क्या क्या करने हैं? सबसे पहले तो यही है कि जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज है स्टेट गवर्नमेंट्स की, उनको पब्लिक सेक्टर के अंदर जो भी लॉस हो रहा है वो ना हो पाए, इसलिए ये इंसेंटिव दिया जाएगा। उनको आसानी से ट्रांसपेरेंसी रखनी पड़ेगी पावर सेक्टर की ग्रोथ को लेकर और बताना पड़ेगा कितना ग्रो हुआ है उनका पावर सेक्टर, और टाइमली ऑडिट होगा उनकी पावर सेक्टर कंपनीज का, उनको रेगुलेटरी मेजर्स के साथ कंप्लायंस रखना पड़ेगा। मार्केट कपलिंग की बात करें तो यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ पावर्स ने सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन को कहा है कि मार्केट कपलिंग जो है पावर एक्सचेंजेस की वो हमें करनी चाहिए। देखिए हमारे पास बहुत सारे पावर एक्सचेंज हैं, जैसे कि हमारे पास इंडिया एनर्जी एक्सचेंज हो गया, power exchange of India limited, Hindustan power exchange limited. तो जितने भी पावर एक्सचेंज है उनको आपस में कनेक्ट कर देना, उन पे एक ही प्राइस एक एक प्रोडक्ट का दिखाना, तेल का, डीजल का, इसका मतलब होता है हमारा मार्केट कपलिंग कर देना, कर देना। सबकी पावर जो है उनको, सबके मार्केट जो प्राइस जो है अलग अलग एक्सचेंज पे उनको एक सिंगल पावर ट्रेडिंग एंटिटी में कन्वर्ट कर देना जिसका ऑनर जो है वो गवर्नमेंट होगी। सो मार्केट कपलिंग जो है दरअसल वो क्या करेगी, one nation one grid one frequency one price framework को प्रमोट करेगी, ताकि मार्केट के बेस पे भी अगर पावर का इलेक्ट्रिसिटी का चार्ज लगाया जा रहा है तो अलग अलग एक्सचेंजेस के हिसाब से ना हो, एक कॉमन एक्सचेंज के अंदर ही वो चीज हो पाए। सो सेंट्रलाइज मैनर में क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी का कंजम्पशन का डाटा भी तय किया जा सकेगा। Electricity rights of consumer amendment rule 2023 की बात करेंगे तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने 2020 के रूल को अमेंड किया है, जिसमें अब हम क्वालिटी इलेक्ट्रिसिटी जो है वो कस्टमर्स को देंगे। नई इलेक्ट्रिसिटी के कनेक्शन इसके तहत लगाए जाएंगे। इसके अलावा जो भी सर्विस प्रोवाइडर हैं उनके ऊपर पेनल्टी भी लगाई जाएंगी अगर वो कंज्यूमर के राइट्स को वायलेट करते हैं। तो चेंजेस क्या क्या किए गए हैं, सबसे पहले तो time of the day tariff ये लगाया गया है। ये क्या होता है, इसका मतलब कि दिन में कितने टाइम के लिए आपने बिजली यूज की, कौन सी बिजली यूज की, उसके हिसाब से आपको टैरिफ या फिर पैसा जो है वो भरना पड़ेगा। मान के चलिए आपने सोलर आवर्स के टाइम पे बीस परसेंट कम पावर को यूज किया है, जब जरूरत होती भी है पीक में तब भी आपने बिजली यूज नहीं की तो आपका बिल जो है वो उस हिसाब से आएगा। अब बात करेंगे स्मार्ट मीटरिंग में कुछ प्रोविजन है कि अब कोई भी पैनल चार्ज या पेनल्टी जो है वो कंज्यूमर के ऊपर लगाई नहीं जाएगी अगर मैक्सिमम डिमांड भी उसके स्मार्ट मीटर ने रिकॉर्ड कर ली बिफोर द इंस्टॉलेशन डेट। पहले ये चार्ज लगता था क्योंकि ऐसा होता था ना इंस्टॉल होने में डिले हो रहा है तो जितना आपने मैक्सिमम डिमांड पावर यूज किया है वो सारा पैसा पहले भरना पड़ता था, अब ऐसा नहीं रहेगा। अगली बात करेंगे high price price day ahead market and surplus power portal के बारे में, जिसका नाम है पुष्प पोर्टल। सो ये पोर्टल जो है मिनिस्ट्री ऑफ पावर लेके आई है। इसका मेन पर्पस यही है कि पावर की अवेलेबिलिटी पीक डिमांड सीजन में जो है वो होनी चाहिए। पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज जो है वो इसमें सरप्लस पावर को इंडिकेट करेंगी, हर एक महीने में कहाँ पे सरप्लस पावर जो है वो रहा वो पोर्टल के अंदर अपडेट रहेगा, ताकि उस हिसाब से अगले महीने की तैयारी जो है वो की जा सके। इसमें जो भी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है उनके ऊपर जो फिक्स कॉस्ट रिड्यूस करने का बर्डन आता है वो और कम हो जाएगा और जनरेशन कैपेसिटी जो है उनकी वो उस हिसाब से प्लान कर पाएंगे। अगली बात करेंगे नेशनल गैस ग्रिड की। बिहार का जो पोर्शन है बरौनी गुवाहाटी पाइपलाइन का, जो कि बिहार को नेशनल गैस ग्रिड से कनेक्ट कर रहा था, इसको कंप्लीट कर दिया गया है। नेचुरल गैस है क्या? ये एक मिक्सचर ऑफ गैसेज होता है जिसमें बहुत सारे हाइड्रोकार्बन होते हैं जैसे methane, nitrogen, carbon dioxide. Natural gas जो है ये डीप इनसाइड द अर्थ पाई जाती है, सॉलिड लिक्विड दोनों फॉर्म में हो सकती है। लिक्विड में आपका क्रूड ऑयल हो गया। ये प्योर फॉर्म में नहीं होती, इसको प्रोसेस करके क्लीन फ्यूल बनाया जाता है। इसके अलावा इंडिया ने टारगेट सेट किया है कि इंडिया नेचुरल गैस जो है उसका अपना जो शेयर है 6.5% से 15% तक कर लेगा साल 2030 तक। मिनिस्ट्री पेट्रोलियम और नेचुरल गैस का जो सब्जेक्ट है ये यूनियन लिस्ट के अंदर आता है। नेशनल गैस ग्रिड जो है ये तैंतीस हज़ार सात सौ चौंसठ किलोमीटर लंबी नेचुरल गैस की पाइपलाइन है जो कि अलग अलग एरियाज जो है कंट्री के नेचुरल गैस से वो कनेक्ट करेगी। ये petroleum and natural gas regulatory board के अंदर आती है और ये बोर्ड जो है ये इस एक्ट के तहत 2006 में बनाया गया था। इसका मेन पर्पस है जो भी स्पेसिफाइड एक्टिविटी है पेट्रोलियम की, पेट्रोल प्रोडक्ट की, उन सब एक्टिविटीज को डील करना, उसके इंटरेस्ट को सर्व करना। ये गैस एक्सचेंज जो है, जो भी नेचुरल गैस में डील करने वाले एक्सचेंज है, उनको भी ओवरलुक करती है, उन पे सॉरी उनका भी ध्यान रखती है। इसके अलावा ये क्या करती है, सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन का जो नेटवर्क है उसकी अलग अलग एंटिटीज को ऑथराइजेशन या परमिशन भी देती है। ये मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम और नेचुरल गैस के अंदर आती है। अगली बात करेंगे बिजनेस इनोवेशन की। सबसे पहली न्यूज़ है आपकी कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में। मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर ने अपने मंथली न्यूज़ लेटर में कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में बताया है। कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी उन कंपनीज पे लगती है जिनका नेट प्रॉफिट पाँच करोड़ या उससे ज़्यादा होता है, नेटवर्थ पाँच सौ करोड़ उससे ज़्यादा है, टर्नओवर एक हज़ार करोड़ या उससे ज़्यादा है। सी एस आर एक्ट दो हज़ार तेरह के तहत ये आपका कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी लगाया जाता है। गवर्नमेंट ने कुछ फ्रेमवर्क निकाला है, जैसे कि सेक्शन एक सौ पैंतीस जो है कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह का, वो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात करता है। कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह का शेड्यूल सात जो है वो भी इसकी बात करता है। कंपनी जो है उनको लगभग दो परसेंट अपना एवरेज नेट प्रॉफिट का जो पिछले तीन सालों में उन्होंने कमाया है उसको स्पेंड करना, करना पड़ता है corporate social corporate social responsibility के लिए। मतलब यही है, कॉर्पोरेट यानी प्राइवेट सेक्टर, उनकी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, जैसे कि वो एनवायरनमेंट के लिए काम करेंगे, स्कूल्स लगाएंगे, गरीबी दूर करेंगे, हंगर दूर करेंगे, उन सब में पैसे खर्चेंगे। सीएसआर मैंडेटेड कंपनी जो है उनको केस अपनी फाइल डिटेल जो है उसमें भी भरना पड़ता है कि उन्होंने क्या क्या सीएसआर एक्टिविटीज की हैं। हर साल वो M C A twenty one registry ministry of corporate affair के तहत अपनी रजिस्ट्री को मेंटेन करते हैं, उसमें वो सीएसआर का डाटा भरते हैं। अगर वो सीएसआर के प्रोविजन से मतलब नॉन कंप्लायंट होते हैं तो उनको कुछ ना कुछ फंडिंग या फिर कुछ ना कुछ पेनल्टी लगती है। कुछ मतलब फॉलोइंग फंड है जो कि आप यूज कर सकते हैं सीएसआर के एक्सपेंडिचर में। जैसे कि आप अपना सीएसआर कब मानेंगे, अगर आपने पैसा स्वच्छ भारत कोष में डाल दिया, क्लीन गंगा फंड में डाल दिया, prime minister national relief fund में डाल दिया, ये सब पीएम केयर्स फंड में डाल दिया, तो भी सीएसआर माना जाएगा। अब ट्रेंड क्या रहा है सीएसआर स्पेंडिंग का? सो वन फिफ्टी परसेंट इंक्रीज जो है सीएसआर स्पेंडिंग में दो हज़ार चौदह पंद्रह से लेकर देखने को अभी तक मिला है। छब्बीस हज़ार करोड़ रुपया जो है वो कंपनीज अभी तक इन्वेस्ट कर चुकी हैं, अठारह हज़ार कंपनी ये पैसा खर्च चुकी हैं। इसके अलावा टोटल इन्वेस्टमेंट हेल्थ और एजुकेशन में सबसे ज़्यादा है। स्पेंडिंग जो है इन्वायरमेंट सेक्टर में भी काफ़ी ज़्यादा बड़ी है और क्लीन गंगा फंड में भी काफ़ी पैसा गया है। इसके अलावा बहुत कम जो फंडिंग है वो दरअसल गई है टेक्नोलॉजी इंक्यूबेटर में। कंपनीज के कुछ नए रूल निकाले गए हैं सीएसआर पॉलिसी के दो हज़ार इक्कीस के। सबसे पहला है कि इंडिपेंडेंट एजेंसी होगी जो कि असेसमेंट करेगी कौन सी कंपनी ने कितना सीएसआर जो है वो स्पेंड किया। इसके अलावा सीएसआर का जो कम खर्चा हुआ पैसा है वो आपको मैंडेटरी ट्रांसफर करना पड़ेगा। कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड है, मतलब कि पाँच प्रतिशत ज़्यादा सीएसआर का जो एक्सपेंडिचर है वो एक आप एक पर्टिकुलर जगह पे नहीं कर सकते। ऑनगोइंग प्रोजेक्ट जो चल रहे हैं ऑलरेडी आपके प्रोजेक्ट, उनको तीन साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तब आपका सीएसआर वहाँ पे माना जाएगा। अगली बात करते हैं कंपनी के 2022 के रूल के बारे में। सीएसआर कमेटी जो है वो इसके लिए बनाई जाएगी, जो कि जो खर्च नहीं हुआ सीएसआर का अमाउंट उसको खर्च करेगी। Cost of social impact assessment जो है उसको भी इसमें डिसाइड किया जाएगा, सीएसआर स्पेंडिंग के तौर पर कंसिडर किया जाएगा। कॉर्पोरेट गवर्नेंस को लेकर इंडिया में फ्रेमवर्क क्या है, कंपनी एक्ट 2013 जो है वो भी इसको डील करता है। सेबी के द्वारा भी कॉर्पोरेट गवर्नेंस को रेगुलेट किया जाता है। इसके अलावा institute of chartered account of India भी इसको मैनेज करता है। Institute of company secretary of India जो है, जिसमें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की मीटिंग, जनरल मीटिंग होती है, ये सब भी कॉर्पोरेट को डील करते हैं। और फिर मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर तो है ही। अगली बात करेंगे इंडियन कंपनीज के बारे में कि इंडियन कंपनीज ने इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर के बारे में क्या बोला है। सो फाइनेंस मिनिस्टर ने ये बोला कि इंडियन कंपनीज जो है अब डायरेक्टली ही इंटरनेशनल फाइनेंस सर्विस सेंटर में खुद को लिस्ट कर सकती हैं, यानी कि खुद वहाँ पे शेयर वगैरह सीधे खरीद सकती हैं। अब देखिए इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर जो है वो गिफ्ट सिटी गुजरात के अंदर बनाया गया है। दरअसल हमारे यहाँ पे ये है, लेकिन ये इंटरनेशनल लेवल के फाइनेंशियल सर्विस को प्रोवाइड करेगा। पहले इंडिया की कंपनी इसको डायरेक्टली खरीद नहीं सकती थी, इसके अंदर शेयर सीधा नहीं खरीद सकती थी, लेकिन अब खरीद सकती हैं। प्रेजेंट में इंडिया की जो कंपनी है वो डायरेक्टली इसकी सिक्योरिटीज में लिस्ट नहीं होती थी, अब्रॉड के अंदर सीधा लिस्ट नहीं होती थी, क्योंकि भले ही इंडिया के अंदर भी इसका कुछ ब्रांच हो, लेकिन है ये वर्क जो करता है फाइनेंस का वो फॉरन में करता है, अब्रॉड के अंदर। तो पहले क्या करना पड़ता था, इंडिया की कंपनी को खुद को डोमेस्टिक स्टॉक एक्सचेंज में, वहाँ के लोकल स्टॉक एक्सचेंज में खुद को रजिस्टर करवाना पड़ता था, फिर उसके बाद परमिशन लेना पड़ता था, फिर फाइनली वो फॉरेन के स्टॉक एक्सचेंज में खुद को लिस्ट करवाते थे। अभी प्रेजेंट में क्या होता है, इंडिया की कंपनी को अगर फॉरेन से कहीं से भी स्टॉक एक्सचेंज में पैसा जमा करना है, फॉरेन की स्टॉक एक्सचेंज में अगर पैसा डालना है तो सीधा नहीं डालेंगे, क्या करेंगे, वहां का डिपॉजिटरी रिसिप्ट खरीदेंगे, जैसे कि अमेरिका का अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसिप्ट, जैसे कि ग्लोबल का अलग कंट्रीज का ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट। तो ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट कुछ नहीं है, फॉरेन के किसी भी स्टॉक में हमारे यहाँ की कंपनी है इंडिया की ए, वो अगर वहां से स्टॉक खरीदना चाहती है तो वहां स्टॉक नहीं खरीद के वो वहां की एक और कंपनी होगी जो इसका स्टॉक खरीद के रखेगी, वो वहां से खरीदेगी क्या, डिपॉजिटरी रिसिप्ट। उसको सीधा स्टॉक नहीं मिला, उसको मिला इस स्टॉक का डिपॉजिटरी रिसिप्ट, ठीक है। सो डिपॉजिटरी रिसिप्ट एक इंस्ट्रूमेंट है जो कि डोमेस्टिक कंपनी के द्वारा यूज किया जाता है अगर वो फंडिंग रेज करना चाहती हैं आउटसाइड द कंट्री। उनका जो शेयर होता है वो किसी फॉरेन बैंक में होता है, जैसे ये फॉरेन बैंक है जो मीडिएटरी है, वो फॉरेन बैंक में उनका शेयर रखा होता है और फॉरेन बैंक उनको इशू कर देता है डिपॉजिटरी रिसिप्ट, ठीक है। शेयर नहीं जारी किया, डिपॉजिटरी रिसिप्ट जारी कर दिया। तो इस हिसाब से वो फॉरेन मार्केट से अपना फंड रेज भी कर सकते हैं, वहां पे फंड इन्वेस्ट भी कर सकते हैं। American depository receipt US stock exchange के लिए है, ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट जो है वो यूरोपियन एक्सचेंज में अगर आप डील करना चाहते हैं उसके लिए है। अब बात करेंगे इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर के बारे में। सो ये सेंटर जो है ये दरअसल डोमेस्टिक इकोनॉमी में ही पैसा लाने के लिए, फेच करने के लिए होता है। ये finance, financial service product across the borders, मतलब बाहर के देशों में अगर डील करना है इस फ्लो ऑफ फाइनेंस को, ये उससे डील करने वाला सेंटर है। होगा ये इंडिया के अंदर ही, ठीक है, पर ये फंड कहाँ खींचेगा, कहाँ पे भेजेगा, फॉरेन के अंदर, अब्रॉड में डील करेगा। सो दरअसल इसको स्टैब्लिश किया था 2020 में international financial service centre authority act 2019 के तहत। इसका हेडक्वार्टर गिफ्ट सिटी गांधीनगर गुजरात के अंदर है।
इसका मेन पर्पस है एक ऐसी अथॉरिटी बनाना जो कि फाइनेंशियल प्रोडक्ट, फाइनेंशियल सर्विस जो है इंडिया के अंदर उनको डील करेगी और ये सारे प्रोडक्ट और सर्विसेज जो हैं वो अब्रॉड में पैसा इन्वेस्ट करेंगे या अब्रॉड से पैसा लाएंगे, ठीक है। सो गिफ्ट सिटी के अंदर इसका हेडक्वार्टर बनाया गया है। अब वहां पे सीधा सीधा लिस्टिंग जो है वो इंडियन कंपनीज कर सकती हैं। अब उनको फॉरेन में जाके एडीआर, जीडीआर इन सब में जाने की जरूरत नहीं है, वो यहाँ से ही सीधा पैसा जो है वो फॉरेन से फेच कर सकती हैं अगर उनको चाहिए, अपनी मतलब शेयर वगैरह निकाल के, और खुद वहां पे इन्वेस्ट भी कर सकती हैं सीधा। अगली बात करेंगे कंपटीशन अमेंडमेंट एक्ट 2023 के बारे में। सेंटर ने नए रूल निकाले हैं कंपटीशन अमेंडमेंट एक्ट 2023 के तहत, जिसने 2002 के एक्ट को अमेंड किया है। दो हज़ार दो का कंपटीशन एक्ट था, इसने monopolies restrictive trade practices act 1969 को अमेंड कर दिया था, रिप्लेस कर दिया था। इसने कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया को एस्टेब्लिश भी किया था ताकि एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट जो है वो ना हो पाए और डोमिनेंट पोजीशन जो होती है कॉम्पिटिटिव मार्केट में वो आप मिस यूज ना कर पाएँ। अब नया डेफिनेशन क्या आया है एक्ट के अंदर? सो कॉम्बिनेशन का डेफिनेशन जो है वो चेंज कर दिया गया है। कॉम्बिनेशन में मर्जर, एक्विजिशन ये सब जो है ये तभी आ पाएंगे अगर इनका वैल्यू 2000 करोड़ से ज़्यादा है। अब कॉम्बिनेशन को जो अप्रूवल मिलता था उसका टाइमलाइन अब हो गया है डेढ़ सौ दिन में ही अप्रूवल मिल जाएगा। इसके अलावा कार्टेल जो है उनके स्कोप को भी अब एनहांस कर दिया गया है। ये सब आपको इतना याद रखने की जरूरत नहीं है, टर्म्स ध्यान रखिए। कार्टेलाइजेशन का मतलब होता है कि आपस में गठबंधन कर लेना, सेम काइंड ऑफ बिजनेस कर रहे हैं, जैसे कोई सेब बेच रहा है, सेब बेचने वाले सब एक साथ हो गए, कार्टेल बना लिया ताकि सेब का प्राइस जो है वो एक साथ बड़ा हो जाए मार्केट के अंदर, ज्यादा प्राइस, सबको ज्यादा प्रॉफिट। तो ये होता है कार्टेलाइजेशन, ठीक है। तो इसका जो स्कोप है उसके लिए कुछ कंडीशन लगा दी गई हैं। अब बात करेंगे ग्रीवांस रिड्रेसल और पेनल्टी की। तो इसमें फाइलिंग का जो इन्फॉर्मेशन होता है उसके लिए लिमिटेशन पीरियड जो है वो तीन साल तक मतलब कर दिया गया है। इसके अलावा पेनल्टी जो है वो इंक्रीज कर दी गई है, पहले एक करोड़ होती थी अब दो करोड़ है, पाँच करोड़ है अगर आप कोई भी मिस इन्फॉर्मेशन देते हैं। ग्लोबल टर्नओवर के ऊपर भी पेनल्टी जो है वो अब लगाई जाएगी। ऑफेंसेस का कंपाउंडिंग किया जा सकता है। कंपाउंडिंग का मतलब ये होता है कि अगर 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 किसी इंडिविजुअल ने क्राइम किया भी है तो उसके लिए वो कॉम्पनसेशन अगर दे रहा है तो वो कॉम्पनसेशन के हिसाब से उसका क्राइम जो है वो कम कर दिया जाएगा, ठीक है। Crime has been perpetrated has acquired some compensation from the accused. इसके अलावा कुछ ऑफेंसेस पे डीक्रिमिनलाइजेशन है, सजा नहीं होगी, जेल नहीं भेजा जाएगा। फिर लीनिएंट प्रोविजन है, पेनल्टी कम लगाई जाएगी अलग अलग चीज पे। अगर कार्टेलाइजेशन हो भी रहा है इन्वेस्टिगेशन के बाद, अगर निकला इन्फॉर्मेशन तो भी कम पेनल्टी लगेगी कुछ कंडीशंस पे। इसके अलावा कंपटीशन अमेंडमेंट एक्ट के कुछ और प्रोविजन है, जैसे कि सेटलमेंट कैसे किया जाएगा अगर डिस्प्यूट हो गया, डायरेक्टर जनरल का अपॉइंटमेंट कैसे किया जाएगा, सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो इसमें उनका अप्रूवल पहले चाहिए होगा। कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, कंपटीशन एक्ट 2002 के तहत बनाई गई थी। मेन पर्पस यही था कंपटीशन जो है उसकी फेयर प्रैक्टिसेस को ज़्यादा प्रमोट करना, इसके अलावा दूसरे हर एक कंज्यूमर का इंटरेस्ट इंश्योर करना। ये मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के अंदर काम करती है। इसका जो हेड है वो चेयरपर्सन होते हैं, एटलीस्ट इसमें दो या फिर उससे छः, दो से छः तक मेंबर जो है वो हो सकते हैं। चेयरपर्सन की जो उम्र है सिक्सटी फाइव होनी चाहिए मैक्सिमम, उसके बाद वो नहीं बन सकते। पाँच साल तक का टाइम पीरियड होता है। ये एलिजिबल होते हैं री अपॉइंटमेंट के लिए, इसके जो मेंबर्स हैं और चेयरपर्सन, इसके अलावा सॉरी चेयरपर्सन ही केवल, हाँ जी दोनों ही एलिजिबल होते हैं। अब अगली बात करेंगे कि क्या करते हैं ये कमीशन जो है अलग अलग एग्रीमेंट्स, कॉम्बिनेशंस और डोमिनेंट पोजीशन जो है एंटरप्राइज की उस पर काम करता है, अपने ही प्रोसीजर को रेगुलेट भी करता है। इसके अलावा फाइन और इम्प्रिजनमेंट जो है उसके ऊपर भी काम करता है अगर किसी तरीके का मिसयूज होता दिखता है मार्केट के अंदर, है ना, पोजीशन का।
इंटरनेशनल कंपटीशन नेटवर्क में ये खुद को वो भी करते हैं, मतलब इंडिया की तरफ से रिप्रेजेंट भी करते हैं, ये इसका मेंबर भी है। सीसीआई जो है उसकी मेंबरशिप दो साल के लिए है इंटरनेशनल कंपटीशन नेटवर्क के अंदर। ये एक इनफॉर्मल नेटवर्क है, international competition network informal network है। इसमें 140 कंपटीशन अथॉरिटी है, इसकी जो अपेक्स बॉडी है उसमें अठारह मेंबर्स हैं। अब बात करेंगे जन विश्वास अमेंडमेंट ऑफ प्रोविजन एक्ट 2023 की। दरअसल ये जो बिल है ये अब एक्ट बन चुका है, इसमें बहुत सारी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस से रिलेटेड अमेंडमेंट किए गए हैं, जैसे कि जो आपका 183 प्रोविजन है 42 लॉज के अलग अलग मिनिस्ट्रीज के अंदर, उनको अब डीक्रिमिनलाइज कर दिया गया। फाइन्स जो और पेनल्टीज को बहुत जगह पे कम किया गया ताकि ज़्यादा बिजनेस इंडिया के अंदर फैच हो सके। बहुत सारे ऑफेंस और पेनल्टी जो है इंडियन पोस्ट ऑफिस एक्ट के तहत वो हटा दिए गए। और इसके अलावा बहुत सारे ग्रीवांस रिड्रेसिस मैकेनिज्म को मजबूत किया गया, अपीलिंग का प्रोविजन ज़्यादा मजबूत किया गया ताकि ज़्यादा कंपनीज यहाँ इंडिया में इन्वेस्ट कर सकें। ट्रांसफर प्राइसिंग की बात करेंगे, सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि ट्रांसफर प्राइसिंग का जो डिस्प्यूट है उसको सॉल्व करने की अप्रोच को बदलना होगा। दरअसल कर्नाटका हाई कोर्ट ने पिछले बार में कुछ रूलिंग दी थी, उन्होंने ये कहा था कि अगर किसी कंपनी के द्वारा आर्म लेंथ का प्राइस डिसाइड कर दिया गया, इनकम टैक्स अपेलेट ट्रिब्यूनल ने भी बोल दिया कि हाँ जी ये आर्म लेंथ का प्राइस एकदम सही था, तो वो डिसीजन जो है ट्रिब्यूनल का वो फाइनल होगा, उस पर किसी तरीके की जुडिशियल स्क्रूटनी नहीं होगी। सुप्रीम कोर्ट ने या फिर अपेक्स कोर्ट ने ये बोला है कि अगर इनकम टैक्स अपेलेट ट्रिब्यूनल ने ट्रांसफर प्राइसिंग या फिर आर्म प्राइस को डिसाइड करते टाइम अनजस्ट बिहेव किया है तो ट्रिब्यूनल का डिसीजन फाइनल नहीं होगा। तो इसके लिए समझना क्या होगा, पहले समझेंगे आर्म प्राइस क्या होता है और आपका ट्रांसफर प्राइस क्या होता है। तो पहले यहाँ आइए, ट्रांसफर प्राइसिंग एक तरीके की अकाउंटिंग प्रैक्टिस है। मान के चलिए कोई यहाँ देखिए एबीसी कंपनी है यूएसए के अंदर, ये हेडक्वार्टर उसका, फिर एबीसी कंपनी नीदरलैंड या फिर इंडिया के अंदर भी खोल दी गई, ठीक है। अब अगर एक दूसरे को ये शेयर बेचेंगे, यानी कि इंडिया की कंपनी को अगर इसी अपनी हेड कंपनी से शेयर खरीदना है तो इंडिया के अंदर मान के चलिए टैक्स बहुत ज्यादा है, तो जब भी ये शेयर खरीदेंगे है ना कुछ भी परसेंटेज अपनी ही हेड कंपनी से, तो ये ये दिखाएंगे कि हमने बहुत महंगा शेयर खरीदा, तो इनको प्रॉफिट कम नजर आएगा यहाँ इंडिया के अंदर। अगर प्रॉफिट इनको कम मिलेगा दिखेगा इंडिया के अंदर, तो इंडिया के अंदर टैक्स भी कम लगेगा, है ना, क्योंकि प्रॉफिट कम हुआ है तो टैक्स भी तो कम लगेगा ना, क्योंकि इनको महंगा खरीदना पड़ा शेयर। वही मान के चलिए ये बैठे हैं मलेशिया के अंदर, मलेशिया के अंदर ये क्या करेंगे, बहुत महंगे दरों पे नहीं खरीदेंगे, यहाँ से अपनी ही कंपनी से शेयर बहुत सस्ते दरों पे खरीदेंगे। क्यों सस्ते पे खरीदेंगे? क्योंकि अगर सस्ते पे खरीद भी लिया और यहाँ प्रॉफिट हाई दिख भी गया मलेशिया के अंदर, तो भी वहाँ टैक्स तो लगना नहीं है। तो जहां पे टैक्स लगता है वहां दिखाते हैं कि हमें प्रॉफिट हुआ ही नहीं और महंगा सामान खरीदते हैं। जहां टैक्स नहीं लगना होता है वहां पे महंगा भी खरीद लेते हैं क्योंकि पता है टैक्स तो माफ है। तो दरअसल ये होता है धांधली करना, ट्रांसफर प्राइसिंग इसी को कहते हैं। तो ध्यान से समझिए इसमें क्या किया जाता है, ये एक अकाउंटिंग प्रैक्टिस है जिसमें कि प्राइसेस जो है गुड्स एंड सर्विसेज के जो भी तय किए जाते हैं अलग अलग डिवीजन, सब्सिडारीज और कंपनीज के साथ आपस में, वो इस तरीके से तय किए जाते हैं कि उनका टैक्स बर्डन जो है वो रिड्यूस हो सके। मतलब ओवरऑल तो कंपनी को बेनिफिट हो रहा है ना, ये इसकी पेरेंट कंपनी है, ये सब्सिडारी है, फायदा तो दोनों को मिलकर हो रहा है ना, दोनों एक ही है। तो पेरेंट कंपनी को दरअसल फायदा होता है टैक्स में। इसमें दरअसल हाई प्राइस चार्ज कर दिया जाता है हाई टैक्स कंट्री के अंदर ताकि प्रॉफिट कम दिखे, और लो प्राइस चार्ज किया जाता है प्रॉफिट हाई दिखाने के लिए अगर लो इनकम टैक्स कंट्री है।
इसके लिए आर्म लेंथ का प्रिंसिपल निकाला गया, मतलब ये तय कर दिया गया कि कोई भी कंपनी अगर प्राइस तय करेगी, अगर उसको खुद का सामान ही खुद की पेरेंट कंपनी को बेचना है या खरीदना है, तो जो भी वो प्राइस तय करेगी वो दरअसल इस तरीके से तय करना है कि दोनों एंटिटीज एक दूसरे को जानती नहीं है, दोनों एंटिटीज फ्री एंटिटी है मार्केट के अंदर, उस हिसाब से प्राइस डिसाइड करके बताइए, उसी को बोलेंगे आर्म लेंथ प्राइस। लेकिन अगर आपने धांधली करी तो फिर आपको सजा भी होगी। सो, इसके लिए क्या बोल दिया गया, स्पेशल कंडीशन लगा दिया गया ताकि जो आप टैक्स इरोजन का प्रैक्टिस या फिर टैक्स को अवॉइड करने का प्रैक्टिस अडॉप्ट कर रहे हैं वो ना कर पाए। तो आर्म लेंथ प्राइस क्या है, ये एक अग्रीड प्राइस होता है जो फेयर वैल्यू होती है दोनों कंपनीज को एक दूसरे का शेयर खरीदने और बेचने के लिए। अगली बात करेंगे, सॉरी यहाँ पे देख लीजिए, अब क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया कि अगर टैक्स ट्रिब्यूनल के अपीलेट ट्रिब्यूनल ने कह भी दिया कि आर्म लेंथ का प्राइस एकदम सही तय किया गया था, तो भी वो डिसीजन कई बार अनजस्ट माना जाएगा, क्योंकि हो सकता है आर्म लेंथ प्राइसिंग डिसाइड करते टाइम बहुत सारे पैरामीटर्स का ध्यान ना रखा हो और सामने वाला बंदा सेटिस्फाई ना हो, कंट्री सेटिस्फाई मतलब हमारा कंट्री सेटिस्फाई नहीं है कि सही प्राइस नहीं रखा था आर्म लेंथ प्राइस, तब भी लगे इंडिया को कि हाँ जी हमारा टैक्स लॉस हुआ है, तो सुनी जाएगी हमारे कंट्री की, ठीक है। सो आपका जो इनकम टैक्स अपीलेट ट्रिब्यूनल है 1941 में सेटअप किया गया था। इसका मेन पर्पस है डायरेक्ट टैक्स एक्ट एक्ट जो है उनसे डील करना। इसके साथ साथ ये ऑर्डर जो है इसके द्वारा पास किए गए फाइनल होते हैं, लेकिन इनकी अपील जो है वो हाई कोर्ट में तभी लग सकती है अगर जो क्वेश्चन आता है कि लॉ जो है वो सही से सर्व नहीं किया गया। इसकी तीन बेंचेस हैं, दिल्ली, कोलकाता और मुंबई। इसके अलावा अगली न्यूज़ है आपकी ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स की। 2023 के इंडेक्स में इंडिया का रैंक फोर्टियथ है। ये इंडेक्स जारी करता है World Intellectual Property Organisation, Cornell University INSEAD Business School के साथ मिलकर। सो ये इंडेक्स करता क्या है, ग्लोब में अलग अलग कंट्रीज में क्या इनोवेशन रिलेटेड पैरामीटर्स या चेंजेस चल रहे हैं उनको स्टडी करता है, अलग अलग कंट्रीज की रेपुटेशन बनाता है। क्या क्या क्राइटेरिया होते हैं मेजर करने के इनोवेशन को, input pillar, output pillar. Input मतलब वहाँ का इंस्टीट्यूशन कैसा है, ह्यूमन कैपिटल कैसा है, इंफ्रास्ट्रक्चर, मार्केट, बिजनेस, ये सब कैसा है। आउटपुट पिलर मतलब वहाँ का नॉलेज और टेक्नोलॉजी कैसा है, क्रिएटिविटी कैसी है। अब तेरहवां साल लगातार ऐसा था इस इंडेक्स का जिसमें स्विट्जरलैंड जो है उसने पहला रैंक हासिल किया है। इंडिया जो है वो lower middle income group countries में नंबर वन पे आया है। इसके अलावा इंडिया का जो पोजीशन है, रैंकिंग जो है वो दरअसल इंप्रूव हुआ है, ये कह लीजिए मतलब स्टेबल है। इंडिया पब्लिकेशन आउटपुट में चौथे रैंक पे था 2022 में और यूके जो था वो पांचवें में था। इंडिया के चार टेक्नोलॉजी क्लस्टर हैं टॉप हंड्रेड क्लस्टर में, बेंगलुरु, दिल्ली, चेन्नई, मुंबई। अब वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन क्या है, यूनाइटेड नेशन की एजेंसी है, 1967 में सेटअप की गई थी। इसके 193 मेंबर्स हैं इंक्लूडिंग इंडिया। इसका जो मेजर ट्रीटी है उसमें इंडिया तीनों का ही मेंबर है। Paris Convention for Protection of Industrial Property, Berne Convention जो लिटरेरी और आर्टिस्ट वर्क का प्रोटेक्शन करती है, और पेटेंट कॉपरेशन ट्रीटी। अगली बात करेंगे इंडिया के स्टार्टअप की। Parliament Standing Committee on Commerce ने रिपोर्ट रिलीज की है ecosystem of startup to benefit India. जिसमें बोला गया है कि किस तरीके से इंडिया में जो स्टार्टअप है उनमें जो फंडिंग या इन्वेस्टमेंट घूमती है वो साइक्लिक है, मतलब घूम घूम के पैसा वापस आता रहता है। सिंगल इंप्लीमेंटेशन एजेंसी है, साफ बोला गया कि 42 मिनिस्ट्री या डिपार्टमेंट है जो कि डिफरेंट स्कीम्स चलाते हैं स्टार्टअप्स के लिए।
रेगुलेटरी सपोर्ट जो है वो लगातार डायरेक्ट मैनर में फॉरेन कंट्री से स्टार्टअप को मिल रहा है। स्टार्टअप का डेफिनेशन क्या है? वो कंपनी या एंटिटी जो कुछ कुछ पैरामीटर्स को फॉलो करेगी। मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स ने कुछ पैरामीटर्स बताए हैं, जैसे कि कंपनी की जो उम्र है वो दस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए जब से वो इनकॉर्पोरेशन में आई है। कंपनी की type private limited company, registered या फिर लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप हो सकती है। एनुअल टर्नओवर सौ करोड़ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए जब से वो आई है। ओरिजिनल एंटिटी जो है और ओरिजिनल एंटिटी जो है कंपनी की वो ऐसी नहीं होनी चाहिए कि दो कंपनीज को तोड़ के जोड़ के बनी हो। इसके अलावा ये जो कंपनी है ये इनोवेटिव होनी चाहिए, प्रोडक्टिव होनी चाहिए और वेल्थ और एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने वाली होनी चाहिए। डीपीआईआईटी ने बोला है कि टैक्स एग्जम्पशन जो है स्टार्टअप को तीन साल के लिए दिया जाएगा। स्टार्टअप इकोसिस्टम का रेगुलेशन अगर देखा जाए तो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर के द्वारा कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह के तहत किया जाता है। सेबी भी इसके लिए कुछ रूल निकालती है। आरबीआई ने एक डेडिकेटेड हेल्पलाइन निकाला है स्टार्टअप को हेल्प करने के लिए और गाइड करने के लिए। चैलेंजेस की बात करें तो एग्रीकल्चर पे स्टार्टअप ज़्यादा फोकस नहीं करते, मतलब हमारे पास जितने भी स्टार्टअप हैं उसमें केवल पाँच प्रतिशत हैं जो एग्रीकल्चर सेक्टर के स्टार्टअप हैं। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट पे भी फोकस नहीं करते, पेटेंट वगैरह फाइल नहीं करते। इसके अलावा फ्लिपिंग बहुत करते हैं, मतलब फॉरेन कंट्री में खुद को रजिस्टर कर लेते हैं ताकि आसानी से कर्जा मिल सके, आसानी से एंजल टैक्स इन्वेस्टमेंट आ सके। ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड की बात करेंगे, union ministry of commerce affair के द्वारा, union ministry of consumer affair food public distribution के द्वारा ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड के अलग अलग कैटेगरीज निकाले गए हैं। बीआईएस का मार्क पता है ना, पंखों पे होता है, फ्रिज पे होता है, स्टैंडर्ड का मार्क होता है। तो जैसे ये जो मार्क है ये 115 कैटेगरीज ऑफ प्रोडक्ट को और भी ज़्यादा दिया जाएगा 2024 के अंदर, जैसे कि सीलिंग फैन को देना, स्टेनलेस स्टील कुकवेयर को देना, यूटेंसिल्स को देना, अलग अलग चीज़ों को। ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड जो है ये नेशनल स्टैंडर्ड बॉडी है जो कि B I S nineteen eighty six act के तहत इस्टेब्लिश की गई थी और ये इंडियन स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूशन है और अब इसके लिए जो एक्ट है वो 2016 है। ये मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर के अंदर आती है। इसका मेन पर्पस यही है कस्टमर को क्वालिटी की सर्विस देना, उनकी नीड्स को सेटिस्फाई करना, इसके लिए स्टैंडर्ड जो है वो सर्व किए जाते हैं। इस इसकी गवर्निंग काउंसिल के सत्ताईस मेंबर हैं। इसके जो हेड हैं प्रेसिडेंट, वो minister of ministry of minister होते हैं, मिनिस्टर ऑफ कंज्यूमर अफेयर के। फंक्शन वही है, स्टैंडर्ड्स वगैरह तय करना, स्टैंडर्ड को रिव्यू करना हर पाँच साल के अंदर। कुछ प्रोडक्ट हैं जिनको कंपल्सरी सर्टिफिकेशन या आई मार्क देना पड़ता है। फाइव सिक्सटी प्रोडक्ट हैं जिनको कंपल्सरी सर्टिफिकेट देना पड़ता है। इनकी कैटेगरी इसके अंदर आती है। सीमेंट हो गया, household electrical goods, food related product, automobile आपकी एसेसरी, मेडिकल दवाइयाँ वगैरह के equipment, steel iron product, air conditioner, AC वगैरह, डोमेस्टिक गैस स्टोव, इलेक्ट्रिक और नॉन इलेक्ट्रिक टॉयज। ध्यान रखेंगे ये सारे के सारे प्रोडक्ट के अंदर ही आपके बाकी 560 प्रोडक्ट आते हैं। कुछ अचीवमेंट है बीआईएस की, जैसे कि बीआईएस के द्वारा प्रोडक्ट सर्टिफिकेशन वॉलंटरी कर दिया गया है मोर देन 1000 प्रोडक्ट के लिए। इसके अलावा ऑनलाइन कंसाइनमेंट पोर्टल जिसको मानक ऑनलाइन कहते हैं वो फॉरेन लाइसेंस वाले जो मेंबर्स हैं उनके लिए निकाला गया है, उनको भी स्टैंडर्ड अब चाहिए होगा, ऑनलाइन वो ले सकते हैं स्टैंडर्ड का certificate. Standard national action plan निकाला गया है दो हज़ार बाईस से सत्ताईस तक। सेल्फ मार्किंग का राइट भी दिया गया है, I S mark, I S I mark दो सौ ग्यारह से कम प्रोडक्ट के लिए आप खुद लॉन्च कर सकते हैं। अलग अलग क्राइटेरिया या सर्टिफिकेट मार्क दिए जाते हैं, जैसे कि जो आपका आइकन ऑफ सर्टिफिकेशन मार्क है वो यहाँ लिखा गया है, नेम अलग है, डिटेल अलग है। यहाँ देखिए ध्यान से, आईएसआई मार्क इस तरीके का होता है। ये आपका consumer durable good, electronic kitchen appliances के लिए दिया जाता है। एग मार्क जो है ये आपका एग्रीकल्चर कमोडिटीज और लाइव स्टॉक प्रोडक्ट के लिए दिया जाता है डायरेक्टर ऑफ मार्केटिंग के द्वारा। बीआईएस का हॉलमार्क गोल्ड ज्वेलरी के ज्वेलरी के लिए मिलता है। Wool mark hundred percent pure pure wool के लिए मिलता है। Eco mark environmental friendly product के लिए होता है। FPO mark food safety standard authority के द्वारा फूड प्रोडक्ट के लिए होता है। इंडिया ऑर्गेनिक का mark agriculture process food export development authority के द्वारा ऑर्गेनिक फूड प्रोडक्ट के लिए दिया जाता है। सो इसी के साथ ये खत्म होता है। Thank you very much.